हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड इवनिंग। क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ एकदम बढ़िया होंगे, बढ़िया से पढ़ाई चल रही होगी आप सभी की। सो, अभी कुछ दो तीन दिन से क्लासेस नहीं आ पा रही थी, बीच में बारह बजे की जो क्लास थी आज भी नहीं आई थी, कल भी नहीं आई थी, माफ़ कर लीजिएगा उस चीज़ के लिए। कल से आपकी रेगुलर क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। आज हम one shot करने वाले हैं एक चैप्टर का जिसका नाम है श्वसन और गैसों का विनिमय। इस चैप्टर को हम one shot के रूप में करेंगे, ठीक है। सो, कैसे हैं आप सभी? पहली चीज़ तो मैं ये क्लियर कर दूं कि भैया ये लाइव क्लास है। हाँ जी, कैसी क्लास है? लाइव क्लास है, ठीक है। हाँ जी, ठीक ठीक है गणेश चौहान, ये लाइव है, ठीक है। जसनप्रीत, ये लाइव है। विशाल विश्वकर्मा, शिवम शुक्ला, रोजी अंसारी, सर ये चैप्टर तो हो गया बेटा, इसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम लोगों ने करी थी। थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जिनको पढ़ना है वो पढ़ सकते, जो कहीं और भी पढ़ रहे हैं वो भी एक one shot के रूप में तैयार कर सकते हैं, है ना। तो जस्ट हम थोड़ा सा फटाफट फटाफट एनसीईआरटी कवर करते हुए इस चैप्टर के जितने भी main main major major points हैं वो सारे के सारे हम कवर करने वाले हैं। सो I hope एकदम बढ़िया है, ठीक है। चलें तो इस लाइव क्लास को स्टार्ट करें। <laughs> नहीं तो सर रिकॉर्डेड है, सर रिकॉर्डेड है, सर रिकॉर्डेड है। सर इनकी पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी? विकास सोनी, विकास सोनी मेरे भाई लाइव है, लाइव है, तेरा नाम देख रहा हूँ ना मैं, मतलब मैं जिंदा हूँ, लाइव हूँ, ठीक है, ओके। इनकी पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी? टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्त यहाँ पर, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते बेटा, और बातें थोड़ी कम करेंगे और सीधा सीधा टोटल फोकस हमारा किस पर रहेगा, हमारे इस चैप्टर पर रहेगा। इस चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो बेटा इस चैप्टर में हम क्या क्या चीजें पढ़ते हैं। इस चैप्टर में इस चैप्टर में इस चैप्टर में हम जब बात करते हैं, इस चैप्टर में हम कौन कौन सी चीजें पढ़ते हैं। इस चैप्टर में हम सबसे पहले इस चैप्टर का परिचय देखते हैं, फिर उसके बाद में परिचय में श्वसन क्या होता है, श्वासन क्या होता है, संवातन क्या होता है, इसकी बात करते हैं। फिर उसके बाद में श्वसन अंगों की बात करते हैं कि अलग अलग संघों के अंदर जो जीव जो है उनके श्वसन अंग कौन से होते हैं। फिर संवातन की क्रियाविधि, संवातन यानी Breathing की क्रियाविधि कैसे होती है। फिर गैसों का विनिमय पढ़ते हैं, गैसों का परिवहन पढ़ते हैं, श्वसन का नियमन पढ़ते हैं और श्वसन से संबंधित विकार जो होते हैं उनकी बात करते हैं। तो इस तरीके से सात चरणों में, ये सात स्टेप्स में इस चैप्टर को बांटा गया है। तो ये सेवन मेजर टॉपिक है, जिसमें से एक और टॉपिक आता है, क्या होता है, मानव श्वसन तंत्र, उसकी हम बात करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं बेटा। यहाँ पर सबसे पहले हम जब यहाँ पर परिचय की बात करते हैं तो परिचय में जो जो यहाँ पर चीजें लिखी गई हैं, यहाँ पर जो भी परिचय में चीजें लिखी गई हैं, ठीक है, ये परिचय में ये बिंदु लिखा हुआ है, ये बिंदु लिखा हुआ है, ये बिंदु लिखा हुआ है, कई सारे बिंदु लिखे हुए हैं ये सारे। तो पहले हम एक तरीके से अपने तरीके से एक बार एक्सप्लेन कर देते हैं, फिर उसके बाद जो बिंदु लिखे हुए हैं जिसमें आपकी एनसीईआरटी भी कवर हो जाएगी, ठीक है, वो सारी चीजें देखिएगा।
अगर मैं श्वसन चैप्टर की बात करूं, श्वसन की बात करूं, रेस्पिरेशन की बात करूं, अब मैं देखिए कमेंट सेक्शन पर ध्यान नहीं दूंगा, तो प्लीज आप सभी से अनुरोध रहेगा, आप जितने भी बच्चे हैं जिनको ये पता लग चुका है कि ये लाइव क्लास है, तो अगर कोई दूसरा बालक अगर क्लास में आ रहा है और पूछ रहा है लाइव क्लास है, तो जरूर उसको बता दीजिएगा कि ये चैप्टर, सॉरी ये क्लास जो है लाइव चल रही है। पहली बात तो इतनी मेरी हेल्प कर दीजिएगा। दूसरा, इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और तीसरा, जो चैट सेक्शन में फोकस नहीं कर रहे, यहां पर फोकस कर रहे हैं, तो प्लीज सारा का सारा फोकस अपना इस one shot के इस कंटेंट पर रखिएगा, ठीक है। चलिए सर, इस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आ जाते हैं? ह्यूमन फिजियोलॉजी के जितने भी चैप्टर्स हैं उनसे संभावना होती है दो से तीन या तीन से चार प्रश्न आने की। तो एवरेज हम ये लेकर चलते हैं कि दो से तीन क्वेश्चन आने की संभावना है ह्यूमन फिजियोलॉजी के हर एक चैप्टर से, चाहे वो श्वसन हो, चाहे वो परिसंचरण हो, चाहे वो गमन संचलन हो, चाहे उत्सर्जन हो, चाहे तंत्रिका तंत्र हो, चाहे अंतःस्रावी तंत्र हो। छह चैप्टर है आपके कोर्स में, दो से तीन प्रश्न आने की संभावना। आइएगा श्वसन की बात करते हैं, रेस्पिरेशन की बात करते हैं, तो बहुत सीधा सा फंडा है। रेस्पिरेशन में हम क्या करते हैं सर, जो हमारा जो कार्बनिक पदार्थ होता है, जैसे हमारा ग्लूकोज है, इस ग्लूकोज को हम तोड़ते हैं, सीधी सी बात है, इसका हम अपचय करते हैं, इसको तोड़ते हैं, या तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में यानी वायवीय श्वसन, या ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में यानी अवायवीय श्वसन। और क्या मुक्त होती है सर? ऊर्जा मुक्त होती है। उस ऊर्जा को हम यूटिलाइज करते हैं। हमारी कोशिका के अंदर यह काम होता है? हाँ जनाब होता है। क्यों होता है? ताकि हमें क्या मिल सके सर? ऊर्जा। किस रूप में सर? एटीपी के रूप में। फिर उस एटीपी को हम यूज में ले बाकी कार्य करने में। अब जैसे मैं बोल रहा हूं, इसमें क्या खर्च हो रही है? मेरी ऊर्जा। मैं आंखें झपक रहा हूं, क्या खर्च हो रही है? ऊर्जा। मैं लिखूंगा, क्या खर्च हो रही है? ऊर्जा। यानी कि एवरी वर्क, हमारे शरीर का कोई सा भी कार्य हो, उसमें क्या खर्च होगी सर? ऊर्जा। तो ऊर्जा पैदा भी तो करनी पड़ेगी, वो कौन सी प्रक्रिया से होती है सर? श्वसन प्रक्रिया से होती है। अब बात आ रही है मानव के अंदर श्वसन जो होता है, ह्यूमंस के अंदर ये जो श्वसन जो होता है, ये टोटल पांच स्टेप्स इसके इंक्लूड किए गए हैं। किसमें? हमारे अंदर जो श्वसन जो है इसके टोटल कितने स्टेप्स है सर? पांच चरण हैं। और वो पांच चरण कौन कौन से हैं, जरा आराम से ध्यान से सुनिएगा। पांच स्टेप्स कौन कौन से हैं देखिएगा। सबसे पहला स्टेप जो होता है वो क्या होता है कि हम क्या करते हैं सर, वातावरण से, इधर से देखिएगा, इधर मत फोकस करिएगा, इधर फोकस करिएगा। यहां पर ये जो चीजें लिखी गई है ये सारी की सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहला चरण क्या होता है, सबसे पहला स्टेप क्या होता है सर? सबसे पहला स्टेप होता है कि हम वातावरण से ऑक्सीजन को लेते हैं। हाँ सर लेते हैं। वातावरण से ऑक्सीजन कहां पर जाती है सर? हमारे फेफड़ों में जाती है। ओके सर, फेफड़ों में चली गई। फिर फेफड़ों से वो ऑक्सीजन कहां पर जाती है? हमारे रक्त में जाती है। ठीक है जनाब। फिर रक्त से होती हुई वो ऑक्सीजन का क्या होता है सर? परिवहन होता है। फिर वो ऑक्सीजन रक्त के माध्यम से होती हुई किसके पास जाती है? कोशिका के पास जाती है। फिर कोशिका के अंदर ऑक्सीजन का उपयोग होता है क्या करने के लिए सर? उस ऑक्सीजन का उपयोग होता है ग्लूकोज को तोड़कर क्या मुक्त करने के लिए सर? एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। तो सिंपल से ये पांच स्टेप्स आपको समझ में आए।
हमारे अंदर गई वायु, हाँ सर गई। अब इस वायु में और भी गैसेस है, नाइट्रोजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, कई सारी गैसेस है, लेकिन हम यहां पर स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं किसकी? ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन हमारे अंदर गई, हाँ सर गई। वातावरण से कहां गई? फेफड़ों में। फेफड़ों से कहां गई? रक्त में। रक्त से परिवहन हुआ, परिवहन होते हुए किसके पास पहुंची? कोशिका के पास। कोशिका के अंदर उसको यूज में लिया गया। उस प्रक्रिया को हमने क्या बोला सर? कोशिकीय श्वसन, जहां पर क्या उत्पन्न हो गई सर? एनर्जी, एटीपी। क्या यहां तक की बात समझ में आ गई? ये पांच स्टेप आपको समझ में आ गए, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं थी? इशिका तिवारी समझ में आ गया, कृष्णकांत, सना उज्म समझ में आ गया। कृष्णकांत जरा एक बार चेक कर लेना, डाल दी गई है। यहां पर इतने बड़े मैसेज डालने से पहले जरा एक बार चेक कर लिया करो कि डली है कि नहीं डली है, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ, लास्ट चैप्टर की नहीं डली अभी, उसकी आएगी अभी, रुक जाओ। हाँ जी, यहां तक की बात समझ में आ गई, ये पांच स्टेप। चलिए सर, अब हमारी कोशिकाओं के पास क्या चला गया सर? ऑक्सीजन चली गई। कोशिकाओं ने क्या कर लिया सर? ऑक्सीजन को यूटिलाइज कर लिया। अब क्या बना दी सर? ऊर्जा बना दी। ऊर्जा को हम यूज में लेंगे, लेकिन एक वेस्टफुल मटेरियल बना, हाँ सर, एक हानिकारक पदार्थ बना, हाँ सर, एक हानिकारक गैस बनी है, कौन सी? Carbon dioxide. अब ये कार्बन डाइऑक्साइड हमारी शरीर के अंदर, हमारी कोशिकाओं के अंदर अगर रहती है तो याद रखना, कार्बन डाइऑक्साइड अगर हमारे अंदर बढ़ती है, भूल मत जाना, अगर कार्बन डाइऑक्साइड हमारे अंदर बढ़ती है तो तापमान बढ़ता है। रिलेशनशिप याद रखना, कार्बन डाइऑक्साइड का किसके साथ में? तापमान के साथ में क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तापमान बढ़ता है और साथ साथ हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बढ़ती है। लेकिन अब जानते हैं हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन अगर बढ़ती है तो पीएच क्या होता है सर? घटता है। यानी अब जरा सोचिए, अगर मेरे अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती जाए, बढ़ती जाए, मैं श्वसन करता जाऊं, श्वसन करता जाऊं, मेरे अंदर क्या बनती जाए? कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती जाए। ये कार्बन डाइऑक्साइड अगर मेरे अंदर बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, तो तापमान बढ़ेगा कोशिकाओं के अंदर, हाइड्रोजन आयन सांद्रता बढ़ेगी, मेरी कोशिकाओं का पीएच घटता जाएगा, यानी मेरी कोशिकाओं में अम्लीयता बढ़ती जाएगी। अगर कोशिकाओं में अम्लीयता अगर बढ़ती गई तो क्या कोशिका के एंजाइम काम कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो हमारा दायित्व क्या बनता है कि सर ये जो कार्बन डाइऑक्साइड जो यहां पर बनी है इसको निकालना, हाँ सर निकालना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं हमारे कोशिकीय श्वसन में जो उत्पन्न होती है कार्बन डाइऑक्साइड उसे हमें निकालना है। तो कैसे निकालें? कोशिकाओं से रक्त में डाल दी जाती है। कोशिकाओं से किसमें डाल दी सर? रक्त में। क्या डाल दी सर? Carbon dioxide. अब रक्त जो है कार्बन डाइऑक्साइड का क्या करेगा सर? परिवहन किसके पास लेकर आएगा? फेफड़ों के पास। फेफड़ों से कहां चली जाएगी सर? वातावरण में चली जाएगी। तो जरा सोचिए, यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड का जब परिवहन हो रहा था, कार्बन डाइऑक्साइड का जब ट्रांसपोर्टेशन हो रहा था, तो पांच चरण हो रहे थे। कोशिका के अंदर पैदा हुई, कोशिका से फिर रक्त में डाला, रक्त ने परिवहन किया, परिवहन करते हुए फेफड़ों के पास लाई, फेफड़ों से कहां छोड़ दिया सर? वातावरण में छोड़ दिया। ये पांच स्टेप किसके थे सर? ऑक्सीजन के। ये पांच स्टेप किसके हैं सर? कार्बन डाइऑक्साइड के। अब इन दोनों में एक स्टेप कॉमन है, कौन सा?
ये जो पहला स्टेप था, अगर आप यहां पर फोकस के साथ में देखेंगे, ये जो पहला स्टेप जो था जिसमें वातावरण और फेफड़ों के बीच में गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है। हां सर, फेफड़े और वातावरण के बीच में किसका एक्सचेंज हो रहा है सर? इस स्टेप में कार्बन डाइऑक्साइड का, इस स्टेप में ऑक्सीजन का। ये दोनों स्टेप्स, ये ऑक्सीजन का, ये कार्बन डाइऑक्साइड का, अगर इन दोनों स्टेप्स में देखेंगे तो किसके बीच में एक्सचेंज हो रहा है सर? फेफड़े और वातावरण के बीच में, फेफड़े वातावरण, फेफड़े वातावरण के बीच में क्या होता है सर? विनिमय हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है, आदान प्रदान हो रहा है। इसी एक्सचेंज को क्या कहा जाता है सर? संवातन कहा जाता है। इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है? श्वासन कहा जाता है। श्वसन नहीं, श्वासन कहा जाता है। इसी स्टेप को हम क्या बोलते हैं? Breathing बोलते हैं। यानी मानव श्वसन के पांच स्टेप में से एक स्टेप जो था, एक स्टेप जो था, पांच स्टेप में से एक स्टेप जो था, एक चरण जो था, वो क्या कहला रहा था सर? Breathing कहला रहा था, संवातन कहला रहा था। तो कई बच्चे इस चीज में कंफ्यूज हो जाते हैं क्या कि संवातन जो है यानी Breathing जो है क्या वो श्वसन है? तो याद रखना हमारी एनसीईआरटी ने साफ-साफ लिखा हुआ है, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे क्या हमारी एनसीईआरटी ने साफ-साफ लिखा हुआ है क्या कि गैसों के इस विनिमय को, इस संवातन प्रक्रिया को सामान्यतः श्वसन कहते हैं। याद रखना एनसीईआरटी की लाइन है क्या कि ये जो आदान प्रदान हो रहा था, ये जो एक्सचेंज जो हो रहा था, जिसको हम क्या बोलते हैं? Breathing बोलते हैं, या सामान्यतः क्या बोल दिया जाता है? श्वसन कह दिया जाता है, रेस्पिरेशन कह दिया। क्यों? क्योंकि ये जो, ये जो संवातन जो था ये किसका भाग है, ये किसका पार्ट है? ये हमारे मानव में श्वसन के ये जो पांच चरण थे उसका एक अभिन्न भाग है, उसका एक महत्वपूर्ण चरण है जिसको हमने क्या बोला है? Breathing बोला है। बताइए भाई साहब, यहां तक कि ये सिंपल सी चीजें आपको समझ में आ गई हैं। सिंपल, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक दूसरे का क्या है? अपोजिट है। अब आप मुझे बताना, यहां पर ऑक्सीजन का जो पहला स्टेप है, क्या कार्बन डाइऑक्साइड का वो पहला स्टेप है कि पांचवा स्टेप है? सर पांचवा स्टेप है। सोचो ऑक्सीजन के रेस्पेक्ट में पहला स्टेप क्या था सर? वातावरण और फेफड़ों के बीच में एक्सचेंज। वहीं कार्बन डाइऑक्साइड का जो पहला स्टेप जो था, क्या वो पहला स्टेप वातावरण और फेफड़ों के बीच में एक्सचेंज था? नहीं सर, वो तो पांचवा स्टेप था। यानी इसका पहला, इसका पांचवा क्या है? कॉमन है। इसका दूसरा, इसका चौथा क्या है? कॉमन है। देख, ऑक्सीजन का रक्त के द्वारा परिवहन और फिर रक्त का परिवहन, रक्त का परिवहन फेफड़ों के द्वारा परिवहन, कोशिका से रक्त का परिवहन, यानी एक दूसरे के क्या है भैया, ये एक दूसरे के अपोजिट चरण हो रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये हमारे Breathing यानी संवातन, जो हमारे मानव श्वसन के जो टोटल पांच स्टेप्स थे उनका एक चरण होता है, उनका एक भाग होता है। डन, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब बात करते हैं सर श्वसन अंगों की बात करते हैं। श्वसन अंगों की अगर मैं बात करता हूं तो श्वसन अंग कौन-कौन से होते हैं? तो एक सिंपल सा ये चार्ट है, इस चार्ट के माध्यम से आप खुद भी अपने नोट्स में इस चार्ट के माध्यम से बना सकते हैं।
एनिमल किंगडम जब आप एक चैप्टर पढ़ते हैं, कौन सा प्राणी जगत जब एक चैप्टर पढ़ते हैं तो उस प्राणी जगत चैप्टर में आप संघ पढ़ते हैं। हाँ सर, कौन कौन से? सर पॉरीफेरा आता है, सिलेंट्रेटा आता है, टीनोफोरा आता है, प्लेटीहेलमिन्थीज आता है, एस्केहेलमिन्थीज आता है। पहले से लेकर ये जो छठा जो संघ जो है, इन पहले से लेकर छठे संघ तक, यानी पॉरीफेरा से लेकर एस्केहेलमिन्थीज तक श्वसन के जो अंग जो होते हैं वो कौन होती है भैया? इनमें कोई स्पेसिफिक श्वसन अंग नहीं पाया जाता है। सीधा शरीर की सतह जो होती है, बॉडी की सरफेस जो होती है, वहां से गैसों का क्या होता है सर? आदान प्रदान होता है। तो ये चीज याद रखना, भूल मत जाना। क्या ये पॉरीफेरा से लेकर एस्केहेलमिन्थीज तक कोई श्वसन अंग नहीं पाया जाता है, इनमें गैसों का आदान प्रदान किससे होता है? शरीर की सतह से होता है। नेक्स्ट, सातवें संघ की तरफ जब हम पढ़ते हैं, कौन सा? एनिलिडा, जिसमें हम किसको रखते हैं? केचुए को रखते हैं। हाँ सर, केचुए को रखते हैं। नेरिस को रख, केचुए को रखते हैं। हाँ सर, बिल्कुल रखते हैं। केचुआ हो गया, नेरिस हो गया, हिरुडिमे, हिरुडिनेरिया हो गया। हाँ जी, तो ये जो एनिलिडा जो होता है, इस एनिलिडा संघ के अंतर्गत श्वसन अंग कौन सा होता है? एक मॉइस्ट, एक क्यूटिकल, एक आर्द्र त्वचा होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? क्यूटिकल बोलते हैं। एक आर्द्र क्यूटिकल होती है, एक मॉइस्ट स्किन होती है, जिसके द्वारा क्या होता है? गैसों का क्या होता है? विनिमय होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है। आठवां संघ कौन सा होता है? आर्थ्रोपोडा, जो सबसे बड़ा संघ है, जिसके अंतर्गत कीट भी आते हैं, जिसके अंतर्गत इंसेक्ट्स आते हैं। इनके, इनके अंदर क्लोम से भी होता है, याद रखना। किसके द्वारा होता है? गिल्स के द्वारा भी होता है, क्लोम के द्वारा होता है। कौन से? जो आपके पानी में जो मिलते हैं। नेक्स्ट, पुस्तक फेफड़े किसके अंदर? बुक लंग्स किसमें होता है? स्कॉर्पियंस के अंदर होता है। अगर आपने बिच्छू नाम सुना हुआ, उसके अंदर क्या मिलता है? पुस्तक फेफड़े होते हैं, यानी फेफड़े जो होते हैं पुस्तक आकृति के होते हैं। श्वसनिका, अगर आपने कॉकरोच पढ़ा है तो आपको याद आ रहा होगा क्या कॉकरोच के अंदर क्या मिलती है? ट्रैकियल ट्यूब्स मिलती हैं, श्वसनिकाएं मिलती हैं, उनके द्वारा क्या होता है भैया? गैसों का आदान प्रदान होता है। तो आर्थ्रोपोड्स के अंदर क्लोम भी पाए जाते हैं, पुस्तक फेफड़े भी पाए जाते हैं, श्वसनिका भी पाई जाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, मोलस्क की अगर मैं बात करूं, मोलस्क जिसके अंतर्गत हमारा घेंगा आ जाता है। कौन आ जाता है? घेंगा आ जाता है। घेंगा आता है कि घोंगा आता है? सर घोंगा आ जाता है, जिसके अंतर्गत हमारे मोलस्क के अंतर्गत क्या मिलती है? अगर आपने ये संघ पढ़ा है तो आपको याद आ रहा होगा, एक आकृति याद आ रही होगी इस तरीके से। मोलस्का संघ के प्राणियों के अंदर ये क्या होता है सर? ये मांसपेशीय, मांसपेशीय फुट होता है, मस्कुलर पेशीय पाद होते हैं। फिर इस तरीके से ये कुछ संरचना याद आ रही होगी, ये हेड होता है जिस पर श्रृंगिकाएं पाई जाती हैं। ये वाला जो पार्ट जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? अंतरंग ककुद बोलते हैं। ये विसरल हम्प कहलाता है, जिसके अंदर अंतरंग अंग होते हैं। इसके ऊपर एक पतली सी झिल्ली होती है जिसका नाम होता है प्रवार, जिसको हम मेंटल बोलते हैं, अगर आपको याद आ रहा हो। ये प्रवार और ये जो अंतरंग ककुद जो होता है, ये अंतरंग ककुद होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? अंतरंग ककुद बोलते हैं। ये क्या कहलाती है? प्रवार कहलाती है। इसको हम मेंटल बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? विसरल हम्प बोलते हैं। इनके बीच में खाली जगह पाई जाती है, ये खाली जगह पाई जाती है जिसको हम प्रवार गुहा बोलते हैं। इस प्रवार गुहा के अंदर, इस प्रवार गुहा के अंदर इस तरीके से, इस तरीके से प्लेट नुमा संरचनाएं पाई जाती है जिनको हम क्या बोलते हैं सर? क्लोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं सर? क्लोम बोलते हैं। और ये क्लोम जो है ये दोहरा कार्य करते हैं, ये श्वसन के साथ साथ उत्सर्जन में भी हेल्प करते हैं। किसके साथ साथ? श्वसन के साथ साथ किस चीज में हेल्प करते हैं? उत्सर्जन में भी हेल्प करते हैं। तो याद रखना मोलस्का संघ के प्राणियों में जो श्वसन अंग जो होते हैं वो कौन होते हैं? क्लोम होते हैं। लेकिन यहां पर क्लोम दोहरा कार्य करते हैं, श्वसन के साथ साथ उत्सर्जन भी करते हैं। नेक्स्ट इकाइनोडर्मेटा की अगर मैं बात करता हूं तो इकाइनोडर्मेटा के अंदर श्वसन अंग जो होता है वो सिंपल त्वचा के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? स्किन के द्वारा होता है। हेमिकॉर्डेट्स की अगर मैं बात करता हूं, किसकी बात करता हूं सर? हेमिकॉर्डेट्स की अगर मैं बात करता हूं तो किसके द्वारा होता है सर? क्लोम के द्वारा होता है। ठीक है, शुंड ग्रंथि मत बोल देना, प्रोबोसिस ग्लैंड जो होती है शुंड ग्रंथि तो उत्सर्जन में हेल्प करती है। हेमिकॉर्डेटा के अंदर क्या पाए जाते हैं? क्लोम पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं सर कॉर्डेट्स की अगर मैं बात करता हूं, या मैं नंबरिंग छठा, सातवां, ये आठवां, नवा, दसवां और ये ग्यारहवां। कॉर्डेट्स की अगर मैं बात करता हूं तो कॉर्डेट्स के अंतर्गत पर्टिकुलरली मछलियों के अंदर क्या पाए जाते हैं? आप अच्छे तरीके से जानते हैं, क्लोम पाए जाते हैं। एम्फीबियंस के अंदर जैसे अगर आपने मेंढक पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है, जिन्होंने पढ़ा है वो उनको पता होगा। मेंढक के अंदर जब टेडपोल अवस्था की जब हम बात करते हैं तो टेडपोल जो पानी के अंदर मिलता है तो वहां पर श्वसन किसकी सतह से होता है सर? त्वचा की सतह से होता है, त्वचा से होता है। उसके अलावा जब हम एक वयस्क की बात करते हैं जो कहां पर है सर? सतह पर है, जमीन पर है, तो उसमें फेफड़ों की सहायता से होता है। लेकिन वही मेंढक जब पानी में भी चला जाता है तो किसकी द्वारा होता है सर? त्वचा के द्वारा होता है। एक और तरीके से भी मेंढक के अंदर होता है, वो क्या होती है? मुख गुहा होती है, बकल कैविटी जो होती है उसके द्वारा भी क्या होता है? श्वसन, श्वसन होता है। तो याद रखना एम्फीबियंस के अंदर जो श्वसन अंग जो होते हैं वो कौन कौन होते हैं? तीनों होते हैं। क्या? त्वचा भी होती है, फेफड़े भी होते हैं, और याद रखना बकल कैविटी यानी मुख गुहा के द्वारा भी क्या होता है? श्वसन होता है। अब कैसे होता है, जब मेंढक पढ़ाऊंगा तो वहां पर बताऊंगा। नेक्स्ट, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी, इन तीनों के अंदर सुविकसित क्या पाए जा रहे हैं सर? फेफड़े पाए जाते हैं। तो ये सिंपल सा चार्ट आपने याद रखना है, ये चार्ट भूल मत जाना, इस चार्ट के द्वारा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हाँ जी, क्या यहां तक की बात समझ में आई है? यहां तक कोई कंफ्यूजन है? यहां तक एक मिनट, एक मिनट रुक जाइएगा, मैं एक मिनट पट्टी हटवा देता हूं, एक सेकंड रुक जाइएगा। ये नीचे से पट्टी हटा देना।
हाँ जी सर, लाइव हो आप? नहीं, मरे हुए हैं। मोहिनी चौहान, मर गए हम। यस डन, चलें आगे। चल, तो ये चीज याद रखना, पोरीफेरा से लेकर एस्केहेलमिन्थीस तक कोई श्वसन अंग नहीं है, सीधा शरीर की सतह से होता है। एनालिड्स के अंदर यानी एनालिडा संघ के अंदर आर्द्र क्यूटिकल पाई जाती है, मॉइस्ट स्किन पाई जाती है। आर्थ्रोपोड्स के अंदर क्लोम भी पाए जाते हैं, पुस्तक फेफड़े भी पाए जाते हैं और आपकी ट्रैकियल ट्यूब्स पाई जाती है यानी श्वसनिकाएं पाई जाती हैं। मोलस्का संघ के अंतर्गत क्या पाया जाता है? क्लोम पाए जाते हैं। ये क्लोम जो होते हैं श्वसन के साथ साथ उत्सर्जन में भी हेल्प करते हैं। इकाइनोडर्मेट्स जो होते हैं, इकाइनोडर्मेटा जैसे आपके तारामिन हो गई, तारा मछलियां हो गया, स्टेरियास हो गया, उनके अंदर क्या पाया जाता है? त्वचा के द्वारा ही श्वसन होता है यानी गैसों का विनिमय होता है। हेमिकॉर्डेट्स जो होते हैं उनके अंदर क्लोम पाए जाते हैं। फिशेस जो होते हैं कॉर्डेट्स के अंदर अंतर्गत आते हैं, उसमें क्लोम पाए जाते हैं। एम्फीबियंस के अंदर, मेंढक के अंदर याद रख लेना, भूल मत जाना, त्वचा भी होती है, फेफड़े भी होते हैं और मुख गुहा भी होती है। रेप्टाइल्स यानी सरीसृप, पक्षी, एव्स और आपके मैमल्स के अंदर क्या पाए जाते हैं? फेफड़े पाए जाते हैं। ये श्वसन अंग या आपने सीधे सीधे याद रखने भूले नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं मानव श्वसन तंत्र की। हमारा श्वसन तंत्र जो होता है दो चीजों से बना होता है, एक होता है श्वसन पथ और एक होता है हमारे श्वसन अंग। सबसे पहले हम श्वसन पथ की बात करेंगे, फिर उसके बाद श्वसन अंग किसकी बात करेंगे, फेफड़ों की बात करते हैं। सबसे पहले हम पथ की बात करते हैं। पथ यानी पाथवे, यानी एक पथ है, एक एक रास्ता है, उस रास्ते की बात करने वाले जो नासा छिद्र से होता हुआ फेफड़ों के अंदर जा रहा है। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे सर? श्वसन पथ की बात करते हैं। ये श्वसन पथ यहां से स्टार्ट होता हुआ अंदर तक, फेफड़ों के अंदर तक जाता है, कहां तक? कुपिकाओं तक पहुंच रहा है। चलिए जी आगे बात करते हैं। हमारा श्वसन पथ जो होता है वो चार भागों से बना होता है। सबसे पहले नासा मार्ग, फिर उसके बाद कंठ, फिर उसके बाद श्वास नली, फिर उसके बाद चालन भाग और फिर उसके बाद में विनिमय भाग। ये टोटल चार भाग मिलकर क्या बनाते हैं? श्वसन पथ बनाते हैं। एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे सर? नासा मार्ग पढ़ेंगे। सबसे पहले किसकी बात करेंगे? नासा मार्ग की बात करेंगे। ये डायग्राम लेकर आया हूं नासा मार्ग के लिए। देखिए नासा मार्ग पढ़ने से पहले यानी इस नोज के बारे में पढ़ने से पहले इस नाक को यहीं के यहीं देख लीजिएगा। नासा मार्ग तीन भागों से बना हुआ है। मैं हाईलाइट कर देता हूं। सबसे पहला भाग जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है ये हरा हरा सा, ये जो हरा हरा सा भाग है, ये छोटा सा भाग, ये वाला हरा हरा सा, फिर उसके बाद ये बड़ा सारा ये लाल वाला जो पोर्शन जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, फिर उसके बाद ये नीला वाला पोर्शन जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। हमारा नासा पथ जो होता है, हमारा नेजल, हमारा नेजल चैम्बर जो होता है, हमारा नासा मार्ग जो होता है, ये तीन भागों में बटा होता है। ये तीन भाग यहां पर लिखे हुए हैं, इन तीनों भागों को पढ़ते हैं, ठीक है। ये तीन चैम्बर दिखाई दे रहे, तीन भाग दिखाई दे रहे, ये वाला, ये वाला, ये वाला, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। अब ये तीन चैम्बर कौन कौन से हैं, मैंने इस डायग्राम में एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। देखिएगा, सबसे पहला पोर्शन जो है उसको समझने से पहले इधर देखिएगा, यहां पर ये हमारा छेद है, ये हमारे नाक के दो छेद है। इन छेदों को हम क्या बोलते हैं सर? एक्सटर्नल नेयर्स बोलते हैं, ये एक्सटर्नल नोस्ट्रिल्स बोलते हैं, ये बाह्य नासा छिद्र बोलते हैं। कितने छिद्र मिल रहे हैं? एक तो मिल नहीं रहा, दो मिल रहे हैं ना तेरे अंदर? हाँ सर, दो मिल रहे हैं। अब ये दोनों छिद्रों के अंदर दो अलग अलग पाथवे हैं। हाँ सर, यानी आपने इस नाक को बाहर से दो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब वो डिवाइड करने का काम कौन करता है? अगर मैं यहां पर देखूं इस तरीके से, ये हमारा ये पहला वाला पोर्शन और ये दूसरा वाला, ये छेद है हमारे, दो छेद है। इनके बीच में क्या मिल रहा है सर? एक उपास्थि मिल रही है, कार्टिलेज मिल रहा है, जिसका नाम होता है कचाब उपास्थि, जिसको हम क्या बोलते हैं? हेलाइन कार्टिलेज। ये एक दरार है जो क्या कर देती है सर, हमारे इन छिद्रों को दो भागों में बांट देती है। तो टोटल कितने छिद्र हो जाते हैं सर? दो छिद्र हो जाते हैं। तो बाह्य नासा छिद्र कितने होते हैं? एक जोड़ी होते हैं। ये एक दरार के कारण होते हैं जो एक उपास्थि में संरचना होती है, कचाब उपास्थि होती है। ठीक है जनाब। अब इन छिद्रों के अंदर तीन क्षेत्र है, मैंने आपको तीन क्षेत्र बोला, एक ये वाला, एक ये बड़ा वाला और एक ये वाला क्षेत्र है। सबसे पहले हम जो सबसे छोटा वाला क्षेत्र है उसकी बात करते हैं दोस्त, यहां पर ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले जो क्षेत्र जो आ रहा है वो ये वाला क्षेत्र है, ये वाला, ये वाला क्षेत्र जो होता है, इस वाले क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं? प्रघाण क्षेत्र, वेस्टिबुलर रीजन बोलते हैं। ये जो क्षेत्र जो आपको दिखाई दे रहा है, इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं? प्रघाण क्षेत्र बोलते हैं, जो यहां पर लिखा भी हुआ है, प्रघाण क्षेत्र, वेस्टिबुलर रीजन बोलते हैं। अब इस वेस्टिबुलर रीजन में मिलता क्या है? अगर मैं इस डायग्राम में आपको दिखाने की कोशिश करूं और थोड़ा सा जूम करने की कोशिश करूं तो आपको हल्की फुल्की एक चीज दिखाई देगी। क्या? ये देखो, ये जो हरा वाला पोर्शन है, इसमें आपको छोटे छोटे नेजल हेयर्स दिखाई दे रहे हैं, नाक के अंदर बाल दिखाई दे रहे हैं। यहां पर ये देख, ये इस तरीके से बाल दिखाई दे रहे हैं। हाँ सर, नाक के अंदर बाल होते हैं कि नहीं होते हैं? बिल्कुल होते हैं। और साथ साथ यहां पर क्या पाई जाती है सर? श्लेष्मा ग्रंथियां पाई जाती हैं, जो क्या रिलीज करती है? श्लेष्मा। अब जरा सोचिए, यहां पर श्लेष्मा ग्रंथि, हाँ सर, जो म्यूकस निकालेगी, श्लेष्मा निकालेगी, और कौन मिल रहा है सर? बाल मिल रहे हैं। अब तो खुद कॉमन सेंस लगा, तेरे अंदर डस्ट जाएगा, तेरे अंदर धूल के कण जाएंगे, तेरे अंदर सूक्ष्म जीव जाएंगे, तो उन सूक्ष्म जीवों को, उन धूल के कणों को इमोबिलाइज करने के लिए, यानी उनकी गति को रोकने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होएगा सर? श्लेष्मा होएगी। श्लेष्मा के अंदर अटक जाएंगे, हाँ सर अटक जाएंगे, और अटकने के बाद वो श्लेष्मा बाहर निकाल दी जाएगी, किसके द्वारा? इन बालों के द्वारा। तो कुल मिलाकर ये वाला क्षेत्र का काम क्या हो गया? फिल्ट्रेशन हो गया या नहीं हो गया? छानने का काम हुआ या नहीं हुआ? तो याद रखना, ये जो पहला क्षेत्र जो था, जिसको हमने प्रघाण क्षेत्र बोला है, वेस्टिबुलर रीजन बोला है, जिसमें श्लेष्मा ग्रंथियां पाई जाती हैं, जिसमें बाल पाए जाते हैं, रोम पाए जाते हैं, इसका कार्य क्या होता है सर? फिल्ट्रेशन का होता है, फिल्टर करने का होता है। चलिए जनाब, ये था पहला क्षेत्र, यही चीज यहां पर लिखी हुई है।
प्रघाण क्षेत्र जिसको हम वेस्टिबुलर रीजन बोलते हैं, जिसमें त्वचा पाई जाती है, रोम पाए जा रहे हैं, सिबेशियस ग्रंथियां पाई जा रही हैं जो सीबम निकालती हैं, जो क्या कर रही हैं सर, एक तरीके से म्यूकस रिलीज कर रही हैं, जो क्या कर रहे हैं भैया, फिल्टर करने का काम करते हैं। नेक्स्ट, दूसरा सबसे बड़ा भाग है ये वाला, ये जो मैंने आपको यहां पर दिखाया, ये सबसे बड़ा भाग था, ये वाला पोर्शन जो ये वाला आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये वाले पोर्शन को अगर मैं देखता हूं तो ध्यान से देखिएगा, ये वाला पोर्शन जो है, ये पूरा पोर्शन जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, ये सबसे बड़ा पोर्शन जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। अब ये वाला जो पोर्शन है, इस पोर्शन को हमने क्या नाम दिया सर, इस पोर्शन को हमने श्वसन क्षेत्र बोला है। ये क्षेत्र कौन सा क्षेत्र है सर, इस क्षेत्र को हमने बोला है श्वसन क्षेत्र, इस क्षेत्र को हमने बोला है रेस्पिरेटरी रीजन। अब इसको रेस्पिरेटरी रीजन कहने का कार्य क्या था, देखिए ये सबसे बड़ा जो क्षेत्र जो होता है, इस क्षेत्र के अंदर क्या मिलती है, झिल्लियां पाई जाती है। आराम से सुनना, प्यार से सुनना, ध्यान से सुनना, नहीं तो चीज समझ में नहीं आएगी। बातें करता रहेगा, कुछ समझ में नहीं आएगा, फिर कहेगा ओ समझ में नहीं आया सर, लाइव हो क्या, लाइव हो क्या, नहीं मरे हुए हैं, हमारी डेड बॉडी यहां पर खड़ी है, तुम पावले तो नहीं हो जाते हो? तुमको इतनी अकल नहीं है कि यूट्यूब पर दो चीजें लिखी होती है, एक प्रीमियर लिखा होता है और एक लाइव लिखा होता है। तुम्हारे अंदर इतनी बुद्धि नहीं है कि अगर लाइव लिखा हुआ है तो बालक इतनी तो बात समझ में आती है कि टीचर लाइव है, और अगर वहां पर प्रीमियर लिखा हुआ है यानी वो रिकॉर्डेड है, तो मूर्ख हो क्या है, या मूर्खता की पहचान देते रहते हो, मुझे बताओ। देखिए ये वाला जो क्षेत्र जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, श्वसन क्षेत्र बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, रेस्पिरेटरी रीजन बोलते हैं। हम डांटते हैं इसलिए तो क्योंकि तुम्हारी भलाई के लिए, क्योंकि तुम बिना फालतू में अपना टाइम वेस्ट करते रहते हो इस तरीके से। लाइव हो, लाइव हो, लाइव हो, लाइव हो, जिस दिन जिस दिन लाइव ना हो तो ठीक है, लाइव आ जाओ तो लाइव हो, लाइव हो, लाइव हो, लाइव हो। देखिए ये सबसे बड़ा क्षेत्र था जिसको हमने क्या बोला है सर, श्वसन क्षेत्र बोला है। हाँ जी, श्वसन क्षेत्र बोला है। अब इस श्वसन क्षेत्र के अंदर देखिएगा इस तरीके से ना बहुत सारी क्या पाई जाती है, इस तरीके से कई सारे क्या पाई जा रही है, झिल्लियां पाई जा रही है। क्या पाई जा रही है गुरु, झिल्लियां पाई जा रही है। अगर तू देखेगा यहां पर क्या पाई जा रही है, इस तरीके से झिल्लियां पाई जा रही हैं, इस तरीके से। अब आप मुझे बताइए इस क्षेत्र के अंदर इस तरीके से जो झिल्लियां पाई जा रही है, अब आप पूछेंगे सर ये झिल्लियां किसकी बनी हुई है, नीट में ये प्रश्न पूछा गया था पहले, अभी बताने वाला हूं। ये जो झिल्लियां जो पाई जा रही है, जो मेम्ब्रेन्स जो पाई जा रही हैं इस क्षेत्र के अंदर, जरा कॉमन सेंस लगा, इस क्षेत्र को कई सारे कंपार्टमेंट में बांट दिया, इस क्षेत्र को कई सारे भागों में बांट दिया। हाँ सर, सोच, इस क्षेत्र के अंदर इस तरीके से कई सारी झिल्लियां पाई जा रही है, तो इस क्षेत्र को हमने कई सारे भागों में बांट दिया। हाँ सर, बांट दिया। इस क्षेत्र को हमने बोला श्वसन क्षेत्र, इसका कार्य क्या है सर, और ये जो झिल्लियां हैं ये किसकी बनी हुई है? तो पहले क्वेश्चन का आंसर मैं आपको दे देता हूं। ये जो श्वसन क्षेत्र के अंदर, ये जो श्वसन क्षेत्र जो था, इस श्वसन क्षेत्र के अंदर ये जो मेम्ब्रेन्स, ये जो झिल्लियां पाई जा रही हैं, ये कौन सी हैं सर? ये कूट स्तरित पक्ष्माभी कूट स्तरित पक्ष्माभी स्तंभाकार ग्रंथिल उपकला है। अब आप बोलेंगे सर ये तो आउट ऑफ एनसीईआरटी पढ़ा रहे हो सर, सर ये तो हमारी एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ सर, ये तो आउट ऑफ एनसीईआरटी पढ़ा रहे हो सर। जब आप एक चैप्टर पढ़ते हैं जिस चैप्टर का नाम है क्या मेरे भाई, प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, है ना? हाँ सर, प्राणियों में संरचनात्मक संगठन जब आप एक चैप्टर पढ़ते हो तो उस चैप्टर में आपकी इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी से आपका एक टॉपिक पूरा का पूरा उड़ा दिया गया है। कौन सा? ऊतक। पता है ना आपको? सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ क्या दे रखा है सर? मेंढक दे रखा है। देखा है? देखा होगा, एनसीईआरटी देखी होगी। लेकिन आपके नीट के सिलेबस अगर आपने देखा हो तो नीट के सिलेबस में, सिलेबस में उस चैप्टर में हेडिंग डाल रखी है ऊतक, जिसके साथ साथ कीट लिखा हुआ, कीट में आपको कॉकरोच पढ़ना है और मेंढक दे ही रखा है। अब देखा कैसा झोल कर दिया तुम्हारे साथ में। तुम कहोगे हम तो इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी पढ़कर जाएंगे, उसमें प्राणियों में संरचनात्मक चैप्टर में हमको सिर्फ मेंढक पढ़ना है, क्योंकि एनसीईआरटी नई एनसीईआरटी में तो सिर्फ मेंढक दे रखा है, ऊतक दे नहीं रखा, कॉकरोच दे नहीं रखा। लेकिन सिलेबस में तेरे कॉकरोच भी दे रखा है कीट बोलकर, और मेंढक दे रखा है, और साथ साथ दे रखा है क्या, ऊतक लिखा हुआ है। अब ऊतक अगर लिखा हुआ तो तेरे को सारे ऊतक पढ़ने पड़ेंगे। सारे ऊतक अगर पढ़ने पड़ेंगे तो वहां पर तेरे को उपकला ऊतक पढ़ना पड़ेगा, और उपकला ऊतक जब तू पढ़ेगा तो वहां पर तेरे को एक उपकला ऊतक पढ़ने को मिलता है जिसका नाम होता है कूट स्तरित पक्ष्माभी स्तंभाकार ग्रंथिल उपकला ऊतक। अभी इतना सारा वर्ड जो था इसको अंग्रेजी में बोलते हैं pseudo stratified ciliated columnar glandular epithelium. ओए होए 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 होए, तो बहुत बड़ी शब्द हो गया, मीनिंग बहुत सीधा सा है। क्या? सबसे पहले इधर देख, ग्रंथि में का मतलब क्या होएगा, यानी इन ऊतकों की कोशिकाएं जो हैं वो कुछ ना कुछ स्रावित करती होंगी। हाँ सर, स्रावित करती होंगी, तभी तो ग्रंथि में बोला। चलो ठीक है, नेक्स्ट दे रखा है वर्ड स्तंभाकार। स्तंभाकार का मीन्स स्तंभ के रूप में, इस तरीके से स्तंभ के रूप में होते हैं, यानी कॉलम्स के रूप में होते हैं, जिसमें केंद्र कहां पर होता है सर? आधार पर होता है। हाँ सर। अब देख इस संरचना को देख और इस संरचना को देख, तो इन दोनों संरचना को देख, इसमें भी ऊपर इस तरीके से कहीं पक्ष्माभ दिख रहे हैं, कुछ इस तरीके से पक्ष्माभ दिख रहे हैं, सीलिया दिख रहे हैं। हाँ सर, सीलिया दिख रहे हैं। हाँ सर, यानी चलो सर ये भी समझ में आ गया कि पक्ष्माभ मिल रहे हैं, स्तंभाकार है उपकला ऊतक जो ग्रंथि में है, यानी कुछ ना कुछ रिलीज करेगा, केमिकल रिलीज करेगा। लेकिन आगे वर्ड आ रहा है कूट स्तरित। ये कूट स्तरित का होता है गुरुजी, आप मुझे बताइए, इनको देखकर आपको कितनी स्तरें दिखाई दे रही हैं? सर एक स्तर हमको दिखाई दे रही है, सिंगल लेयर, लेकिन इसको देखकर तेरे को क्या लग रहा है? सर ऐसे लग रहा है जैसे डबल लेयर है, लेकिन क्या ये वास्तव में डबल लेयर है? दिखने में ऐसा लगेगा सर ये वाली, ये छोटी छोटी कोशिका, ये बड़ी बड़ी कोशिका, ऐसे लगेगा कि सर ये तो डबल लेयर्ड है, लेकिन वास्तव में क्या ये डबल लेयर है? नहीं सर, सिंगल लेयर ये एकल स्तरीय है, लेकिन दिखने में कैसी लग रही है सर? डबल लेयर लग रही है। इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं सर, ये कूट स्तरित है, यानी वास्तविक नहीं है, वास्तविक नहीं है, कूट है, यानी आभासी है दिखने में।
तो ऐसी उपकला ऊतक कहां पर पाई जा रही है, क्या बना रही है, झिल्लियां बना रही है, कहां पर बना रही है, इस श्वसन क्षेत्र में बना रही है। ये जो श्वसन क्षेत्र जो था इसके अंदर ये झिल्लियां पाई जाती है, ये मेम्ब्रेन्स पाई जाती है। अब आप बोलेंगे सर करती क्या है ये तो बताओ ना। अब सर ये जो झिल्लियां इस बड़े से क्षेत्र में पाई जा रही है जिसका नाम श्वसन क्षेत्र है, उसके अंदर ये झिल्लियां करती क्या है? तो अब आप मुझे बताइए, अगर यहां पर ये झिल्लियां नहीं होती नहीं होती, या मैं बोलूंगा यहां पर अगर झिल्लियां मिल रही हैं तो झिल्लियों के कारण बहुत सारे कंपार्टमेंट बन रहे हैं, बहुत सारे भागों में हमने बांट दिया। हां सर बांट दिया, तो क्या सरफेस एरिया बढ़ रहा है, क्षेत्रफल बढ़ रहा है? हां सर क्षेत्रफल बढ़ेगा। अब इससे फायदा क्या होएगा? मैं आपसे पूछता हूं, आप में से कई बच्चे ऐसे होंगे जो राजस्थान से बिलोंग करते होंगे, नॉर्दर्न एरिया से, हो सकता है कोई उत्तराखंड से भी बिलोंग करता हो। एक ऐसा क्षेत्र जो ठंडा क्षेत्र है, एक ऐसा क्षेत्र जो गर्म क्षेत्र है। आप मुझे बताइए, आप अपने शरीर के तापमान को रेगुलेट कर सकते हैं कि वातावरण के तापमान को रेगुलेट कर सकते हैं? सोच, क्या वातावरण के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकता है या अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकता है? सर हम समस्थापन कर सकते हैं, हम होम्योस्टेसिस कर सकते हैं, हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं। कैसे? जरा सोच, मैं राजस्थान में रह रहा हूं, बाहर तापमान जो है बाहर बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है, गरम गरम वायु अंदर गई। आप में से कई बच्चों ने देखा होगा, कई लोगों के अंदर क्या नाक में खून आने लग जाता है, बोलते हैं नक्सीर आ गई है। क्या आ गई है? नक्सीर आ गई है। बोलते हैं ना नाक में से खून आ गया, नक्सीर आ गई है। वो कैसे होता है? तो जब गर्म वायु अंदर जाएगी और यहां पर क्या होती है, रक्त नलिकाएं होती हैं। क्या होती है अंदर की तरफ? यहां पर रक्त नलिका होती है। गर्म वायु जब अंदर जाती है तो क्या हो जाती है, हमारी ब्लड वेसल्स फट जाती है। ब्लड वेसल्स जब फट जाती है तो ब्लड बाहर आता है, तो हम क्या बोलते हैं, नक्सीर आ गई है। या ये हम जब हम हाई एल्टीट्यूड्स पर भी जाते हैं, उच्च पहाड़ी इलाकों पर भी जाते हैं, जहां पर प्रेशर जो होता है बढ़ जाता है, तो उस टाइम पर भी क्या हो जाती है, ये रक्त नलिकाएं फट जाती है, जिससे वायु, जिससे क्या आ जाता है, खून बाहर आ जाता है। तो कुल मिलाकर कहने वाली बात जो थी, अगर गर्म वायु अंदर जा रही है तो उसको ठंडा करना पड़ेगा, और ठंडी वायु अगर बहुत ज्यादा ठंडी जा रही है तो उसको गर्म करना पड़ेगा। यानी कुल मिलाकर वायु जो है जो अंदर जा रही है उसको बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग चेंज करना पड़ेगा, रेगुलेट करना पड़ेगा, नियमन करना पड़ेगा। तो साहब वो करने का काम कौन करता है? ये श्वसन क्षेत्र करता है। इसीलिए इस श्वसन क्षेत्र में बहुत सारी मेम्ब्रेन मिलती है जो सरफेस एरिया बढ़ाती है, जिससे जो वायु गर्म आ रही है उसको बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग कंट्रोल करो, जो ठंडी आई है उसको थोड़ा सा गर्म करके बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग कंट्रोल करो। इसीलिए इस श्वसन क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, एयर कंडीशनिंग क्षेत्र बोलते हैं। यानी ये एयर की क्या करता है, कंडीशनिंग करता है, वायु का क्या करता है, नियमन करता है। नियमन यहां पर मीनिंग क्या है, नियंत्रण करना, कंट्रोल करना, कंडीशनिंग करना। तो जो गर्म को तापमान को कम कर देगा, ठंडी अगर वायु आएगी तो उसके तापमान को बढ़ा देगा। कौन सा क्षेत्र? श्वसन क्षेत्र। डन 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 डन। ये हो गए सब दो क्षेत्र, ये था पहला क्षेत्र, ये हो गया दूसरा क्षेत्र। अब तीसरे क्षेत्र पर आते हैं, ये वाला क्षेत्र जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, इस क्षेत्र को हम बोलते हैं घ्राण क्षेत्र। कौन सा है बेटा जी? इसको हम क्या बोलते हैं, घ्राण क्षेत्र बोलते हैं। इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, घ्राण क्षेत्र, इंग्लिश में बोलते हैं ऑल्फैक्टरी रीजन। अब क्यों बोला? क्योंकि इस क्षेत्र में एक झिल्ली पाई जाती है जिसका नाम होता है ऑल्फैक्टरी मेम्ब्रेन, जिसको हम श्नीडेरियन झिल्ली बोलते हैं। ये जो झिल्ली जो होती है इसको हम क्या बोलते हैं, श्नीडेरियन झिल्ली बोलते हैं।
ये श्नीडेरियन झिल्ली जिसको हम ऑल्फैक्टरी मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, घाण उपकला भी बोलते हैं, याद रखना, इस उपकला से कौन जुड़ी होती है? तंत्रिका। भूल मत जाना, इससे कौन जुड़ी हुई है सर? ये तंत्रिका जुड़ी हुई है। अब तू बाहर जा रहा था, तेरे पड़ोसी के घर में हलवा बन रहा था, तेरे को खुशबू आई, तेरे को खुशबू आई, तेरे को लगा आहा हा हा हलवा बन रहा है, तेरे को कैसे पता लगा कि हलवे की खुशबू है? है? या तो जा रहा था और जाते जाते तेरे को अजीब सी स्मेल आने लगी, तो तेरे को खुशबू यानी गंध का, सुगंध का, दुर्गंध का ये कैसे पता लग रहा है? तो ये पता लगाने के लिए जो भी संवेदनाएं जो अंदर जा रही है, वो जो खुशबू के या बदबू के कण जो अंदर जा रहे हैं, वायु जो अंदर जा रही है, वो टकराती है किससे? इस झिल्ली से। और इस झिल्ली से जुड़ी हुई है कौन? तंत्रिका। वो तंत्रिका इन संवेदनाओं को लेकर जाती है तेरे मस्तिष्क के पास, और तेरा मस्तिष्क पुराने अनुभव के आधार पर यह तय करता है कि यह खुशबू है या बदबू है। आप मुझे बताइए, जब आप पैदा हुए थे आपको पता था कि ये हलवे की खुशबू है, ये मोतीचूर के लड्डू की खुशबू है, है? ये इसकी खुशबू है, ये उसकी खुशबू है? नहीं ना, बताया ना तुमको तुम्हारे मम्मी ने, तुम्हारे पापा ने, या आस पड़ोस में, फैमिली में, फ्रेंड्स ने तुमको बताया ना? हाँ सर। तो पुराने अनुभवों के आधार पर हम ये तय करते हैं कि भैया ये खुशबू है या बदबू है। तो कुल मिलाकर वो खुशबू यानी वो गंध का पता लगाने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सी झिल्ली होती है? वो होती है श्नीडेरियन झिल्ली। और वो श्नीडेरियन झिल्ली इस क्षेत्र में मिल रही है जो सूंघने की संवेदना के लिए उत्तरदायी होती है। तो कुल मिलाकर ये तीन भाग होते हैं जो क्या बनाते हैं मेरे भाई? हमारा नासा मार्ग बनाते हैं। क्या यहां तक की बात आपको समझ में आ गई है? जो बातें कर रहे हैं उनको भी और जो नहीं बातें कर रहे हैं उनको भी, यहां तक की बात बताइए जल्दी से। हाँ जी, डन। कोई तकलीफ? चलें आगे। याद रखेगा हम क्या पढ़ रहे हैं सर? हम श्वसन पथ पढ़ रहे हैं। श्वसन पथ के टोटल भाग कितने हैं सर? चार भाग है, जिसमें से सबसे पहला भाग हम लोगों ने पढ़ लिया क्या? नासा मार्ग। नासा मार्ग जो था, ये नासा मार्ग जो था, इसके टोटल तीन भाग है। सबसे पहला है नेसल वेस्टिब्यूल यानी प्रघाण क्षेत्र, ये वाला। फिर उसके बाद सबसे बड़ा क्षेत्र है कौन सा? रेस्पिरेटरी रीजन, जिसको हमने क्या बोला? श्वसन क्षेत्र। फिर उसके बाद ये ऊपर की तरफ ऑल्फैक्टरी रीजन यानी घाण क्षेत्र बोला है इस वाले को। डन, चलें आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं कंठ। किसकी बात करने वाले? कंठ की बात करने वाले। सर क्यों कंठ की क्यों बात करने वाले हैं? पहले तो आप मुझे बताइए, आप में से कितने बच्चे हैं जिन्होंने ये ये एनिमेशन देखा है, ये वाला, ये हम जो कंठ पढ़ने वाले हैं, क्या पढ़ने वाले हैं गुरु? हम यहां पर किसकी बात कर रहे हैं? कंठ की बात करने वाले हैं। आप में से कितने बच्चों ने दसवीं कक्षा में ये चीज पढ़ी थी कि जब भोजन खाते हैं तो एक घंटी सी होती है, ये नीचे आ जाती है इस तरीके से और भोजन जो है इधर चला जाता है, याद आ रहा है?
हाँ याद आ रहा है। चलो ये अच्छा नहीं लगा, दूसरा देखते हैं। सर इस तरीके से भोजन जो है यहां पर जा रहा है और ये जो है ये एक, एक इस तरीके से ये एक फ्लैप है, ये एक तरीके से एक ढक्कन है जो किसी चीज को बंद कर रहा है, भोजन को इधर जाने से रोक रहा है। हाँ सर याद आ रहा है। और, और अच्छा नहीं लगा, दूसरा है हमारे पास, ये देख ये भोजन जो है इधर चला गया। हाँ सर ये भोजन इधर नहीं जा रहा, ये हमारे पास दो नलिकाएं, एक इधर भी है एक इधर भी है। ये भोजन इस नलिका में जा रहा है, इधर नहीं जा रहा, यानी एक ढक्कन है जिसको इधर जाने से रोक रहा है। हाँ सर नाम से दिखाई दे रहा है, इस ढक्कन का नाम क्या है सर? एपिग्लॉटिस। याद आ रहा है ना? हाँ जी बिल्कुल याद आ रहा है। चलिए जनाब, सो यहां तक की बातें अगर समझ में आ गई है तो आ जाइए फिर यहां पर सीधा सीधा। चलिए जी, सो हम यहां पर क्या पढ़ने वाले, कंठ की बात करने वाले हैं। कंठ की बात करने से पहले ये जो डायग्राम्स, ये जो एनिमेशन मैंने दिखाए हैं, जानबूझकर दिखाए हैं। क्यों? क्योंकि देख हमने अभी तक क्या क्या चीज पढ़ चुके हैं। हम श्वसन पथ पढ़ रहे थे, हम वो पथ पढ़ रहे, वो पाथवे पढ़ रहे, वो रास्ता पढ़ रहे जिससे वायु जाने वाली है ना, जाने वाली है। सर वायु सबसे पहले यहां से यहां आई, हाँ सर। किसमें आई सर? इस नासा गुहा में आ गई, इस नेजल चैम्बर में आ गई, इस नासा मार्ग में आ गई है, हाँ सर। नासा मार्ग से होते हुए वो यहां पर आती है, मुख से भी आती है, यहां से भी आ रही है, वायु यहां से भी आ रही है, यहां से भी आ रही है, है ना। चलो सर दोनों से आ रही है। चलो हम यहां से बात कर रहे हैं, वायु यहां से आ रही है। अच्छा हमें वायु कहां से लेनी चाहिए? ज्यादा से ज्यादा मुख से लेनी चाहिए कि नाक से लेनी चाहिए? जरा सोचो। आपके स्कूल में पीटीआई के टीचर होते थे, बोलते ना कि ना, नाक से सांस ले, हैं जो एक्सरसाइज कराते थे, नाक से ले, मुंह से मत ले, भागेगा तो नाक से ले, मुंह से मत ले। क्यों नाक से क्यों लेनी है? जरा सोच, क्या मुख के अंदर ये वाला क्षेत्र मिल रहा था? दिमाग लगा, क्या मुख के अंदर ये वाला क्षेत्र मिल रहा है जो गर्म को ठंडा, ठंडे को गर्म कर रहा था? नहीं सर, कहां पर मिल रहा है? नाक के अंदर मिल रहा है। अब जरा सोच, तू गरम गरम क्षेत्र में है और वो वहां पर तू सांस कहां से लेगा, वायु कहां से खींचेगा? मुंह से खींचेगा। तो वहां तेरे अंदर कोई हीटर या एयर कंडीशनर थोड़ी ना लगा हुआ है, वो तेरे कहां पर लगा हुआ है? नाक में लगा हुआ है, जो बॉडी के, बॉडी के अंदर जो वायु जा रही है उसकी, उसका नियमन करेगा। तो वो कहां पर है सर? नाक में। इसीलिए क्या बोला जाता है? नाक से वायु लो, डन, मुंह से मत लो। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। यहां पर जो चीज मैं समझा रहा था वो ये कि बेटा ये हमारी नासा गुहा, अब यहां से वायु इधर से होती हुई जाएगी। अब ये जो संरचना जो है, ये, ये वाला पोर्शन जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? नासाग्रसनी बोलते हैं। ये वाला एरिया जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? नासाग्रसनी बोलते हैं। और जो मुख गुहा जिसमें ओपन होती है इस जगह को हम क्या बोलते हैं? मुख ग्रसनी बोलते हैं। यहां से आ रहा है भोजन, यहां से आ रही है वायु। अब भोजन और वायु इस जगह पर आकर एकत्रित हो रहे हैं, एकत्रित मींस यहीं से जाएंगे। तो इस जगह का नाम क्या होता है सर? ये जगह जो होती है इसको हम क्या बोलते हैं? ग्रसनी बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? फैरिंक्स बोलते हैं। ये जगह क्या कहला रही है सर? फैरिंक्स कहलाती है। आपसे क्वेश्चन बहुत सिंपल सा पूछा गया NEET में कि भोजन और वायु का समान पथ कौन सा होता है, यानी वो पथ जहां से, वो कॉमन पाथवे जहां से वायु और जहां से आपका भोजन पास होते हैं उस जगह को हम क्या बोलते हैं? तो उसको याद रखना, क्या बोलते हैं? ग्रसनी बोलते हैं, फैरिंक्स बोलते हैं। चलिए जनाब आगे देखते हैं। अब ये फैरिंक्स के नीचे आपके पास दो नलिकाएं हैं, एक ये वाली नलिका है एक ये वाली नलिका है, एक ये वाली नलिका है। ये वाली नलिका श्वसन से संबंधित है और ये वाली नलिका जो है हमारी आहार नाल से संबंधित है। इसको हम ईसोफेगस बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, ग्रसिका बोलते हैं, जो पाचन से संबंधित है। ये वाली नलिका जो होती है ये हमारे श्वसन पथ से संबंधित है। अब यहां से जो भोजन आएगा उस भोजन को हमें कहां डालना है, यहां डालना है कि यहां डालना है? सर यहां डालना है, तो कैसे डालेंगे? तो भैया सीधी सी बात है, यहां पर क्या मिलता है, एक ढक्कन मिल रहा है और वो ढक्कन का नाम भी आपको पता है। उस ढक्कन को हमने क्या बोला था सर, एपिग्लॉटिस। और ये एपिग्लॉटिस क्या करता है, जब भी हम भोजन निगलते हैं, जब भी कोई तरल निगलते हैं, इनफैक्ट हम पानी भी निगलते हैं, इनफैक्ट हम अपनी थूक भी अगर निगलते हैं, तो ये ढक्कन इस छेद को क्या कर देता है, बंद कर देता है गुरु। और इस छेद का नाम क्या होता है, इस छेद को हम क्या बोलते हैं, ग्लॉटिस कहते हैं। ये छेद क्या कहलाता है, ग्लॉटिस। और ये ढक्कन क्या कहलाता है हमारा, एपिग्लॉटिस। तो एपिग्लॉटिस ग्लॉटिस को क्या कर लेता है, कवर कर लेता है, जिससे भोजन जो है वो कहां चला जाता है, हमारी आहार नाल में चला जाता है। जनाब यहां पर हम श्वसन तंत्र की बात कर रहे हैं, पाचन तंत्र की तो बात कर नहीं रहे हैं। तो सीधी सी बात है, वायु कहां से होती हुई आएगी सर, वातावरण से किसमें आई, नासा मार्ग में। नासा मार्ग से होती हुई नासा ग्रसनी या ग्रसनी, ग्रसनी से होते हुए यहां पर आएगी, हां जनाब यहां पर आएगी। अब इस जगह पर ये जो नलिका जो है, इस नलिका का ये जो आगे वाला जो पोर्शन जो होता है, जहां इसका ढक्कन जो मिल रहा था, इस ढक्कन को हमने क्या बोला था, ग्लॉटिस बोला था। इस नलिका का ये पहला पोर्शन जो है, ये वाला पोर्शन जो है, इसी पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, कंठ कहते हैं। ये वाला पोर्शन जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, कंठ बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, लैरिंक्स बोलते हैं। इसके नीचे वाला पोर्शन जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, श्वास नली बोलते हैं, ट्रैकिया बोलते हैं। इसीलिए मैंने आपको बोला कि पहले हमें क्या पढ़ना पड़ेगा सर, कंठ पढ़ना पड़ेगा, फिर उसके बाद क्या पढ़नी पड़ेगी सर, हमें श्वास नली पढ़नी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम किसकी बात करने वाले हैं सर, कंठ की बात करते हैं। आइएगा, सबसे पहले हम श्वसन पथ में अगर मैं देखूं तो हमारा वायु नासा मार्ग से होती हुई किसमें गई सर, ग्रसनी, ग्रसनी से होती हुई किसमें जाएगी सर, कंठ में जाएगी। तो कंठ की हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं। कुछ डायग्राम्स है वो देख लीजिए, नहीं देखेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए कंठ की बात करने वाले हैं, कंठ के बारे में जो जो चीजें यहां पर लिखी गई हैं सारी की सारी चीजें आपने याद रखनी है। पहले मैं बता देता हूं, फिर उसके बाद में डायग्राम देख लीजिएगा ये क्या क्या है। देखिए कंठ की बात करते हैं, कंठ को हमने क्या बोला है सर, लैरिंक्स बोला है। ये कंठ जो होता है ये हमारा दो वर्ड आपने याद रखने, क्या, एक तो इसे हम साउंड बॉक्स बोलते हैं, क्या स्वर पेटिका बोलते हैं हिंदी में। हिंदी में क्या नाम देते हैं सर, स्वर पेटिका बोलते हैं या ध्वनि पेटिका बोलते हैं, लिखा हुआ है। या तो साउंड बॉक्स बोल दे या ध्वनि पेटिका या स्वर पेटिका बोल दे। ऑब्वियसली बात है ये, ये जो संरचना जो होती है इससे क्या रिलीज होती है, साउंड निकलती है। क्या निकलती है, साउंड निकलती है, ठीक है। अब दो वर्ड है यहां पर, क्या, एक होता है साउंड और एक होता है स्पीच। क्या, एक होता है ध्वनि और एक होता है स्वर। एक ध्वनि है और एक स्वर है, दोनों में क्या फर्क है, साउंड में और स्पीच में क्या डिफरेंस होता है। मैंने बोला ए, ये क्या था सर? साउंड आ रही थी, ए साउंड आ रही है कि हाँ सर ए साउंड आ रही है, साउंड आ रही थी, लेकिन मैंने इसको स्पीच में बदला, ए इधर आ, क्या बोला? ए इधर आ, क्या हुआ सर? साउंड को हमने मॉड्यूलेट करके किसमें बदल दिया सर? स्पीच में बदल दिया। तो साउंड उत्पन्न करने का काम कौन करता है सर? लैरिंग्स करता है। ये जो हमारे लैरिंग्स जो होती है, हमारा जो कंठ जो होता है, ये तो ध्वनि उत्पन्न करता है, लेकिन उस ध्वनि को स्वर में बदलने का काम, उस ध्वनि को, उस ध्वनि को हम स्पीच में जब बदलते हैं, हम उसको किसमें बदलते हैं सर? उस ध्वनि को जब हम बदलते हैं, वर्डिंग्स में जब बदलते हैं, तो वो करने का काम कौन करते हैं? हमारे होठ, हमारी जीभ और हमारे गाल। याद रखना, हमारे होठ, हमारी जीभ और हमारे गाल, ये किसमें कन्वर्ट करते हैं? हमारी साउंड जो होती है उसको किसमें कन्वर्ट करते हैं? स्पीच में। और इन तीनों चीजों को, किसको? हमारी स्पीच को प्रोड्यूस करने का काम, इन तीनों चीजों को रेगुलेट करने का काम कौन करता है सर? इनको रेगुलेट करने का काम कौन करता है? हमारा मस्तिष्क। हमारे मस्तिष्क में एक क्षेत्र होता है जिसका नाम होता है ब्रोका क्षेत्र, याद रखना। और ये ब्रोका क्षेत्र कहां पर पाया जाता है? हमारे ब्रेन का एक पोर्शन होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? सेरिब्रम, हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रमस्तिष्क। तो ये प्रमस्तिष्क जो होता है, इसका कार्य होता है, इस प्रमस्तिष्क के अंदर, सेरिब्रम के अंदर एक एरिया होता है ब्रोका एरिया, जो रेगुलेट करता है साउंड को स्पीच में कन्वर्ट करने के लिए। कैसे? इन तीन चीजों के द्वारा, होठ के द्वारा, जीभ के द्वारा, गाल के द्वारा हम साउंड को किसमें बदलते हैं सर? स्पीच में बदलते हैं। क्या यहां तक की बात आपको समझ में आई है? जो यहां पर स्पैम करेंगे हम उनको वैसे निकाल देंगे विनोद। हाँ जी, यहां तक की बात डन डन आ डन डन। तो साउंड उत्पन्न करने का काम कौन कर रहा था सर? ये जो लैरिंग्स जो था, ये क्या करता है सर? ये साउंड उत्पन्न करता है। लैरिंग्स का काम क्या था सर? साउंड उत्पन्न करना। चलिए सर, पहली बात तो हमको ये समझ में आ गई कि लैरिंग्स जो है वो साउंड उत्पन्न करता है। अब आप बोलेंगे सर कैसे? मैंने कहा रुक जा, अभी बता रहा हूं। दूसरा, ये जो लैरिंग्स जो होता है, ये जो कंठ जो होता है, ये एक उपास्थि में संरचना होती है। उपास्थि में संरचना का मतलब ये किससे बनी होती है सर? उपास्थियों से बनी होती है, कार्टिलेज से आवृत होती है। यानी इस तरीके से ये नलिका है और इस नलिका के ऊपर क्या मिल रही है सर? उपास्थियां पाई जा रही हैं। इसके ऊपर क्या पाई जा रही है? उपास्थियां पाई जाती हैं। कार्टिलेज कितने प्रकार के होते हैं सर? पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन से कार्टिलेज है? हालांकि हमारे कोर्स में नहीं दे रखे इनके नाम, लेकिन अगर तू याद रख सकता है तो जरूर याद रखना। पांच प्रकार के कार्टिलेज तेरे को याद रखने हैं। सबसे पहला है थायराइड कार्टिलेज, ये सबसे बड़ा कार्टिलेज होता है जो कितना होता है? एक होता है। दूसरा जो होता है उसका नाम होता है क्रिकॉइड, ये भी एक होता है। नेक्स्ट बाकी तीन जो है वो पेयर में होते हैं, जोड़ीदार होते हैं। कौन से? एरेटिनॉइड, सेंटोरिनी और क्यूनिफॉर्म। तो टोटल कितने होते हैं सर? ये पांच हमारे क्या होते हैं? कार्टिलेजेस होते हैं, जिसमें से थायराइड कार्टिलेज और क्रिकॉइड कार्टिलेज तो एक एक होते हैं।
बाकी कार्टिलेज ऑफ या arytenoid cartilage, cartilage of Santorini और क्यूनिफॉर्म कार्टिलेज, ये कैसे होते हैं? पेयर में होते हैं। अब इनकी लोकेशन कैसी कैसी होती है वो मैं एक बार आपको दिखा देता हूं इस डायग्राम में। अगर आप ये डायग्राम देखेंगे, अगर आप एमबीबीएस में जाते हैं, फर्स्ट ईयर में जाते हैं, तो ये सारे के सारे व्यूज आपको देखने पड़ते हैं। Anterior view, posterior view, sagittal view, ये सारे व्यूज देखने पड़ते हैं, ठीक है। ये देखिएगा, ये वाला जो आपको कार्टिलेज जो दिखाई दे रहा है, जो सबसे बड़ा कार्टिलेज आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, ये वाला कार्टिलेज जो आपको दिखाई दे रहा है, इस कार्टिलेज को हम क्या बोलते हैं? थायराइड कार्टिलेज बोलते हैं। ये वाला क्यों बोलते हैं थायराइड कार्टिलेज? क्योंकि यहीं पर कौन सी ग्लैंड होती है? हमारी थायराइड ग्लैंड होती है। तो सबसे बड़ा कार्टिलेज जो है वो कौन सा है? हमारा थायराइड कार्टिलेज है। फिर उसके नीचे ये एक दूसरा, ये कौन सा है? क्रिकॉइड है। तो थायराइड दिख रहा है, क्रिकॉइड दिख रहा है। अब सामने से हमें थायराइड दिखाई देता है, क्रिकॉइड दिखाई देता है, बाकी जो तीन जो थे वो पीछे की तरफ से दिखाई देते हैं, यानी पोस्टीरियरली दिखाई देते हैं, जिसमें आपको यहां पर कौन कौन से दिखाई देंगे सर? एक तो क्यूनिफॉर्म दिखाई देगा, पेयर में दिखाई देगा, एक सेंटोरिनी दिखाई देगा और एक आपको सेंटोरिनी दिखाई देगा और एरेटिनॉइड दिखाई देगा। एक एरेटिनॉइड दिखाई देगा और एक और दिखाई देता है, ये एरेटिनॉइड दिखाई देगा और ये हमारा क्यूनिफॉर्म है और ये ये वाले जो है ये हमारे सेंटोरिनी होता है। तो कुल मिलाकर इसको अगर तू देखेगा, ये वाला जस्ट जस्ट सुन लेना इतनी सी बात, ये वाला हमारा एरेटिनॉइड होता है, एरेटिनॉइड के ऊपर होते हैं सेंटोरिनी और यहां पर साइड में जो होता है ये वाला कौन सा होता है? ये हमारे क्यूनिफॉर्म होते हैं। तो कुल मिलाकर हमारे तीन तो जोड़ीदार का कार्टिलेज हो गए, कौन कौन से? एरेटिनॉइड, सेंटोरिनी, क्यूनिफॉर्म। और फ्रंट से जब हम सामने से देखते तो हमको दो दिखाई देते हैं, कौन सा? एक तो ये दिखाई देता है थायराइड और एक दिखाई देता है क्रिकॉइड। अब इनमें से याद करने लायक कौन सा है? इनमें से जो याद करने लायक है वो है हमारा कौन सा? थायराइड कार्टिलेज, जो सबसे बड़ा होता है। अब इसको याद क्यों करना है? क्योंकि जब ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर जब तुम पढ़ते हो तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर में आपको एक चीज पढ़ने को मिलती है और वो होता है द्वितीय लैंगिक लक्षण। तो मेल्स के अंदर, यानी मेल्स के अंदर, नर के अंदर एक द्वितीय लैंगिक लक्षण होता है और वो क्या होता है कि आवाज जो होती है वो भारी होती है, होती है ना, आवाज कैसी होती है? भारी हो जाती है। जैसे एक लड़का 12 से 14 वर्ष का होता है तो उसके अंदर जब टेस्टोस्टेरोन रिलीज होता है, कहां से रिलीज होता है ये भी तुम जानते हो, लेडिग कोशिका से होता है, याद आ रहा है? एक लड़का जैसे ही 12 से 14 वर्ष का होता है, हाइपोथैलेमस से जीएनआरएच निकलता है जो अग्र पीयूष ग्रंथि के पास जाता है, जहां से एलएचएफएसएच निकलता है, एलएच जो है लेडिग कोशिका के पास जाता है जो अंतराली कोशिका कहलाती है, वहां से क्या निकलवाता है सर? टेस्टोस्टेरोन निकलता है। वो टेस्टोस्टेरोन जो होता है वो शुक्र जनन के साथ साथ द्वितीय लैंगिक लक्षण उत्पन्न करता है। उस द्वितीय लैंगिक लक्षण में एक लक्षण ये होता है क्या? आवाज का क्या हो जाना सर? भारी हो जाना। किसका भारी हो जाना सर? आवाज का भारी हो जाना। होता है कि नहीं होता? हाँ सर बिल्कुल होता है। क्या भारी हो जाती है सर? आवाज जो है वो भारी हो जाती है। होती है? हाँ जी सर, आवाज कैसी हो जाती है सर? भारी हो जाती है। अब ये आवाज भारी अगर हो रही है तो क्यों हो रही है?
ये आवाज क्यों भारी हो रही है? क्योंकि ये जो, ये जो थायराइड कार्टिलेज है ये एनलार्ज हो जाता है, ये बड़ा हो जाता है। अब इसको बड़ा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन था सर? ये टेस्टोस्टेरोन। जब ये बड़ा हो जाता है तो आवाज कैसी हो जाती है? भारी हो जाती है। और ये मेल्स का क्या हो जाता है? द्वितीय लैंगिक लक्षण होता है। और इसी थायराइड कार्टिलेज जब ये बड़ा हो जाता है, फूल जाता है, इसी को ही हम क्या बोलते हैं? एडम्स एप्पल बोलते हैं। जो आपने कई लड़कों को देखा होगा यहां पर इस तरीके से दिखाई देता है ना, जिसको हम बोलते हैं अरे तेरा टेंटुआ दबा दूंगा, टेटुआ। तो what is this टेटुआ? This is Adam's apple. ये कौन है? एडम्स एप्पल है। यही थायराइड कार्टिलेज जब फूल जाता है तो इसको हम क्या बोलते हैं सर? एडम्स एप्पल कहते हैं। डन डन आ डन डन, यहां तक की बात समझ में आ गई है। तो देखिए मैंने यहां तक आपको कंठ में क्या क्या चीजें बताई। मैंने बोला कंठ जो है वो क्या है? स्वर पेटिका कहलाता है। क्यों स्वर पेटिका कहलाता है? क्योंकि ये साउंड उत्पन्न करता है। साउंड और स्पीच में क्या डिफरेंस होता है ये मैंने तेरे को बता दिया। दूसरा, इसको मैंने बोला कि एक उपास्थि में संरचना है। कितने प्रकार की उपास्थि मिल रही है सर? पांच प्रकार की उपास्थि मिल रही है। पांच प्रकार की उपास्थियों के नाम मैंने तेरे को बता दिए। थायराइड है, क्रिकॉइड है, एरोटिनॉइड है, सेंटोरिनी है, क्यूनिफॉर्म है। जिसमें सबसे बड़ी जो है वो कौन सी है? थायराइड है। थायराइड कार्टिलेज मेल्स के अंदर क्या हो जाती है? एनलार्ज हो जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? एडम्स एप्पल बोलते हैं। एनलार्जमेंट की वजह से साउंड जो होती है कैसी हो जाती है? भारी हो जाती है। डन, ये द्वितीय लैंगिक लक्षण होता है। अब बात करते हैं सर आपने इसको स्वर पेटिका या ध्वनि पेटिका क्यों बोला? क्या ये स्वर उत्पन्न करती है? हाँ सर, स्वर तो सर हमारा टुन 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 टारा भी करता है, वो जिसको हम गिटार बोलते हैं। आप मुझे बताइए गिटार के अंदर, अरे भाई पगला गया है क्या? है हिल गया है? मम्मी पापा ने, है रे, अरे हिल गया है क्या वो मूर्ख? बीस्ट बेस्ट लाइफ विनोद विनोद विनोद, हिल गया है क्या? है कौन सा जमाल घोटा पी लिया तूने? हैं अलग अलग तू आईडी से यहां पर स्पैम कर रहा है। कर ले मेरे भाई, अब तू कर ही ले भैया, ये कल्ला है, तुम लोग इसको इग्नोर कर देना। ये बावला हो गया ही, बालक है कोई, बावला हो गया बेचारा, किसी की याद में बेचारा पगला गया है। हैं चलो कोई बात नहीं, हो जाते हैं, हाथ से हो जाते हैं, कईयों के साथ होते हैं, हो गए होंगे, इसके साथ भी हो गए होंगे, कोई बात नहीं, रहने दो। चल आगे बढ़ते हैं। तो बेटा हमने यहां पर बात करी कि हम इसको स्वर पेटिका क्यों बोल रहे हैं, हम इसको ध्वनि पेटिका क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये ध्वनि उत्पन्न कर रहा है। कैसे ध्वनि उत्पन्न करता है? आपने देखा होगा गिटार होता है। हाँ सर गिटार होता है। उस गिटार के अंदर इस तरीके से, इस तरीके से यहां पर कुछ वायर्स होती है। हाँ सर बिल्कुल इस तरीके से धागे, धागे से वायर्स होती है। हाँ सर तारे होती हैं। उन तारों को छुओ तो क्या निकलती है सर? ध्वनि निकलती है। हाँ सर उनको टन करो तो क्या निकलती है? साउंड निकलती है। हाँ बस उसी तरीके से यहां पर हमारे कंठ में भी क्या मिल रही है? तार मिल रही है।
क्या मिल रही है सर? तार मिल रही है। उन तारों को हम क्या बोल रहे हैं? उनको हम बोलते हैं वोकल कॉर्ड्स बोलते हैं। उनको हम क्या बोलते हैं? वोकल कॉर्ड्स कहते हैं। उनको हम क्या नाम देते हैं सर? वोकल कॉर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वोकल कॉर्ड बोलते हैं। अब ये जो वोकल कॉर्ड जो होती है हमारी दो होती है, एक होती है फॉल्स वोकल कॉर्ड और एक होती है ट्रू वोकल कॉर्ड। ये ट्रू वोकल कॉर्ड है, ये जो ये जो आपको दिखाई दे रही है ये है ट्रू वोकल कॉर्ड, और ये जो साइड में जो लगी हुई है ये है हमारी फॉल्स वोकल कॉर्ड। दिखने में कैसी होती है मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर ये है हमारी, ये है हमारी ट्रू वोकल कॉर्ड, और इसके साइड में जो है यहां पर ये जो है ये है फॉल्स वोकल कॉर्ड, लिखा भी हुआ है ट्रू वोकल कॉर्ड जो आपको यहां पर दिखाई दे रही है ये वाली, और इसके साइड में जो है जो गुलाबी रंग की होती है, देखो ये येलो कार्टिलेजिनस फाइबर से बनी होती है, ये येलो फाइबर से बनी होती है, और ये पिंकिश कलर की होती है, पिंक कलर की होती है, ठीक है। ये होती है फॉल्स वोकल कॉर्ड। वास्तविक दिखने में कैसी होती है? कुछ इस तरीके की होती है। ये डायग्राम जो लिया गया है जिसमें आप यहां पर देखोगे ये हमारी ट्रू वोकल कॉर्ड है, ये वाली, ये वाली जो है ये, ये ट्रू वोकल कॉर्ड होती है, और ये जो साइड में पिंक कलर की जो है यहां पर ये जो है ये क्या है हमारी एफ वी एफ है। एफ वी एफ का मतलब फॉल्स वोकल कॉर्ड है, ये ट्रू वोकल कॉर्ड्स होती हैं। कॉर्ड्स का मतलब है इस तरीके से तान होती हैं, तार टाइप की हैं। जब इनसे वायु टकराएगी तो कंपन होएगा, उस कंपन से क्या पैदा होएगी सर? ध्वनि पैदा होएगी। डन। अब बात आ रही है सर ये ट्रू वोकल कॉर्ड और फॉल्स वोकल कॉर्ड में डिफरेंस क्या होता है? ये ट्रू वोकल कॉर्ड और फॉल्स वोकल कॉर्ड क्यों बोला? ट्रू वोकल कॉर्ड इसलिए बोला क्योंकि वास्तव में जो ध्वनि जो उत्पन्न होती है वो किससे होती है? ट्रू वोकल कॉर्ड से ध्वनि उत्पन्न होती है। तो सर ये फॉल्स वोकल कॉर्ड का कार्य क्या होता है? ये फॉल्स वोकल कॉर्ड क्या करती है? तो फॉल्स वोकल कॉर्ड जो होती है वो ट्रू वोकल कॉर्ड को क्या प्रदान करती है सर? नमी प्रदान करती है, आर्द्रता प्रदान करती है, प्रोटेक्शन का काम करती है। तो फॉल्स वोकल कॉर्ड का काम क्या होता है? प्रोटेक्ट करना, नमी देना, सूखने से बचाना। किसको? ट्रू वोकल कॉर्ड को। ट्रू वोकल कॉर्ड से जब वायु बाहर निकलती है तो कंपन पैदा होता है, जिससे क्या पैदा होती है? ध्वनि पैदा होती है। यह था हमारा पूरा का पूरा कंठ। यहां तक की बात बताइए, इस कंठ में जो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं वो चीज समझ में आ गई। कॉर्ड को हम क्या बोलते हैं? वाक तंतु बोलते हैं। दो प्रकार के वाक तंतु हैं, एक है मिथ्या वाक तंतु यानी फॉल्स वोकल कॉर्ड, और एक है वास्तविक वाक तंतु जिसको हम क्या बोलते हैं? True vocal cord. False vocal cord जो होती है वो ट्रू वोकल कॉर्ड को क्या प्रदान करती है सर? नम बनाए रखती है, नमी प्रदान करती है, ताकि वो क्या हो सके सर? सूखने से बच सके। जबकि ट्रू वोकल कॉर्ड जो होती है वो ध्वनि उत्पादन में यानी फोनेशन में हेल्प करती है। फोनेशन का मतलब ध्वनि उत्पादन में हेल्प करती है। बताइए जनाब, यहां तक की बात कंठ पूरा का पूरा समझ में आ चुका है, क्लियर है? अवनी गुप्ता, हाँ जी, यहां तक की बात कोई कंफ्यूजन यहां तक? जल्दी से बस सुनते जाइए और चीजों को रिवाइज करते जाइए बस, और कुछ नहीं।
हम्म, चलें आगे, चलिए जी। अरे तो भाई जसनप्रीत बंद कर दे भाई, तू तेरे बहुत जल्दी हो रही है, बहुत दिक्कत है भाई साहब, कसम से जिंदगी में इतनी दिक्कतें हो रही है तेरे। चलिए जनाब, ये हमने क्या पढ़ लिया, कंठ पढ़ लिया। अब इसके बाद में किसकी बारी है सर? यहां पर श्वास नली की बारी है, ट्रैकिया की बात करने वाले हैं। आते ट्रैकिया जो होती है, इससे क्वेश्चन क्या NEET में बन सकते हैं। सबसे पहले इसकी लंबाई और इसकी चौड़ाई याद रखनी है, 12 सेंटीमीटर लंबी, 2.5 सेंटीमीटर इसका व्यास, ये सीधा सीधा याद रखना है, इसका व्यास और इसकी लंबाई, ठीक है जनाब। अब ये जो हमारी जो श्वास नली जो होती है, ये ट्रैकिया जो होती है, ये कहां पर जाकर दो भागों में बंटती है। तो अगर मैं यहां पर इस डायग्राम की बात करूं, यहां पर जो चीजें मैंने लिखी हुई है पहले उनकी बात कर लेते हैं। श्वास नली ट्रैकिया की बात करें तो 12 से 15 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है, 2.5 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई है, पहला बिंदु याद रखना है। नेक्स्ट, ये हमारी श्वास नली जा रही थी, जा रही थी, जा रही थी और जाते जाते ये दो भागों में बट गई है। हाँ सर, दो भागों में बट गई है। अब ये जो दो भाग जो है इनको हम क्या बोलते हैं, श्वसनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं सर? श्वसनी बोलते हैं, ब्रोंकाई बोलते हैं, ठीक है साहब। ये श्वास नली कहां पर जाकर बटती है, तो इधर देखिएगा, ये हमारे पीछे रीढ़ की हड्डी है, ध्यान से देखना, ये हमारी कौन है, पीछे रीढ़ की हड्डी है, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेरुदंड बोलते हैं। हमारी जो मेरुदंड जो होती है उसके पांच भाग होते हैं। सबसे पहला भाग होता है सर्विकल, जिसको हम क्या बोलते हैं, ग्रीवा बोलते हैं। नेक्स्ट दूसरा जो भाग होता है थोरेसिक, जो हमारे थोरेक्स में मिलती है, यानी हमारे वक्षीय भाग में मिलती है पीछे की तरफ। नेक्स्ट उसके बाद होता है लंबर, जिसको हम कटी बोल देते हैं, और फिर उसके बाद है सैक्रल, और फिर उसके बाद क्या होती है, कॉकेक्स होती है। तो इस तरीके से ये हमारी रीढ़ की हड्डी होती है। अब ये जो थोरेसिक पोर्शन जो होता है, जिसमें हमारी रीढ़ की हड्डी टोटल कितनी होती है, 12 होती है। यहां पर 12 होती है, यहां 7 होती है, 5 होती है, यहां 5 होती है जो बाद में फ्यूज्ड होकर एक बना लेती है, यहां 4 होती है जो फ्यूज्ड होकर एक बना लेती है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जो चीज इंपॉर्टेंट है उस पर फोकस कर। यहां पर जो रीढ़ की हड्डी होएगी उसका नाम क्या होएगा sir, T one. T one क्यों बोला, थोरेसिक वन, जो पीछे थोरेसिक वन होएगी। ऐसे थोरेसिक टू, ऐसे करते करते जो थोरेसिक फिफ्थ जो हमारी रीढ़ की हड्डी होएगी पीछे, जिसको हम क्या बोलेंगे, पांचवी वक्षीय कशेरुक। हिंदी में क्या बोलेंगे, फिफ्थ, हिंदी में क्या बोलेंगे, पांचवी वक्षीय कशेरुक बोलेंगे, और इंग्लिश में क्या बोलेंगे, फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्री बोलेंगे। उसके सामने जस्ट उसके यहां पर अगर मान लो पांचवी है, उसके सामने की तरफ हमारी जो श्वास नली जा रही थी वो दो भागों में बट जाती है। ये चीज, ये क्वेश्चन पूछा गया तो ये सीधा सीधा याद रखना, और ये क्वेश्चन मैंने आपको करा भी दिया है, ठीक है। सो भाई मेरे, इतनी सी बात तेरे को समझ में आ गई कि ये श्वास नली जो थी ये हमारी कशेरुक दंड यानी मेरुदंड की कौन सी हड्डी के सामने दो भागों में बट जाती है, तो पांचवी थोरेसिक वक्षीय कशेरुक के सामने क्या कर हो जाती है, दो भागों में बट जाती है। चलिए जी नेक्स्ट आगे। अब ये जो हमारी जो श्वास नली जो होती है, जो हमारी ट्रैकिया जो होती है, इसके ऊपर 15 से 20 याद रखना, 15 टू 20 क्या पाई जाती है, कार्टिलेज पाई जाती है, उपास्थियां पाई जाती हैं। और ये उपास्थियां कैसी होती है, सी आकार की होती है। अब सी आकार की मतलब कि अगर ये श्वास नली है तो इस श्वास नली के ऊपर इस तरीके से, ऐसे इस तरीके से, ये सी आकार की, इस तरीके से, आगे से तो पूरी है लेकिन पीछे से कैसी होती है सर, अधूरी है। आगे से तो कैसी है सर, ये आगे से तो पूरी है, पूरी है, लेकिन पीछे से कैसी है सर, ये अधूरी होती है, यानी पृष्ठ भाग पर कैसी होती है, अधूरी होती है। ये इस तरीके से यूं है, यूं ठीक है, तो पृष्ठ पीछे की तरफ से कैसी होती है, इनकम्प्लीट होती है, और आगे से कैसी होती है, कंप्लीट होती है। सी आकार की इस तरीके से रिंग शेप की होती है। कैसी होती है ये? रिंग शेप की होती है, ये याद रखिएगा। कितनी होती है? 15 से 20 क्या होती है, उपास्थियां पाई जाती है, जो क्या करती हैं सर, इस श्वास, इस श्वास नलिका को, इस ट्रैकिया को सिकुड़ने से क्या करती हैं, बचाती है। भूल मत जाइएगा, ये जो हमारी ट्रैकिया जो होती है इसको सिकुड़ने से बचाने का काम कौन करती है, ये हमारी उपास्थियां करती है। नेक्स्ट जनाब आगे बढ़ते हैं। अब ये जो हमने, हमने यहां पर बात करी कि ये जो हमारी ट्रैकिया जो होती है जो दो भागों में बट गई है, इन दोनों को हमने क्या बोला था सर, ब्रोंकाई बोला था, श्वसनी बोला था। हाँ जी, अब इधर देखिएगा, ये हमारी श्वास नली आपको दिखाई दे रही है। हाँ सर, ये श्वास नली, ये श्वास नली दो भागों में बट गई है गुरु। हाँ जी जनाब, दो भागों में बट गई है, इस तरीके से दो भागों में बट गई है। हाँ जी, ये दो भागों में बट गई है। ये जो दोनों भागों में दो नलियों में बटी है, इनको हम क्या बोलते हैं, प्राथमिक श्वसनी, प्राइमरी ब्रोंकाई या प्राइमरी ब्रोंकस बोल देते हैं। नेक्स्ट, प्राथमिक श्वसनी फिर से बट जाती है, उनको हम क्या बोलते हैं सर, द्वितीय श्वसनी यानी सेकेंडरी ब्रोंकाई। द्वितीय श्वसनी फिर से विभाजित हो जाती है, उनको हम क्या बोलते हैं, तृतीय श्वसनी बोलते हैं। तो primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi. फिर तृतीय श्वसनी फिर से बट जाती है, उनको हम क्या बोलते हैं, प्राथमिक श्वसनी का। फिर प्राथमिक श्वसनी का फिर से बट जाती है द्वितीय श्वसनी का। फिर द्वितीय श्वसनी का और बटती है तृतीय श्वसनी का। तृतीय श्वसनी का और बट के लास्ट में बनती है क्या, अंतस्थ श्वसनी का। प्राथमिक श्वसनिका से लेकर अंतस्थ श्वसनिका, ये सारी की सारी क्या, प्राइमरी ब्रोंकियोल से लेकर आपका टर्मिनल ब्रोंकियोल तक की जो स्ट्रक्चर जो होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, टोटल पल्मोनरी ब्रोंकियोल बोलते हैं, कुल फुफ्फुसीय श्वसनिकाएं बोलते हैं। अगर तेरा ध्यान यहां पर पढ़ाई में है दोस्त तो तेरे को चीज समझ में आएगी, नहीं तो तू यहां पर क्लास में सिर्फ और सिर्फ बातें करने आएगा और कुछ नहीं है। है ना इशिका तिवारी, है ना, है भाई लालसा माफिया सर लाइव है क्या क्लास? और, और कुछ, और किसी को बातें करनी है कर लो। सर प्लीज जेनेटिक्स का one shot नहीं करा रहे, तुमको ये नहीं दिख रहा यहां पर जब करा रहे तो प्लीज इसको सुन ले ध्यान से, पढ़ ले बेटा, नहीं पढ़ना तो क्लास बंद कर दे भाई, सीधी सी बात है। स्पैम करके किसका, किसको दुख देगा, अपने आप को दुख दे रहा है, सोच नहीं रहा अपने फ्यूचर के बारे में। तो भैया यहां पर कुल मिलाकर ये जो ट्रैकिया जो थी ये दो भागों में बट गई, प्राइमरी, प्राइमरी ब्रोंकाई प्राथमिक श्वसनी, फिर द्वितीय श्वसनी, फिर तृतीय श्वसनी। फिर श्वसनी के बाद क्या आती है, श्वसनिका आती है। तो प्राथमिक श्वसनिका, द्वितीय श्वसनिका, तृतीय श्वसनिका और अंतस्थ श्वसनिका, ये सारी मिलकर क्या कहलाती है हमारी कुल फुफ्फुसीय श्वसनिका। तो आपकी एनसीईआरटी में भी ना इस तरीके से दिया हुआ है क्या, प्राथमिक श्वसनी, द्वितीय श्वसनी, तृतीय श्वसनी, और तृतीय श्वसनी के बाद लिखा हुआ है क्या, फुफ्फुसीय श्वसनिकाएं।
अब फुफ्फुसीय श्वसनिकाओं के अंतर्गत क्या आ गया सर? प्राथमिक श्वसनिका, द्वितीय श्वसनिका, तृतीय श्वसनिका और अंतस्थ श्वसनिका। सो कुल मिलाकर मेरे भाई यहां से लेकर यहां तक का पूरा पोर्शन, कहां से कहां तक ध्यान से देखना, इस प्राथमिक, कहां से, इस प्राथमिक श्वसनी से द्वितीय श्वसनी, तृतीय श्वसनी, प्राथमिक श्वसनिका, द्वितीय श्वसनिका, तृतीय श्वसनिका और अंतस्थ श्वसनिका, यहां तक का ये पूरा मार्ग जो आपको यहां से यहां तक का दिखाई दे रहा है, कहां से, यहां से ये पूरा का पूरा यहां तक का जो मार्ग आपको दिखाई देता है, इसको हम बोलते हैं श्वसनी वृक्ष बोलते हैं, ब्रोंकियल ट्री बोलते हैं, शॉर्ट में बीटी बोलते हैं, ब्रोंकियल ट्री, श्वसनी वृक्ष या चालन भाग बोल देते हैं। कौन सा भाग है मेरे भाई? इसी को हम क्या बोलते हैं? चालन भाग बोलते हैं, याद रखना। कंडक्टिंग जोन कहलाता है, इसी को हम क्या बोलते हैं? कंडक्टिंग जोन बोलते हैं, चालन भाग कहलाता है। डन। अब इसके बाद सर ये जो लास्ट में हमारी जो, ये जो लास्ट में जो हमारी यहां पर हमने एंड किया था, कहां पर एंड किया था सर? यहां पर एंड किया था, कहां? अंतस्थ श्वसनिका। अब अंतस्थ श्वसनिका के बाद क्या आएगा? इधर देख इस डायग्राम में, ये हमारी अंतस्थ श्वसनिका मैंने रेड कलर से दिखाई तेरे को, होती नहीं है रेड कलर की, जस्ट समझाने के लिए। ये हमारी अंतस्थ श्वसनिका मैंने यहां पर दिखा दी। अब अंतस्थ श्वसनिका के बाद क्या क्या आता है? अंतस्थ श्वसनिका के बाद अगली नलिका जो आती है उसका नाम है श्वसन श्वसनिका, याद रखना क्या नाम है? श्वसन श्वसनिका। श्वसन श्वसनिका की आगे विभाजन क्या कहलाता है? कुपिकीय नलिका। ये हमारी श्वसन श्वसनिका फिर ये छोटी हो जाती है जिसको हम क्या बोलते हैं? कुपिकीय नलिका। कुपिकीय नलिका फिर विभाजित हो जाती है जिसको हम एट्रिया कहते हैं, और ये एट्रिया एक, एक, एक कोश में खुलता है जिसको हम कुपिकीय कोश बोलते हैं। उन कुपिकीय कोश के अंदर छोटी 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 क्या होती हैं? कुपिकाएं होती हैं। शार समझ में नहीं आया, फोकस यहां पर होएगा तो सारी चीजें समझ में आएंगी। वापस से सुन ले, ध्यान से सुन। यहां तक की बात तेरे को समझ में आ गई थी। ये कौन थी सर? अंतस्थ श्वसनिका। अंतस्थ श्वसनिका के बाद अगली जो नलिका है उसका नाम है श्वसन श्वसनिका। श्वसन श्वसनिका और छोटी हो जाती है, विभाजित नहीं, सॉरी मैंने विभाजित बोल दिया, क्या हो जाती है? छोटी हो जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? कुपिकीय नलिका। कुपिकीय नलिका छोटी, कुपिकीय नलिका विभाजित होकर क्या बनाती है? एट्रिया बनाती है। ये एट्रिया किसमें खुलता है सर? इस तरीके से कोश में खुलता है, इस तरीके से एक सैक में खुलता है। इस कोश को हम क्या बोलते हैं? एल्वियोलर सैक बोलते हैं। और इस कोश के अंदर छोटी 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 क्या मिल रही है सर? कुपिकाएं मिल रही हैं, एल्वियोलाइज मिलती हैं। ये यहां से लेकर यहां तक का पोर्शन, कहां से कहां तक सर? ये श्वसन श्वसनिका से लेकर कुपिका तक का पूरा का पूरा भाग, यहां से लेकर ये पूरा का पूरा पथ जो होता है इसको हम बोलते हैं श्वसन वृक्ष बोलते हैं, रेस्पिरेटरी ट्री बोलते हैं, विनिमय भाग बोलते हैं, जहां से क्या होने वाला है सर, एक्सचेंज होने वाला है। तो कुल मिलाकर तेरे पास दो प्रकार के वृक्ष थे, एक तेरे पास ब्रोंकियल ट्री था और एक तेरे पास रेस्पिरेटरी ट्री था। एक तेरे पास श्वसनी वृक्ष था और एक तेरे पास श्वसन वृक्ष था। वृक्ष इसलिए बोला क्योंकि ब्रांचिंग हो रही है, यहां पर भी ब्रांचिंग हो रही थी, यहां पर भी ब्रांचिंग हो रही है। लेकिन इस भाग को हमने चालन भाग बोला, क्यों बोला? क्योंकि यहां से चलते हुए वायु आ रही है। इस भाग को हमने विनिमय भाग बोला, क्यों बोला? क्योंकि इस भाग में क्या होने वाला है, एक्सचेंज होने वाला है, गैसों का आदान प्रदान होने वाला है। अब बात जो थी वो इतनी सी, यहां से लेकर प्राथमिक श्वसनी से लेकर ये कुपिका तक का पूरा का पूरा पोर्शन किसके अंदर है सर? एक श्वसन अंग के अंदर है, और उस श्वसन अंग को हम क्या बोलते हैं? फेफड़े बोलते हैं। यह था हमारा पूरा का पूरा चालन भाग, या हम बोलेंगे ये था हमारा सॉरी श्वसन पथ था, इसको हमने क्या बोला था? रेस्पिरेटरी पाथवे बोला था। I hope यहां तक की बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इसके बाद हम क्या पढ़ने वाले हैं सर? फेफड़े की बात करने वाले हैं। हाँ जी, किसकी बात करने वाले हैं सर? फेफड़े की बात करने वाले हैं सर। डन, यहां तक की बात समझ में आ गई। आपको पता है हम पढ़ क्या रहे हैं? हमारे चैप्टर का नाम है श्वसन और गैसों का विनिमय, जिसमें हम लोगों ने अभी तक किस चीज की बात करी है सर? हम लोग यहां पर बात कर रहे थे कि मानव श्वसन तंत्र जो होता है, उस मानव श्वसन तंत्र के अंतर्गत हम दो चीजें पढ़ते हैं, श्वसन पथ पढ़ते हैं। श्वसन पथ के अंतर्गत ये चार चीजें थी, ये चारों चीजें हमने पढ़ी। हमने नासा मार्ग पढ़ा, हमने कंठ पढ़ा, हमने श्वास नली पढ़ी, हमने चालन भाग देखा, हमने विनिमय भाग देखा। ये सारे पोर्शन हम लोगों ने देख लिए हैं। अब हम किसकी बात करने वाले हैं सर? अब इसके बाद हम बात करने वाले हैं श्वसन अंग की, यानी फेफड़ों की, हमारे फुफ्फुस की बात करने वाले हैं। फेफड़ों को हम क्या बोल देते हैं सर? फुफ्फुस बोल देते हैं। हम किसकी बात करने वाले हैं गुरु? फेफड़ों की बात करने वाले हैं। इस डायग्राम को मैंने यहां पर जूम करके नहीं दिखाया है, आप जब पीडीएफ आपको मिलेगी उस पीडीएफ में आप इसको जूम करके देख लीजिएगा। Primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi, primary bronchiole, secondary bronchiole, tertiary bronchiole, total pulmonary bronchiole, terminal bronchiole, respiratory bronchiole, फिर एल्वियोलर सैक, सॉरी एल्वियो, फिर उसके बाद में रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल के बाद में क्या आ जाएगा? एट्रिया आ जाएगा। एट्रिया के बाद में एल्वियोलर सैक, एल्वियोलर सैक के अंदर एल्वियोलाइज आ जाएंगे। ये सारा का सारा डायग्राम्स आपको यहां पर दिख जाएगा। अब हम किसकी बात करने वाले हैं सर? फेफड़ों की बात यहां पर कर, पढ़ने वाले हैं। हम्म, चले स्टार्ट करें। हम्म, सर फाफड़ा पढ़ेंगे अब? हाँ बेटा फाफड़ा पढ़ेंगे अब हम। यहां पर किसकी बात करने वाले हैं? फाफड़ा की बात करने वाले हैं, फेफड़ों की बात करने वाले हैं। ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है। इस एनसीईआरटी के डायग्राम के अंदर ये सारी की सारी मार्किंग जो यहां पर दे रखी है, सारी की सारी मार्किंग आपने याद रखनी है। अपूर्ण उपास्थि में वलय, श्वसनी, पसलियां, फेफड़े, श्वास नली, कंठ, कंठ छद, फुफ्फुस आवरण, कुपिका, फुफ्फुस द्रव्य, श्वसनी, डायफ्राम, ये सारा का सारे टर्म्स जो यहां पर दे रखी है सारी की सारी आपने देखनी है अपने एनसीईआरटी के डायग्राम में। आइए फेफड़ों की बात करते हैं। तो फेफड़े के बारे में जो भी चीजें यहां पर लिखी हुई हैं पहले मैं उनको समझा देता हूं, फिर उसके बाद में यहां पर हम चीजें देखते हैं। देखिएगा, सबसे पहले जब हम फेफड़े की बात करते हैं तो हमारे फेफड़े कितने होते हैं? सर बहुत तगड़ी बात पूछ ली, फेफड़े कितने होते हैं? दो होते हैं, एक राइट होता है, एक लेफ्ट होता है। एक पेयर होते हैं हमारे अंदर, एक जोड़ीदार क्या होते हैं हमारे फुफ्फुस होते हैं, फेफड़े होते हैं। ठीक है जनाब। अब ये जो फेफड़े जो होते हैं इनमें से फेफड़ा, ये वाला फेफड़ा जो होता है, दायां फेफड़ा जो होता है और बायां फेफड़ा जो होता है, इनमें से कंपैरेटिवली ये थोड़ा सा बड़ा होता है, ये थोड़ा सा छोटा हो जाता है। क्यों छोटा हो जाता है? क्योंकि यहां पर एक जगह होती है जिसका नाम होता है कार्डियक नॉच। उसको हम क्या बोलते हैं सर? कार्डियक नॉच बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? इस जगह को कार्डियक नॉच बोलते हैं। क्यों कार्डियक नॉच बोलते हैं? क्योंकि यहां पर कौन फिट होता है सर? हमारा हृदय फिट हो, फिट होता है, हमारा दिल यहां पर लगा होता है। तो हमारा दिल यहां पर इस जगह पर होता है, इस वजह से हमारा बायां फेफड़ा जो होता है कंपैरेटिवली हमारे दाएं फेफड़े से थोड़ा सा कम वजन का होता है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। हमारा जो दायां फेफड़ा जो होता है ये तीन पालियों में बटा होता है, ये पहली, ये दूसरी और ये तीसरी। और बायां वाला जो होता है ये हमारी दो पालियों में बटा होता है, पहला और दूसरा। ये अगर याद रख सकता है तो याद रखना। हमारा लेफ्ट, हमारा लेफ्ट लंग जो होता है ये दो पालियों में बटा होता है, राइट लंग जो होता है ये हमारा तीन भागों में बटा होता है। चलिए जनाब, ये हमारे फेफड़े जो होते हैं ये किसके ऊपर टिके हुए हैं सर? ये हमारे फेफड़े एक मांसपेशी संरचना के ऊपर टिके होते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं? डायाफ्राम बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? मध्यपट बोलते हैं, याद रखना। ये जो डायाफ्राम जो होता है ये एक मस्कुलर स्ट्रक्चर होती है। आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूंगा जल्दी से, जो चैट बॉक्स में यहां पर स्पैम कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है आपसे, हमारे फेफड़ों के अंदर मांसपेशियां पाई जाती हैं क्या? हमारे फेफड़ों के अंदर मांसपेशियां पाई जाती है? हमारे फेफड़े जो होते हैं क्या उनके अंदर सिकुड़ने की और फैलने की क्षमता होती है? हमारे फेफड़ों के अंदर मांसपेशियां पाई जाती हैं क्या? हाँ, प्लीज कोई बता दो, लाइव क्लास है क्या? कौन है? सोफिया नाज। तुम क्लास में भी नहीं पढ़ती थी, तुम यहां पर भी नहीं पढ़ती हो, तुम अगले साल पढ़ोगी। हाँ जी, नहीं सोफिया नाज, ये लाइव क्लास नहीं है बेटा। क्या हमारे फेफड़ों में मांसपेशियां होती हैं? क्या हमारे फेफड़ों के अंदर अगर मांसपेशियां होती तो हमारे फेफड़ों के अंदर क्षमता होती क्या सिकुड़ने की, फैलने की, है ना? बोल सकते ना? तो हमारे फेफड़े सिकुड़ते फैलते नहीं है सर, सिकुड़ते फैलते तो फिर मांसपेशियां होंगी। सोचो क्या उसके अंदर <laughs> मांसपेशियां होंगी? तो याद रखना हमारे लंग्स के अंदर मसल्स नहीं होती। अगर होती, अगर होती तो हमारे फेफड़े खुद सिकुड़ सकते थे, खुद फैल सकते थे। याद रखना, जैसे हमारा आमाशय, हमारा स्टमक सिकुड़ फैल सकता है, हमारी आंतें सिकुड़ फैल सकती है। क्यों? क्योंकि उनकी दीवारों में क्या मिलती है? मस्कुलरिस एक लेयर होती है, पेशी स्तर होती है जिसमें पेशियां पाई जाती है जो उसके अंदर पेरिस्टाल्टिक गति कराती हैं, क्रमानुकुंचन करा देती हैं। हमारे फेफड़ों के अंदर पेशी नहीं है जिसकी वजह से वो खुद फैल, खुद सिकुड़ और फैल नहीं सकते हैं। हां, हमारे फेफड़े फैल सकते, सिकुड़ सकते हैं, ये क्षमता उनके अंदर होती है जो मांसपेशियों के कारण नहीं होती है। हमारे फेफड़े स्पंजी होते हैं। कैसे होते हैं याद रखना, हमारे फेफड़े स्पंजी होते हैं, फैल सकते हैं, सिकुड़ सकते हैं, मांसपेशियों के कारण नहीं, किसके कारण? सर एक चैम्बर के कारण, एक जाल के कारण। और वो जो जाल जो होता है उसको हम बोलते हैं वक्षीय जाल, जिसको हम थोरेसिक केज बोलते हैं, जिसके अंदर हमारे फेफड़े फिट होते हैं। यानी अगर ये एक गुब्बारा है, इस गुब्बारे को अंदर मैंने इस बॉक्स के अंदर बंद कर दिया, अब अगर मैं ये बॉक्स बढ़ा दूंगा तो ये मेरा गुब्बारा जो है ये फैल सकता है। अगर ये चैम्बर, अगर ये बॉक्स सिकुड़ जाएगा तो हमारा गुब्बारा सिकुड़ सकता है। बिल्कुल उसी तरीके से हमारे फेफड़े जो होते हैं एक जाल के अंदर होते हैं। हमारे फेफड़े सॉलिड होते हैं और स्पंजी होते हैं, स्पंज के जैसे फैल सकते हैं, सिकुड़ सकते हैं, याद रखना, लेकिन इनमें मसल्स नहीं होती है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। हमारे फेफड़े जो होते हैं ये दो आवरण से घिरे रहते हैं, दोहरा आवरण होता है। जो बाहर वाला आवरण होता है उसका नाम होता है पेराइटल प्लूरा, अंदर वाला जो आवरण होता है उसका नाम होता है विसरल प्लूरा। इंग्लिश में बोलते हैं पेराइटल प्लूरा, हिंदी में और हिंद, इंग्लिश में बोलते हैं पेराइटल प्लूरा और विसरल प्लूरा, हिंदी में बोलते हैं बाह्य फुफ्फुस आवरण और अंतः फुफ्फुस आवरण। ये जो दोनों आवरण होते हैं, इन दोनों को मिलाकर क्या बोला जाता है सर? प्लूरा कहा जाता है। इनके बीच में एक खाली जगह होती है जिसको हम प्लूरल कैविटी बोलते हैं, जिसके अंदर एक तरल होता है। अब ये मत बोलना एनसीईआरटी में नहीं है, एनसीईआरटी में दे रखा है। इन दोनों के बीच में खाली जगह में, इन दोनों के बीच में जो खाली जगह, यहां पर एक द्रव्य भरा होता है जिसको हम फुफ्फुस आवरण द्रव्य बोलते हैं, प्लूरल फ्लूइड बोलते हैं। ये एनसीईआरटी में दे रखा है। अब ये क्या काम करता है? आपको कोई झटका लगा, ढक ढक ढक, सीने में किसी ने मुक्का मारा, तो आपके फेफड़े बहुत ही ज्यादा कहते होते, कैसे होते हैं? वोलेटाइल होते हैं। कैसे हो सकते हैं? उनको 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 बाहरी आघात जो है वो उनके ऊपर लग सकता है, मतलब उनको नुकसान पहुंच सकता है। तो उस बाहरी आघात को एक शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करते हैं। बाहरी आघात जो लग रहा है उससे प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है? ये फ्लूइड करता है। तो ये फ्लूइड जो होता है बेटा जी, याद रखना, भूल मत जाना, हमारे फेफड़ों के जो अंदरूनी भाग जो होते हैं, फेफड़ों के अंदर जो कुपिकाएं जो मिल रही हैं, उनको प्रोटेक्ट करने का काम कर रहा है। एक तो ये काम कर रहा है। दूसरा, दूसरा क्या कार्य कर रहा है? सॉरी, ये क्या कर रहा है सर? ये हमें, आ, ये फ्लूइड क्या काम कर रहा है सर? शॉक एब्जॉर्बर का काम कर रहा है। नेक्स्ट, अब ये जो, ये जो प्लूरल, ये जो झिल्लियां जो थी, ये जो प्लूरल मेम्ब्रेन्स जो मिल रही हैं, प्लूरा जो मिल रहा है, इनमें कई बार क्या होता है, बैक्टीरियल इंफेक्शन हो जाता है, जैसे स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी से हो गया या फ्लू हो जाता है। क्या हो जाता है? फ्लू हो जाता है, जो एक वायरल इंफेक्शन है। उस इंफेक्शन से क्या होता है, ये जो प्लूरल फ्लूइड है इसकी मात्रा बढ़ने लग जाती है। प्लूरल फ्लूइड की मात्रा जब बढ़ने लग जाती है, तो प्लूरल फ्लूइड जब बढ़ने लग जाता है तो इस रोग को बोला जाता है प्लूरेसी। ये रोग क्या कहलाता है? प्लूरेसी कहलाता है, जिसमें क्या होता है कि भैया ये अंदर की तरफ दबाव पड़ता है। अंदर की तरफ जब दबाव पड़ता है तो कुपिकाएं जो होती हैं उनसे गैसों का आदान प्रदान प्रॉपरली नहीं हो पाता, जिसकी वजह से सांस लेने में कठिनाई होती है।
सांस लेने में जब कठिनाई होती है तो उस परिस्थिति को हम बोलते हैं डिस्पनोइया। तो याद रखना, अगर आपसे कोई पूछे डिस्पनोइया क्या होता है, तो डिस्पनोइया वो परिस्थिति होती है, वो लक्षण होता है, वो करेक्टर होता है जिसमें सांस लेने में कठिनाई होती है। अब ये डिस्पनोइया या तो ब्रोंकाइटिस में भी हो सकता है, ये डिस्पनोइया वातस्फीति में भी हो सकता है, ये डिस्पनोइया दमा में यानी अस्थमा में भी हो सकता है, ये डिस्पनोइया इस डिजीज में भी हो सकता है। इस डिजीज का नाम है प्लूरेसी। तो प्लूरेसी एक डिजीज है और डिस्पनोइया इसका एक लक्षण है। डिस्पनोइया एक करेक्टरिस्टिक फीचर है। जैसे आपने सुना होगा कि एक बीमारी है, उसके लक्षण क्या होते हैं, तो ये हमारी एक बीमारी है जिसमें प्लूरल तरल जो था उसकी मात्रा बढ़ जाती है, जिसका लक्षण क्या होता है, सांस लेने में तकलीफ। सांस लेने में जब तकलीफ होती है तो इस परिस्थिति को हम क्या बोलते हैं, डिस्पनोइया बोलते हैं। तो फेफड़ों में हमें इतना ही याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं बेटा, ये हमारे फेफड़े एक जाल के अंदर थे, मैंने आपको बताया। इस जाल को हमने क्या बोला, वक्षीय पिंजरा बोला है। अब ये वक्षीय पिंजरा किससे बना होता है, ये जाल किससे बना होता है, तो भैया ये जो जाल जो होता है ये इससे बना होता है। किससे बना होता है? आगे की तरफ होती है कौन मेरे भाई, उरोस्थि। ये आगे की तरफ कौन मिल रही है, ये उरोस्थि मिलती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्टर्नम बोलते हैं। पीछे की तरफ कौन मिलती है सर, ये रीढ़ की हड्डी मिलती है। पीछे की तरफ कौन मिल रही है, रीढ़ की हड्डी। आगे की तरफ कौन मिल रही है, उरोस्थि। और साइड से कौन आ रही है सर, ये पसलियां आ रही हैं। साइड से कौन आ रही है गुरु, ये पसलियां आ रही हैं। नीचे की तरफ कौन होता है सर, डायाफ्राम होता है। ऊपर की तरफ कौन आती है, इस तरीके से क्लेविकल आती है। तो कुल मिलाकर कितनी चीजें हो गई है सर, पांच चीजें हो गई है। जिनको समझ में नहीं आ रहा ध्यान से देख, ये तेरे पास ये रहा, कौन है मेरे भाई, साथ लेकर चलता हूं मैं इसको, जहां पर भी जाता हूं अपने साथ लेकर जाता हूं, अपना वाड़ी अपना दोस्त है ये, ठीक है। तो ये जो ये जो तू देख रहा है यहां पर, ये जो तू देख रहा है, इसमें पीछे की तरफ, सॉरी ये आगे की तरफ जो ये जो हड्डी जो होती है इसको हम बोलते हैं स्टर्नम, उरोस्थि। पीछे की तरफ रीढ़ की हड्डी मिल रही है, हाँ सर, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेरुदंड बोलते हैं। साइड से क्या आ रही है सर, पसली आ रही है। ऊपर की तरफ ये कॉलर बोन होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, क्लेविकल बोलते हैं, ये जो दिख रही है। नीचे की तरफ होता है डायाफ्राम। अब हमारे फेफड़े अंदर होते हैं, इसके अंदर होते हैं यहां पर। अब जरा सोच, हमारे फेफड़ों के अंदर वायु है, फेफड़ों के बाहर वायु है। सोच, ये जो जाल जो तेरे को दिख रहा है, आगे से उरोस्थि, पीछे से रीढ़ की हड्डी, साइड से पसलियां, नीचे डायाफ्राम, ऊपर क्लेविकल। तो ये जरा सोच, ये पूरा एक पिंजरा सा दिख रहा है। अरे जाल होता है, अरे कहीं जेल होती है, जेल या जाल, जाल में आगे कुछ होता है, पीछे कुछ होता है, साइड से कुछ होता है, नीचे कुछ होता है, ऊपर कुछ होता है। तो इस जाल में भी ये पूरा एक जाल है कि नहीं है? हाँ सर, जिसके अंदर हमारे फेफड़े हैं। अब तो थोड़ा कॉमन सेंस लगा, दिमाग लगा, हमारा ये जो जाल जो था, इस जाल में क्या-क्या चीजें मिल रही थी सर? हमारे इस जाल में, ये जो हमारा जो जाल जो था, इस जाल में ऊपर की तरफ है क्लेविकल, नीचे की तरफ है डायाफ्राम, आगे की तरफ है उरोस्थि, पीछे की तरफ है मेरुदंड, पार्श्व से क्या आ रही है सर? पसलियां आ रही है, जिसके अंदर भरा पड़, जिसके अंदर है कौन? हमारे फेफड़े। अब आप मुझे बताएं, क्या फेफड़े एक वायुरोधी कक्ष के अंदर है या नहीं है? वर्ड जरा ध्यान से सुनना, क्या हमारे फेफड़े वायुरोधी कक्ष के अंदर है? सोच, हमारे फेफड़ों के अंदर वायु है कि फेफड़ों के इस जगह पर वायु है? सोच, यहां पर वायु है कि अंदर वायु है? सर वायु तो फेफड़ों के अंदर है, तो फेफड़े किसके अंदर हैं? एक ऐसे जाल के अंदर जिसके अंदर यहां पर वायु नहीं है, फेफड़ों के अंदर वायु है, यानी फेफड़ों को हमने एक वायुरोधी कक्ष के अंदर डाल रखा है। और ये वायुरोधी कक्ष जो होते हैं ये किससे बने होते हैं? याद रखना, भूल मत जाना, ये वायुरोधी कक्ष जो होते हैं ये किससे बने होते हैं? अग्र सतह जो होती है, अग्र भाग में कौन होती है? क्लेविकल होती है। पश्चय सतह जो होती है उसमें कौन होता है? डायाफ्राम। अग्र मतलब एंटीरियर, पश्चय मतलब नीचे पोस्टीरियर, अधर मतलब वेंट्रल, आगे की तरफ कौन है? उरोस्थि, पीछे की तरफ कौन? पृष्ठ कौन है? मेरुदंड। और पार्श्व में कौन मिल रही है सर? पसलियां मिल रही हैं। डन। तो कुल मिलाकर याद रखना, हमारी जो वक्षीय गुहा जो होती है, जो एक पिंजरे के समान होती है, उस पिंजरे में अग्र सतह पर क्लेविकल है, पश्च सतह पर डायाफ्राम है, पृष्ठ सतह पर कशेरुक दंड है, अधर सतह पर उरोस्थि है और पार्श्व सतह पर कौन मिल रही है? पसलियां पाई जा रही हैं। ये एक पिंजरा सा बनता है और इस पिंजरे के अंदर हमारे कौन होते हैं भैया? फेफड़े होते हैं। अब इमेजिन करिए, अगर ये पिंजरा फैलेगा तो हमारे फेफड़े भी फैलेंगे, अगर ये पिंजरा सिकुड़ेगा तो हमारे फेफड़े भी सिकुड़ जाएंगे। तो कुल मिलाकर हमारे फेफड़ों का फैलना, फेफड़ों का सिकुड़ना किस पे डिपेंड करता है? इस पिंजरे पर डिपेंड करता है। अगर ये पिंजरा फैलेगा तो फेफड़े फैलेंगे, पिंजरा सिकुड़ेगा तो हमारे फेफड़े भी सिकुड़ जाएंगे। इसी वजह से हमने क्या बोला था कि भैया हमारे फेफड़े जो होते हैं वो कैसे होते हैं सर? स्पंजी होते हैं और सॉलिड होते हैं। याद रखना, भूल मत जाना। आगे बढ़ते हैं बेटा जी, यहां पर, यहां पर कुछ शब्द हैं जो आपने याद रखने हैं। ये वाला शब्द आपने याद रखना है, मीडियास्टेनम। मीडियास्टेनम क्या होता है? ये वाला एरिया जो आपको दाएं और बाएं फेफड़े के बीच में जो आपको दिखाई दे रहा है, इस जगह को हम क्या बोलते हैं? मीडियास्टेनम बोलते हैं। और इसी मीडियास्टेनम में अगर आपसे कोई पूछे क्या पाया जाता है, तो गुरु इसी मीडियास्टेनम में क्या पाया जाता है? हमारा हृदय पाया जाता है। इसी मीडियास्टेनम के पास क्या पाई जाती है? हमारी थाइमस ग्लैंड पाई जाती है, थाइमस ग्रंथि पाई जाती है। तो कोई अगर आपसे पूछे मीडियास्टेनम क्या होता है, तो याद रखना हमारा दायां फेफड़ा और हमारे बाएं फेफड़े के बीच में ये जो खाली जगह जो होती है, इस खाली जगह को हम क्या बोलते हैं? मीडियास्टेनम बोलते हैं। डन। ये हमारे फेफड़े की बातें थी जो आपने याद रखनी। अब बात कर रहे हैं इस फेफड़े के अंदर संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कौन है। इस फेफड़े के अंदर क्या होने वाला है सर? वायु का एक्सचेंज होने वाला है। कहां से होएगा सर? कुपिकाओं से होएगा। तो कुपिकाएं क्या है? हमारे फेफड़ों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। कितनी मिलती है हमारे फेफड़ों के अंदर?
तीस करोड़, लगभग लगभग तीस करोड़ क्या पाई जाती है, हमारी कुपिकाएं पाई जाती हैं। अब लगभग डेढ़ सौ मिलियन इधर है, डेढ़ सौ मिलियन इधर है, ऐसा नहीं है, मतलब कहने वाली बात जो थी यहां पर ऑब्वियसली बात है थोड़ी सी ज्यादा होंगी, यहां पर थोड़ी सी कंपैरेटिवली कम होंगी। ओवरऑल दोनों में मिलाकर कुपिकाओं की अगर मैं बात करूं, ये जो कुपिकाएं जो होती है जहां से गैसेस का आदान प्रदान होने वाला है, इन कुपिकाओं की अगर मैं बात करूं तो टोटल तीन सौ मिलियन के आसपास क्या होती है, कुपिकाएं होती है। दोनों किसमें मिलाकर, दोनों फेफड़ों में लगभग मिलाकर तीन सौ मिलियन के आसपास क्या पाई जा रही हैं, कुपिकाएं पाई जाती हैं। अब हम बात करने वाले किसकी बात करने वाले हैं, कुपिकाओं की बात करने वाले हैं। आइए देखिएगा यहां पर ये कुपिका, इस कुपिका की अगर मैं संरचना देखूं तो इस कुपिका में दो स्तरें आपको पाई जा रही हैं। ये एक येलो कलर की आपको जो स्तर जो यहां पर दिखाई दे रही है, ये पीली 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 पीली, ये जो पीली जो स्तर जो है ये क्या है, हमारी एक पीली संयोजी ऊतक की स्तर होती है जो रेशेमय होती है। कैसी होती है, फाइब्रस होती है। पीली पीली स्तर जो होती है कैसी होती है, एक रेशे में स्तर होती है। कैसी होती है, संयोजी ऊतक होती है। Yellow fibres, yellow fibrous layer होती है, पीली संयोजी ऊतक की बनी होती है, पीले रेशे होते हैं। इसके अंदर की तरफ होती है कौन सी, उपकला ऊतक। अब ये जानबूझ के मैं आपको क्यों बता रहा हूं, रीजन क्या है, वही बात है, एनसीईआरटी ने जो सिलेबस हटा दिया था, लेकिन एनटीए ने जो सिलेबस दिया था उस सिलेबस में प्राणियों में संरचनात्मक संगठन चैप्टर में ऊतक पढ़ना है। हाँ सर, अब उस ऊतक में जब तू पढ़ता है तो वहां पर दो ऊतक पढ़ता है, एक पढ़ता है संयोजी ऊतक और एक पढ़ता है उपकला ऊतक। उपकला ऊतक को हम एपिथेलियल टिश्यू बोलते हैं। उपकला का मतलब क्या होता है, किसी के ऊपर, किसी के ऊपर एक कला का निर्माण, किसी के ऊपर एक मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन, किसी के अपॉन ग्रोथ, इंग्लिश में क्या बोलते हैं अपॉन ग्रोथ, यानी किसी के ऊपर ग्रोथ करना। तो एपिथेलियल टिश्यू वो होते हैं जो किसी के ऊपर ग्रोथ करते हैं। किसके ऊपर ग्रोथ करते हैं, संयोजी ऊतक के ऊपर। तो ये है येलो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू, ये एक पीली संयोजी में ऊतक होता है जिसके ऊपर की तरफ क्या मिलता है, एक उपकला ऊतक पाया जाता है। अब ये जो व्हाइट कलर का जो यहां पर मैंने दिखाया ये एक उपकला ऊतक है। ये जो उपकला ऊतक जो होता है, इस उपकला ऊतक की जो कोशिकाएं होती है कैसी होती है, चपटी होती हैं। कैसी होती है गुरु, इस तरीके से चपटी होती है। और जो चपटी कोशिकाएं जो होती है उनको हम क्या बोलते हैं, शल्की उपकला बोलते हैं। उनको हम क्या बोलते हैं, स्क्वैमस एपिथेलियम बोलते हैं। तो ये है चपटी उपकला, स्क्वैमस एपिथेलियम है। अब इस स्क्वैमस एपिथेलियम में दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है, एक का नाम होता है न्यूमोसाइट फर्स्ट और एक का नाम होता है न्यूमोसाइट सेकंड। जो ढेर सारी आपको दिखाई दे रही है, देखिए ये वाली, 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 ये जो बहुत सारी जो आपको दिखाई दे रही है ये वो है हमारी न्यूमोसाइट फर्स्ट, जो कैसी होती है, छोटी होती है, संख्या में ज्यादा होती है। जबकि बड़ी सी जो आपको दिखाई दे रही है कंपैरेटिवली, ये बड़ी सी आपको जो दिखाई दे रही है ये है न्यूमोसाइट सेकंड, जो बड़ी होती है, संख्या में कम होती है।
अब ये जो न्यूमोसाइट फर्स्ट है और न्यूमोसाइट सेकंड है, इनका काम क्या होता है? ये जो न्यूमोसाइट फर्स्ट जो होती है, जो बहुत ज्यादा संख्या में मिल रही थी, इनके बीच में छोटे-छोटे गैप आपको दिखाई दे रहे होंगे, छोटे-छोटे छिद्र आपको दिखाई दे रहे होंगे न्यूमोसाइट फर्स्ट के बीच में। ये जो न्यूमोसाइट फर्स्ट जो हमने बनाई है, दिस इज न्यूमोसाइट फर्स्ट, ये वाली है ना, इनके बीच में आपको गैप दिखाई दे रहे हैं, छेद दिखाई दे रहे हैं। इन छेदों को हम बोलते हैं pores of Kohn. Pores of Kohn कौन कौन है? कौन एक वैज्ञानिक का नाम है जिसके बेसिस पर यह नाम पड़ा है, पोर्स ऑफ कॉन। ये वो छेद है जिनसे गैसेस का क्या होएगा, विनिमय होएगा, जिनसे गैसों का क्या हो जाएगा, आदान प्रदान हो जाएगा। तो अगर आपसे पूछे न्यूमोसाइट फर्स्ट जो होती है उसका काम क्या होता है, तो इनका काम होता है गैसों का विनिमय। अब आप बोलेंगे सर ये जो न्यूमोसाइट सेकंड है इनका काम क्या है, ये जो बड़ी बड़ी है संख्या में कम है इनका काम क्या होता है? तो ये जो न्यूमोसाइट सेकंड जो होती है, जो बड़ी है, ये एक केमिकल रिलीज करती है, और वो जो केमिकल जो बायोमोलिक्यूल चैप्टर में आता है, याद रखना कई ऐसे चैप्टर है जिनका लिंक किसी ना किसी चैप्टर से होता है। ये जो न्यूमोसाइट सेकंड जो होती हैं एक केमिकल रिलीज करती हैं, उस केमिकल का नाम है लेसिथिन, और ये लेसिथिन एक प्रकार का फॉस्फोलिपिड होता है। जब हम बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर पढ़ते हैं, जैव अणु चैप्टर पढ़ते हैं, तो वहां पर जब हम लिपिड पढ़ते हैं तो लिपिड दो प्रकार के पढ़ते हैं, एक नॉर्मल लिपिड और एक मॉडिफाइड लिपिड। मॉडिफाइड लिपिड का मतलब जब लिपिड का मॉडिफिकेशन कर दिया हमने, लिपिड के साथ में फॉस्फेट ग्रुप जोड़ दिया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, फॉस्फोलिपिड बोलते हैं। उस फॉस्फोलिपिड का एग्जाम्पल है कौन, लेसिथिन। सर ये लेसिथिन क्या करता है, ये एक सर्फेक्टेंट होता है, जो सरफेस एरिया जो होता है, ये जो सरफेस जो होता है, ये जो कुपिका जो होता है, इसको सिकुड़ने से बचाता है। यानी यहां पर जब लेसिथिन निकलेगा तो ये लेसिथिन क्या करेगा, इन झिल्लियों को, ये जो मेम्ब्रेन आपको दिखाई दे रही है, इसको सिकुड़ने से क्या करता है, रोकता है। तो भूल मत जाना, कुपिका को सिकुड़ने से रोकने का काम कौन करता है, लेसिथिन करता है। कुपिका को पिचकने से रोकने का काम कौन करता है, लेसिथिन करता है, जो कौन निकालता है, न्यूमोसाइट सेकंड निकालती है। जबकि न्यूमोसाइट फर्स्ट जो होती है वहां से गैसेस का क्या होता है, एक्सचेंज होता है। ये दोनों न्यूमोसाइट फर्स्ट और न्यूमोसाइट सेकंड जो होती है क्या होती है सर, ये हमारी शल्की उपकला होती है, स्क्वैमस एपिथेलियम होती है। ये स्क्वैमस शल्की उपकला किसके ऊपर वृद्धि करती है सर, एक पीले संयोजी ऊतक के ऊपर वृद्धि करती है। इस तरीके से ये होती है संरचना किसकी, कुपिका की। यहां तक की बात समझ में आई, यहां तक डन, यहां तक क्लियर है, डन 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 डन, यहां तक की बात समझ में आ गई है, क्लियर है, ये पूरा का पूरा समझ में आ गया। चलें आगे, बिंदास आगे बढ़ते हैं। ये हमने किसकी स्ट्रक्चर देखी है, कुपिका की स्ट्रक्चर देखी है। अब बात आ रही है, ये कुपिका थी, इस कुपिका से हमें गैसेस किसमें भेजनी है सर? हमारे रक्त में भेजनी है। हाँ सर। अब रक्त यानी रक्त हमारे अंदर कैसा होता है सर? बंद सम, बंद परिसंचरण होता है कि खुला होता है सर? बंद होता है। बंद का मतलब हमारा हमारा जो तरल जो होता है वो बंद नलिकाओं के अंदर होता है। अब हमारे अंदर जो हमारे अंदर जो नलिकाएं होती हैं, जो रक्त नलिकाएं जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है सर? एक होती है धमनी, एक होती है शिरा और एक होती है केशिका। धमनी जो होती है उसकी दीवारें जो होती है तीन होती हैं। केशी शिरा जो होती है उसकी वॉल्स जो होती है, दीवारें होती है वो भी तीन होती है। लेकिन केशिका जो होती है उसकी दीवार कितनी होती है, उसकी वॉल कितनी होती है? एक होती है। इनकी जो तीन तीन दीवार जो है, इसकी तीन दीवार, इसकी तीन दीवार है, मतलब इस तरीके से ये, इस तरीके से ये तीन वॉल है। किसकी है? धमनी और शिरा की। इनका नाम क्या होता है? सबसे बाहर वाली जो होती है याद रखना ट्यूनिका एक्सटर्ना, बीच वाली ट्यूनिका मीडिया, सबसे अंदर वाली ट्यूनिका इंटरना होती है। ट्यूनिका इंटरना को हम एंडोथीलियम बोलते हैं, याद रखिएगा। अब भाई जरा देखिए, जो शिरा जो होती है इसका ल्यूमन जो होता है, खाली जगह जो होती है वो बड़ी होती है। धमनी के अंदर ल्यूमन कैसा होता है? छोटा होता है, तेजी से रक्त जाता है। अब ये देख केशिका जो है, इस केशिका के अंदर वॉल ही कितनी है? एक है। अब आप मुझे बताइए इनमें से कौन सी नलिका है जिससे गैसेस का आदान प्रदान, जिससे पोषणीय पदार्थों का आदान प्रदान इजीली हो जाएगा? ये तीन भित्ति वाली सोएगा, तीन भित्ति वाली सोएगा कि एक भित्ति वाली सोएगा? भित्ति मींस यहां पर मेम्ब्रेन की बात कर रहा हूं। तीन स्तर वाली से इजीली एक्सचेंज होएगा कि एक स्तर वाली से? सर एक स्तर वाली से। तो कुल मिलाकर ये वाली जो रक्त नलिका जो होएगी ये कौन होएगी सर? ये हमारी एक केशिका होएगी, ये हमारी एक कैपिलरी होएगी। तो कैपिलरी याद रखना, कैपिलरी केशिका वो रक्त नलिका होती है जिसकी वॉल्स कितनी होती है? सिंगल होती है, जिसको हम एंडोथीलियम या ट्यूनिका इंटरना या एंडोथीलियम बोलते हैं। डन। चलिए जी, तो कुल मिलाकर कुपिका से गैसेस किसमें जाएंगी सर? केशिका में जाएंगी। ओके जनाब, अभी इधर देखिएगा, ये कुपिका से यहां पर जानी है, यहां से यहां कौन जानी है सर? ऑक्सीजन जानी है। यहां से यहां क्या जानी है सर? कार्बन डाइऑक्साइड जानी है। अब जरा सोच कितनी वॉल्स आ रही है यहां पर, दीवारें कितनी आ रही हैं। अब तो दीवार अगर देखेगा तो जरा इमेजिन कर सर, एक दीवार तो ये हो गई, ये तो कुपिका की दीवार हो गई। मैंने कहा हाँ बिल्कुल, ये तो कुपिका की दीवार हो गई है, ये वाली तो कुपिका की भित्ति हो गई, कुपिका की दीवार हो गई है। सर ये वाली दीवार जो है ये किसकी हो गई सर? ये हमारी सर रक्त केशिका की दीवार हो गई है। मैंने कहा अब इन दोनों के बीच में एक और स्तर पाई जाती है, इस स्तर को हम क्या बोलते हैं सर? इसको हम आधारीय झिल्ली बोलते हैं, बेस, बेसल मेम्ब्रेन बोलते हैं। सर ये आधारीय झिल्ली किससे बनी होती है? प्रोटीन से, लिपिड से और कार्बोहाइड्रेट से बनी होती है। यानी आपकी ऑक्सीजन जो है पहले इस भित्ति से होती हुई, इस बेसल मेम्ब्रेन से होती हुई, इस रक्त केशिका से होती हुई, फिर रक्त में आएगी। आपकी कार्बन डाइऑक्साइड जो है रक्त केशिका की दीवार, फिर बेसल मेम्ब्रेन, फिर कुपिका की दीवार से होती हुई यहां पर जाएगी। यानी कुल मिलाकर ये तीन स्तरें जो हैं, इन तीन स्तरों से आदान प्रदान होने वाला है किसका? गैसेस का। इन तीन स्तरों को मिलाकर क्या बोला जाता है सर? विसरण कला बोला जाता है, डिफ्यूजन मेम्ब्रेन बोला जाता है, जिसकी मोटाई याद रखना एक एमएम से भी क्या होती है? कम होती है, एक मिलीमीटर से भी क्या होती है? कम होती है। किसकी? इस विसरण कला की मोटाई। अब मैं क्वेश्चन आपसे पूछने वाला हूं, जरा सोच, ये तीन दीवारें हैं, एक तो मेरे भाई ये वाली है, एक ये वाली है, ठीक है, एक तो ये वाली दीवार है, एक ये वाली दीवार है और एक बीच में एक झिल्ली है, टोटल तीन दीवारें हैं। अब ये दीवार अगर ज्यादा मोटी हुई, ये, ये दीवारें, ये तीन दीवारें मिलकर विसरण कला कहला रही हैं, इनको हमने क्या बोला, डिफ्यूजन मेम्ब्रेन। अब इमेजिन कर, अगर ये डिफ्यूजन मेम्ब्रेन, ये तीन दीवारें ज्यादा बड़ी हुई, ज्यादा मोटी हुई, यानी इनकी मोटाई अगर ज्यादा हुई तो डिफ्यूजन, तो विसरण गैसों का जल्दी होएगा कि धीमे होएगा? बोलिए, आंसर दीजिए। हम्म, जल्दी होएगा, है ना गुड़िया राय? अगर तुम ये मोटाई बढ़ा दोगे तो डिफ्यूजन जो होएगा जल्दी हो जाएगा, है ना, है ना। यानी अगर ये मान लो एक कला है जो तीन, ये मेम्ब्रेन है जो तीन मेम्ब्रेन से बनी हुई थी, अगर मैं इसको ये वाली कर दूं, है ना, है ना, अगर मैं इस कला को बड़ा कर दूं तो गैसों का विनिमय जो है तेज हो जाएगा, है ना। ये गैसेस का एक्सचेंज जो होएगा, यहां पर आना यहां पर जाना, ये तेज हो जाएगा। इस कंडीशन में तेज हो जाएगा, इस कंडीशन में तो धीरे होएगा, और यहां तो मोटाई जो है बहुत कम है। तो बाबले हो क्या, भोंदू हो, हैं? अरे जब मोटाई कम हो गई है तो जल्दी से एक्सचेंज नहीं हो जाएगा, जब मोटाई बढ़ गई है, मोटाई ज्यादा है तो धीमे नहीं होएगा। कहा रे यार भोंदूलाल? तो याद रखना क्या, विसरण कला की अगर मोटाई बढ़ती है, विसरण कला की अगर मोटाई बढ़ती है तो गैसों का विसरण धीमे हो जाता है। तो फॉर्मूला क्या बनेगा जरा सोच, विसरण कला की अगर मोटाई बढ़ती है, विसरण कला की मोटाई बढ़ती है तो गैसों का विनिमय जो होता है वो क्या हो जाएगा सर, धीमे हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो दोनों के बीच में रिलेशनशिप क्या हुआ सर, विसरण कला की मोटाई बढ़ेगी तो गैसों का विनिमय कम हो जाएगा, यानी दोनों एक दूसरे के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। डन, समझ में आ गया, क्लियर है कंसेप्ट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये मैंने आपको बता दिया, वक्षीय गुहा मैंने आपको बता दिया ये किस किस से बना हुआ था। अब बात करते हैं नेक्स्ट किसकी, डायाफ्राम की। अब हमारा जो डायाफ्राम जो होता है ये एक मांसपेशीय संरचना होती है। ये कुपिका समझ में आ गई है, कुपिका की झिल्लियां समझ में आ गई है, विसरण कला की मोटाई समझ में आ गई है। नेक्स्ट टॉपिक आने वाला है क्या, डायाफ्राम। देखिए डायाफ्राम की जब हम बात करते हैं तो डायाफ्राम कैसी संरचना, एक पेशीय संरचना, एक मांसपेशीय संरचना है। अब यहां पर जो मांसपेशियां पाई जाती है, ये मैं बोलूंगा डायाफ्राम के अंदर मांसपेशियां कौन सी होती है, डायाफ्राम नॉर्मल शेप कैसी होती है, ये डायाफ्राम किसमें पाया जाता है, तो बहुत सारी चीजें यहां पर पढ़ने को हैं, तो जरा ध्यान से सुनिएगा। यहां पर देखिए डायाफ्राम की जब हम बात करते हैं तो डायाफ्राम में बहुत सारे बिंदु आते हैं, जिसमें सबसे पहला बिंदु जो आपने याद रखना है, डायाफ्राम सिर्फ और सिर्फ स्तनधारियों में पाया जाता है। पहला बिंदु याद रखना है, डायाफ्राम जो होता है वो किसमें पाया जाता है? ओनली स्तनधारी। किसमें पाया जाता है? ओनली। दिखाई देगा इसमें? नहीं दिखाई देगा, चलो यहां पर लिख देता हूं मैं यहां पर। अच्छा यही भेजनी है ना आपको, चलो यहां पर लिख देते हैं डायाफ्राम के बारे में। क्या सिर्फ किसमें पाया जाता है बेटा जी? ये स्तनधारियों में पाया जाता है। लेकिन एक अपवाद भी याद रखना है इसका। अब अपवाद क्या याद रखना है आपको? सरीसृप। कुछ सरीसृप ऐसे होते हैं, कुछ सरीसृप ऐसे होते हैं जिनके अंदर ये पाया जाता है। वो सरीसृपों का नाम क्या होता है? घड़ियाल। उन सरीसृपों का नाम क्या होता है? मगरमच्छ। उन सरीसृपों का नाम क्या होता है? एलिगेटर। तो एलिगेटर, घड़ियाल, ग्रेवियलिस और मगरमच्छ, ये जो होते हैं इनके अंदर कौन कौन से लिख देता हूं मैं यहां पर, तीन नाम है, एलिगेटर, एलिगेटर, क्रोकोडाइल और ग्रेवियलिस। ठीक है, इनके अंदर मत भूलना, इनके अंदर क्या ये तीन ऐसे सरीसृप हैं जो अपवाद स्वरूप हैं जिन जिनमें भी क्या पाया जाता है? डायाफ्राम पाया जाता है, भूल मत जाना। बाकी डायाफ्राम पक्षियों के अंदर नहीं होता, सरीसृपों के अंदर नहीं होता, उभयचरों के अंदर नहीं होता, मछलियों के अंदर नहीं होता, केवल किसमें होता है सर? स्तनधारियों में पाया जाता है। लेकिन तीन सरीसृप है जिनके अंदर भी डायाफ्राम पाया जाता है, याद रखना। और भी एक, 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 एक चीज और कॉमन है इनमें और हम में, स्तनधारियों में, स्तनधारी और इन तीन सरीसृपों में क्या, जितने भी स्तनधारी हैं उनका हृदय जो होता है चार कोष्ठकीय होता है। हाँ सर, जितने भी सरीसृप होते हैं उनका तीन कोष्ठकीय होता है। अपवाद स्वरूप ये तीन याद रख लेना, इनमें चार कोष्ठकीय होता है, ये भी तुम जानते हो। चलो जी आगे बढ़ते हैं। ये डायाफ्राम सिर्फ स्तनधारियों में पाया जाता है। दूसरा बिंदु, ये जो डायाफ्राम जो होता है, ये डायाफ्राम किसको किससे अलग करता है? हमारे शरीर के ऊपरी भाग को हमारे शरीर के निचले भाग से, या हमारे वक्षीय भाग को हमारे उदर भाग से सेपरेट करता है। किसको? हमारा जो वक्षीय भाग जो होता है उस वक्षीय भाग को उदर भाग से क्या करता है सर? सेपरेट करता है, अलग कर देता है। ये हमारा वक्षीय भाग है, ये हमारा उदर भाग है, इसके बीच में क्या पाया जा रहा है? डायाफ्राम पाया जा रहा है, जो क्या कर देता है? इसको अलग कर देता है। तीसरा बिंदु, डायाफ्राम की नॉर्मल शेप कैसी होती है? याद रखना ये कैसी है सर? नॉर्मल शेप है। कैसी है सर? गुंबद आकृति की होती है, डोम शेप होती है, है ना। जब ये इस तरीके से चपटा हो जाता है, डायाफ्राम कैसा हो गया? चपटा हो गया। It means diaphragm में क्या हो गया? संकुचन हो गया है। याद रखना, डायाफ्राम में क्या हो गया है सर? संकुचन हो जाता है। संकुचन जब हो जाता है तो कैसा हो जाता है सर? ये चपटा हो जाता है, फ्लैट हो जाता है। ये चीज याद रखना। नेक्स्ट, अगला बिंदु क्या आ सकता है भैया? ये तो मैंने शेप यहां पर आपको बता दी है। नेक्स्ट, इनमें जो मांसपेशियां, ये कैसी संरचना होती है? मांसपेशीय संरचना होती है। डायाफ्राम जो होता है, इस डाया इस डायाफ्राम में अरीय मांसपेशियां पाई जाती हैं। अरीय मांसपेशियां कैसी होती हैं सर, दिखा दीजिए एक बार। अरीय मांसपेशी कैसी होती है दिखा दीजिएगा। रेडियल मसल्स पाई जाती है, कैसी होती है सर? रेडियल मसल्स होती हैं। सर रेडियल मसल्स का मतलब क्या होता है समझने की कोशिश करना। अगर ये हमारा सूर्य है तो इससे जो किरणें निकलती हैं वो किस दिशा में निकलती है? इस तरीके से निकलती हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? रेडियल डायरेक्शन बोलते हैं, रेडियल डायरेक्शन बोलते हैं। इस तरीके से चारों तरफ निकलती हैं, ठीक है। जरा इस चीज के, इस डायग्राम को देखना। ये हमारा मसल्स, ये हमारा डायाफ्राम है। इस डायाफ्राम के अंदर मसल्स जो होती हैं, अगर मैं आपको दिखाऊं जूम करके तो देखिएगा, आराम से देखिएगा, इस तरीके से ये ऐसे इधर निकल रही हैं, इधर निकल रही हैं, ऐसे। मतलब ये मान लो ये सूरज है तो इस तरीके से, इस तरीके से किरणों के रूप में क्या निकल रही है सर? मसल्स निकल रही हैं। तो ऐसी मसल्स को हम क्या बोलते हैं? रेडियल मसल्स बोलते हैं। तो ये चीज याद रख सकता है तो याद रख लेना क्या कि इनके अंदर क्या पाई जाती है सर? मसल्स पाई जाती है। कैसी होती है सर? अरीय पेशियां होती हैं, रेडियल मसल्स होती हैं, जो हमारे, जो हमारे वक्षीय भाग को उदर भाग से क्या करता है सर? उदर गुहा को वक्षीय गुहा से क्या करता है सर? अलग करता है। डायाफ्राम के लिए एक और वर्ड बोला जाता है फ्रेनिक। तो फ्रेनिकोलॉजी अगर आपसे पूछा जाए तो क्या होएगा? डायाफ्राम का अध्ययन होएगा। नेक्स्ट, इसके, इसके इनमें जब संकुचन होता है तो डायाफ्राम कैसा हो जाता है सर? चपटा हो जाता है। चपटा हो जाता है तो चपटे होने से क्या होएगा अभी बताऊंगा। नेक्स्ट, अभी एक और चीज और सुन लेना यहां पर, ये डायाफ्राम जो होता है हमारे श्वसन में हेल्प करता है। किसमें हेल्प करता है सर? हमारे नॉर्मल Breathing में हेल्प करता है, सामान्य संवातन में हेल्प करता है। कैसे करता है अभी हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले एक और चीज, इस डायाफ्राम का और भी कोई कार्य है क्या? ये हमारे अंदर, ये हमारे अंदर श्वसन के अलावा और किसी कार्य में भी हेल्प करता है क्या? तो यस, ये जो होता है हमारे अंदर मल त्यागने में, याद रखना क्या त्यागने में? मल त्यागने में, जिसको हम बहिक्षेपण बोल देते हैं, जिसको हम क्या बोल देते हैं? बहिक्षेपण बोल देते हैं। मल त्यागने में हेल्प करता है, मूत्र त्यागने में हेल्प करता है, मिक्चुरेशन में हेल्प करता है, मिक्चुरेशन में हेल्प करता है, मल त्यागने में हेल्प करता है, क्योंकि ये जब प्रेशराइज होता है, ये जब चपटा होता है तो नीचे की तरफ प्रेशर पड़ता है, जिससे मूत्र बाहर निकल, मूत्र बाहर निकालने में हेल्प मिलती है, जिसकी वजह से मल को त्यागने में हेल्प मिलती है। और साथ ही साथ एक गर्भवती महिला जब लास्ट टाइम पीरियड होता है किस चीज का, पार्च, अ, किस चीज का, जेस्टेशन का, प्रेगनेंसी का, गर्भकाल का, जिसको हम प्रसव बोलते हैं, पार्चुरेशन बोलते हैं, जिसमें वो प्रेशर डालती है जिससे बच्चा बाहर आता है, उसको हम क्या बोलते हैं? प्रसव ही तो बोलते हैं, पार्चुरेशन ही तो बोलते हैं। तो उस पार्चुरेशन में भी हेल्प करता है। कौन हेल्प करता है? ये हमारा डायाफ्राम। तो डायाफ्राम जो है उसके कार्य याद रख सकता है तो याद रखना, श्वसन में हेल्प करता है, मल त्यागने में हेल्प करता है, मूत्रण में हेल्प करता है और साथ साथ प्रसव में भी हेल्प करता है। मेजरली इस चैप्टर में हम पढ़ रहे हैं कि ये श्वसन में कैसे हेल्प करता है। अब मैं आपसे एक सीधी सी बात पूछूंगा, ये डायाफ्राम की नॉर्मल शेप है, कैसी है सर? गुंबद शेप है, है ना, नॉर्मल शेप।
इस शेप में कोई मांसपेशियों में संकुचन नहीं था। जैसे डायाफ्राम चपटा हुआ, यानी डायाफ्राम की मसल्स में क्या हुआ सर? कॉन्ट्रैक्शन हुआ। डायाफ्राम की मसल जब कॉन्ट्रैक्ट होती हैं तो ये डायाफ्राम चपटा हो जाता है। डायाफ्राम अगर चपटा हो रहा है तो आप मुझे बताएं, आपके फेफड़े जो हैं आगे पीछे फैल रहे हैं या ऊपर नीचे फैल रहे हैं? जल्दी से आंसर। उजाला कहां से हो आप? नंदलाल यादव पूछ रहे हैं उजाला आपसे। उजाला नंदलाल यादव आपसे पूछ रहे हैं, उजाला कहां से हो आप? बता दो उजाला, इसको तड़प रहा है बेचारा। हम्म, पढ़ाई से तो इसको लेना देना नहीं है, है भाई, है भाई नंदलाल क्या करेगा उजाला कहां से है? बोल मेरे भाई क्या करेगा उजाला, कहां से हो आप? तने राखी बनवानी है, हैं? हाँ जी, जल्दी से मुझे बताइएगा। यहां पर ये डायाफ्राम जैसे ही चपटा हुआ तो हमारे फेफड़े कहां पर फैले? आगे पीछे फैले या ऊपर नीचे फैले? सर ऊपर नीचे। आगे पीछे अगर फैलते, ये इस तरीके से अगर हमारे फेफड़े, हमारे फेफड़े आगे और पीछे फैलते, ये मेरे आगे और पीछे की तरफ फैलते, ये हमारे फेफड़े, मान लो ये मेरा फेफड़ा है इस तरीके से, ये आगे और पीछे फैलता, तो आगे वाली सतह कौन सी होती है सर? अधर। और पीछे वाली कौन सी होती है सर? पृष्ठ। ऊपर वाली कौन सी होती है सर? अग्र। और नीचे वाली कौन सी होती है सर? पश्च। तब आप मुझे बताएं डायाफ्राम के चपटे होने से फेफड़े कैसे फैल रहे हैं? अधर पृष्ठ फैल रहे हैं या अग्र पश्च फैल रहे हैं? ऊपर नीचे फैल रहे हैं ना? कहां फैल रहे हैं सर? ऊपर नीचे फैल रहे हैं, अग्र पश्च भाग में फैल रहे हैं। कहां पर फैल रहे हैं? एंटीरियो पोस्टीरियर फैल रहे हैं। ये क्वेश्चन NEET में पूछा गया है दोस्त, भूल मत जाना। ये कैसे होते हैं ये याद रखना, भूल मत जाना। यहां पर लिखा हुआ अग्र पश्च अक्ष पर बढ़ता है, याद रख लेना।
अगर डायाफ्राम चपटा हो जाता है तो हमारे फेफड़े जो होते हैं किस तरीके से फैलते हैं, अग्र पश्च अक्ष पर बढ़ते हैं, यानी एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पर क्या होते हैं, ये बढ़ जाते हैं। Done, this is diaphragm. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अगला टॉपिक जो आ रहा है वो आ रही है कुछ मसल्स जो हम यहां पर देखने वाले हैं, यहां पर मसल्स की बात करने वाले हैं। ये डायग्राम इसी वजह से लेकर आया था ताकि चीजें जो है अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट, अब हम पढ़ने वाले हैं कौन सी मांसपेशियां, इंटरकोस्टल मसल्स, जिनको हम क्या बोलते हैं, अंतरापर्शुक मांसपेशी। वास्तव में ये अंतरापर्शुक नहीं होती, इनको हम अंतरपर्शुक बोलते हैं। मिस्टेक है जिसको आप सही कर सकते हैं, अंतरपर्शुक मांसपेशी, इंटरकोस्टल मसल्स। अब सर ये क्या होती है इंटरकोस्टल मसल्स, कितने प्रकार की होती है इंटरकोस्टल मसल्स? मैंने कहा आइए फटाफट देखते हैं मेरे भाई। देखिए ये हमारी पसलियां है, हाँ सर ये हमारी पसलियां हैं, हाँ जी। ये हमारी कौन है सर, रिब्स हैं। इन रिब्स के बीच में, इन पसलियों के बीच में जो खाली जगह जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, अंतरा अंतरपर्शुक अवकाश बोलते हैं। क्या बोलते हैं इस जगह को, इस खाली जगह को हम क्या बोलते हैं, इंटरकोस्टल स्पेस बोलते हैं, अंतरपर्शुक अवकाश बोलते हैं। और इसी खाली जगह में जो मसल्स मिलती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, इंटरकोस्टल मसल्स बोलते हैं। अब आप बोलेंगे सर ये तो हमारी एनसीईआरटी में है नहीं, है बांगड़ू है, बस अगर तू फोकस के साथ में सुनेगा तो चीजें भी समझ में आएंगी, ध्यान से सुनना। तो अंतरपर्शुक पेशियां जो होती हैं, इंटरकोस्टल मसल्स जो होते हैं, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं आईसीएम। शॉर्ट में क्या नाम देते हैं दोस्त, इनको हम शॉर्ट में बोलते हैं आईसीएम, इंटरकोस्टल मसल्स आईसीएम। अब ये मत बोलना आईसीएम कौन है, इंटरकोस्टल मसल्स, अंतरपर्शुक पेशी। क्या होती हैं वो मसल्स जो अंतरपर्शुक अवकाश में मिलती है। सर अंतरपर्शुक अवकाश कौन सा होता है, हमारी पसलियों के बीच में जो खाली जगह होती है उस खाली जगह में जो मसल्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, अंतरापर्शुक अवकाश। वहां पर मिलने वाली मसल्स अंतरापर्शुक पेशी। इस डायग्राम में यही दिखाया गया था। ये हमारी पसलियों के बीच में ये जो मसल्स आपको दिखाई दे रही हैं, इन मसल्स को हम क्या बोलते हैं, इंटरकोस्टल मसल्स बोलते हैं। ठीक है जनाब। अब ये जो इंटरकोस्टल मसल्स जो होती हैं, आईसीएम जो होती हैं, ये हमारी दो प्रकार की होती हैं। एक होती है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स और एक होती है इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स। एक होती है बाह्य आईसीएम और एक होती है अंत्य आईसीएम। एक होती है बाह्य अंतरपर्शुक मांसपेशी, एक होती है अंत्य अंतर अंत्य अंतरपर्शुक मांसपेशी। External intercostal muscle, internal intercostal muscle. Sir ये हमारे कोर्स में हैगा जनाब, ये हैगा आपके कोर्स में, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, पढ़ना पड़ेगा दोस्त। चलिए जनाब, जिन्होंने पढ़ा हुआ है फटाफट रिवाइज करिए, देखिएगा। सर ये क्या होती है एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स या इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स क्या होती है, आइएगा जनाब देखते हैं। देखिए मैंने यहां पर अगर रखा हुआ है तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। क्या सर आपने यहां क्या रखा हुआ है मेरे भाई, यहां पर मेरे पास होने चाहिए। चलिए जी देखते हैं। यहां पर मैंने बोला दिल चीर के देख, नहीं पसली चीर के देख तेरा ही नाम होगा। नंदलाल कह रहा है पसली चीर के देख, हैं हाँ भाई नंदलाल टिके हुए हो, और तो किसी का नाम नहीं चाहिए।
गुस्सा मत दिलाओ वरना बहुत बुरा होगा तुम लोगों के लिए। हाय मैं तो डर गई। नंदलाल कह रहा गुस्सा मत दिलाओ वरना बहुत बुरा होगा तुम लोगों के लिए। डर गए, सॉरी सॉरी नंदलाल। नंदलाल का कोई नाम नहीं लेगा। देखो इधर, इधर देखो, ये मेरी दो पसलियां हैं, ये पसलियां निकाली हमने, निकाल दी। हाँ सर, ये मेरी दो पसलियां थी, ये दोनों पसलियां निकाली, हाँ सर, और इन पसलियों को ऐसे रख दिया, कोई तकलीफ तो नहीं थी। ये मेरी दो पसलियां ऐसे निकाल दी। जब मैं ऐसे निकालूंगा तो ये ऐसे दिखेंगी गोल गोल, कोई तकलीफ तो नहीं थी। इस तरीके से मैंने ये दोनों पसलियां ऐसे बाहर निकाली, ये बाहर निकाल दी और ये ऐसे रख दी तेरे सामने। दो पसलियां, एक ये रही, एक ये रही, ठीक है, ओके। चलो जी, अब मैं इस तरीके से खड़ा हूं, हाँ सर। अब मुझे बताइए ये वाली सतह कौन सी है? सर ये अधर है, हाँ सर। ये कौन सी है पीछे वाली? सर पृष्ठ है। ये आगे वाली कौन सी होती है? अधर होती है। पीछे वाली कौन सी होती है? पृष्ठ होती है, ठीक है, ठीक, ओके सर। अब मैंने आपसे बोला मेरे भाई सीधी सी बात है, ये मेरी दो पसलियां जिसका ये वाली सतह अधर है, पीछे वाली सतह कौन सी है? पृष्ठ है। मैंने कहा तेरे से एक मसल है जो यहां से निकली और यहां कर जुड़ रही है, ऊपर वाली पसली के पृष्ठ भाग से निकलकर नीचे वाली पसली के अधर भाग में आकर जुड़ रही है। इस पसली का नाम है मेरे भाई ई आई सी एम। मत पढ़ो, मैं तो पढ़ा दूंगा फिर कहोगे सर समझ नहीं आया। नेक्स्ट दूसरी पसली देख, दूसरी पसली जो है यहां से निकली और यहां कर जुड़ रही है। अब मुझे पता कहां से निकली? सर नीचे वाली पसली के पृष्ठ भाग से निकलकर ऊपर वाली पसली के अधर भाग में आकर जुड़ रही है। इसका नाम है आई आई सी एम। समझ में आया? समझ में आया? चमक गया? हाँ भाई चमक गया, जल्दी से फटाफट। क्या इतनी सी बात समझ में आई? हम्म, इतनी सी बात क्लियर है, सिंपल सा था। वापस से देख, मैंने तेरे से बोला कि मेरे भाई ये मेरी दो पसलियां हैं, ठीक है, ये इस तरीके से, ये इस तरीके से बारह पसलियां, इनमें से मैंने ये दो निकाल दी ऐसे। जब ये दो पसलियां इस तरीके से निकाली, ये दो पसलियां, तो ये दोनों पसली तेरे को दिखाई दे रही है? हाँ सर। अब ये मेरा सतह आगे वाली कौन सी अधर है, पीछे वाली कौन सी है? सर पृष्ठ है। मैंने तेरे से कहा मेरे भाई ऊपर वाली पसली के ऊपर वाली पसली के पृष्ठ भाग से निकलकर नीचे वाली पसली के अधर भाग पर आकर एक मसल जुड़ रही है, इस मसल का नाम है ई आई सी एम। ठीक है सर। फिर मैंने कहा दूसरी मांसपेशी जो नीचे वाली पसली के पृष्ठ भाग से निकलकर ऊपर वाली पसली के अधर भाग पर आकर जुड़ रही है। इसका नाम है आई आई सी एम। तेरे को अगर याद हो तो बढ़िया, ना याद हो तो गोली मार दे भाई, मेरे को नहीं इन टॉपिक को, ठीक है, नहीं आता तेरे को समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये ओरिजिन और इसका ओरिजिन और कहां पर आकर अटैच हो रही, इतना सा बताना था। अब कार्य देख लेते हैं। सर ये ई आई सी एम जो होती है मसल है? हाँ सर। मसल है कि नहीं है? हाँ सर मसल है। और इस मसल में जब कॉन्ट्रैक्शन होएगा, इस मसल में जब कॉन्ट्रैक्शन होएगा तो उस कॉन्ट्रैक्शन से क्या होएगा? उस कॉन्ट्रैक्शन से मेरे भाई हमारा ये जो आगे कौन थी सर? उरोस्थि थी, और ये कौन था हमारा? पिंजरा था। हम्म, ये पिंजरा और ये उरोस्थि, ये हमारी पसलियां और ये उरोस्थि बाहर ऊपर आएंगी। कहां आ रही है? बाहर ऊपर। कहां आ रही है? बाहर ऊपर की तरफ आ रही है। तो हमारी इसके कॉन्ट्रैक्शन से जो स्टर्नम जो होती है यानी उरोस्थि जो होती है और हमारी पसलियां जो होती हैं ये कहां पर आती हैं सर? आउटसाइड और अपसाइड, यानी आउटसाइड और अपसाइड दोनों तरफ आती हैं। अब जरा सोच, ये, ये करने से क्या होएगा? ऐसा करने से जरा सोच, ये जो जाल जो था ये जाल फैल रहा है, ये जाल जो था, ये पिंजरा जो था ये फैल रहा है। हाँ सर। कहां फैल रहा है? आगे पीछे फैल रहा है कि नहीं फैल रहा? हाँ सर। तो ई आई सी एम में जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, किसमें? ई आई सी एम में जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तो हमारा जो वक्षीय पिंजरा जो होता है, वो वक्षीय पिंजरा जो होता है, वो वक्षीय पिंजरा जो होता है वो फैलता है। हाँ सर। वो वक्षीय पिंजरा जब फैलता है तो हमारा जो वक्षीय आयतन जो होता है, वक्षीय आयतन जो होता है, हमारे वक्षीय आयतन यानी ये वक्ष वाला भाग है, इसके अंदर जो वॉल्यूम है वो भी फैलेगा। हाँ सर, वो भी फैलेगा। हाँ सर, वक्षीय आयतन बढ़ेगा। वक्षीय आयतन जब बढ़ता है तो अब आप मुझे बताइएगा उसके अंदर जो फेफड़े होंगे वो भी तो फैलेंगे। हाँ सर, फेफड़े फैलेंगे। अब हमारे फेफड़े जो होंगे, अब हमारे फेफड़े जो होंगे अगर वो फैलेंगे तो वो कहां पर फैलेंगे? वो ऊपर नीचे फैलेंगे कि आगे पीछे फैलेंगे? जरा दिमाग लगा, ये कहां पर फैलेंगे? ऊपर नीचे के आगे पीछे? सर आगे पीछे, यानी अधर पृष्ठ भाग पे क्या होते हैं सर? फैलते हैं। कहां पर? डोर्सो वेंट्रल एक्सिस पर क्या होते हैं सर? ये फैलते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ई आई सी एम मसल्स जो होती हैं इनके कॉन्ट्रैक्शन से हमारे फेफड़े कहां पर फैलते हैं सर? हमारे अधर पृष्ठ भाग पे फैलते हैं। जबकि डायाफ्राम के चपटे होने से हमारे फेफड़े कहां फैलते हैं सर? अग्र और पश्चिम भाग में फैलते हैं। तो फेफड़ों को ऊपर नीचे से फैलाने के लिए डायाफ्राम, आगे पीछे से फैलाने के लिए ई आई सी एम। डन।
सर ये आईआईसीएम क्या कार्य करती है, ये अभी थोड़ी देर में हम बात करेंगे। ये थी हमारी कौन सी मसल सर? ये हमारी मसल्स थी। कौन सी? अंतरपर्शुक मांसपेशियां थी। आईआईसीएम क्या करेगी वो अभी थोड़ी देर में हम बात करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करने वाले हैं संवातन की क्रियाविधि। संवातन यानी इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन की प्रोसेस पढ़ने वाले, बहुत सिंपल तरीके से आराम से ये चीज समझ आ जाएगी। हाँ जी, चले आगे बढ़ते हैं। कौन सी प्रोसेस? संवातन की क्रियाविधि यानी हमारे Breathing की प्रोसेस पढ़ने वाले हैं। संवातन मींस Breathing की प्रोसेस पढ़ने वाले हैं। आइएगा देखिए, संवातन की Breathing पढ़ने से पहले भैया ये हमारी स्लाइड खत्म हो गई है, जो हम आज टोटल तीन स्लाइड लेकर गए हैं, जिसमें से ये पहली स्लाइड हमारी खत्म हो चुकी है। अब हमें दूसरी स्लाइड खोलनी पड़ेगी। एक सेकंड रुक जाओ, दूसरी स्लाइड संवातन की क्रियाविधि खुल जाओ, सिम सिम खोलो, खुल जा खुल जा खुल जा खुल जा खुल जा। हम्म, संवातन की क्रियाविधि, एक सेकंड रुक जाओ, बस खोलने दो इसको स्लाइड को। खुल जा जाने मन, आ गई। चलो क्या पढ़ने वाले हैं? संवातन की क्या देखने वाले हैं सर? क्रियाविधि देखने वाले हैं। संवातन जो होता है दो स्टेप्स होते हैं संवातन के, Breathing के। एक होता है इंस्पिरेशन, एक होता है एक्सपिरेशन। एक होता है इंस्पिरेशन और एक होता है सर एक्सपिरेशन। मैंने कहा बहुत बढ़िया, एक इंस्पिरेशन और एक एक्सपिरेशन, ठीक है। इंस्पिरेशन जिसको हम अंतःश्वासन बोलते हैं, एक्सपिरेशन जिसको हम निश्वासन या उच्च श्वासन बोल देते हैं या बाह्य श्वसन बोल देते हैं, ठीक है जी। तो इंस्पिरेशन यानी अंतः श्वासन और एक्सपिरेशन बाह्य श्वासन, ठीक है। वायु बाहर निकालना एक्सपिरेशन, वायु अंदर खींचना इंस्पिरेशन, ठीक है। अब ये दोनों करने के लिए क्या पढ़ना पड़ेगा, किस तरीके से पढ़ना पड़ेगा, समझने की कोशिश करना। मैं बहुत सिंपल तरीके से यहां पर श्वसन के दो चरण बता रखे, एक होता है अंतःश्वसन और एक होता है उच्च श्वसन, उच्च श्वासन यानी <coughs> एक्सपिरेशन, ठीक है। <coughs> यहां पर चीजें दे रखी है, उसको अभी हम देख लेंगे किस तरीके से होता है। ये सारी की सारी चीजें यहां पर समझाई हुई हैं। <coughs> ये डायग्राम अभी दिखाना है, सब कुछ बताना है, <coughs> सारी चीजें आपको बतानी है। लेकिन उससे पहले ये <coughs> एनसीईआरटी में डायग्राम, डायग्राम दे रखा था, ये देखिएगा।
<coughs> इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन समझने से पहले दो तीन चीजें उसको समझना पड़ेगा। देखिए इंस्पिरेशन, सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे सर? इंस्पिरेशन की बात करेंगे। इंस्पिरेशन यानी अंतःश्वसन, यानी वायु को अंदर खींचना, ठीक है। वायु अंदर जा रही है, हाँ सर वायु अंदर चली गई है। अपने आप जा सकती है क्या वायु? नहीं सर, हमें लेनी पड़ रही है। हम कैसे ले पा रहे हैं? हम कैसे वायु को अंदर खींच रहे हैं? एनर्जी खर्च कर रहे हैं? पहले तो जरा सोचना, क्या इंस्पिरेशन में एनर्जी खर्च होगी? आप बोलेंगे हाँ सर कर रहे हैं। मैंने कहा कहां कर रहे हो? क्या ये एक एक्टिव प्रोसेस है? क्या ये एक सक्रिय प्रक्रिया है? यहां पर एनर्जी खर्च होती है? आपने बोला हाँ होती है। मैंने कहा कहां होती है? अरे मांसपेशियों के संकुचन में होती है। कैसे होती है? आराम से सुनना। देखिए अगर वायु अंदर जानी है, बाहर से अंदर जानी है, वायु अगर बाहर से अंदर जाएगी तो बाहर उसका दाब ज्यादा होएगा कि अंदर दाब ज्यादा होएगा? ऑब्वियस सी बात है, वातावरण में उसका दाब क्या होएगा सर? ज्यादा होएगा। वातावरण जो होएगा उस वातावरण में वायु का दाब जो होएगा, वायु दाब जो होएगा वो क्या होएगा सर? ज्यादा होएगा। हाँ सर, भाई वातावरण से अंदर जानी है तो बाहर दाब ज्यादा, अंदर फेफड़ों के अंदर दाब कम, तभी तो बाहर से अंदर जाएगी। हाँ सर, तो फेफड़ों के अंदर यानी अंतरा फुफ्फुसीय दाब जो होएगा, यहां पर दाब किसकी बात कर रहे हैं? वायु की। क्या होएगा सर? कम होना चाहिए, तभी तो वायु कहां से कहां जाएगी सर? वातावरण से फेफड़ों के अंदर जाएगी, तभी तो वातावरण से फेफड़ों के अंदर जाएगी। हम बोलेंगे इंस्पिरेशन हो गया। हाँ सर, अब बात आ रही है हम अपने फेफड़ों के अंदर, ये हमारे फेफड़े हैं, इन फेफड़ों के अंदर वायु के दाब को कैसे कम करें? वायु का दाब हमारे फेफड़ों के अंदर कम कैसे होएगा? भाई वातावरण में जो वायु का दाब है वो तो ज्यादा है, हम उसको बदल नहीं सकते, हम तो अपने अंदर बदल सकते हैं। अब अपने अंदर किस में बदले सर? हमारे फेफड़ों में बदल सकते हैं। फेफड़ों के अंदर अगर मैं फेफड़ों के अंदर वायु के दाब को कम कर दूं तो ऑटोमेटिकली हमारे वातावरण का दाब ज्यादा हो जाएगा, वातावरण से वायु कहां आ जाएगी सर? अंदर आ जाएगी। अब फेफड़ों के अंदर दाब कैसे कम करें? बहुत सीधा सा तरीका है दोस्त। ये एक छोटा सा कमरा है, जिस छोटे से कमरे के अंदर मैंने यहां पर 100 लोगों को घुसेड़ दिया या 1000 लोगों को घुसेड़ दिया, जिसकी क्षमता थी कितनी? 500 लोगों की क्षमता थी, मैंने यहां 1000 लोगों को घुसेड़ दिया है। अब आप मुझे बताइए, एक्स्ट्रा जब मैं यहां पर 500 लोगों बैठा दिए, जैसे होता है ना बस में जाते हैं ना, बस की कैपेसिटी जैसे आप लोगों ने देखा होगा <coughs> जो हमारी सरकारी बसें होती है उसकी कैपेसिटी होती है कितनी, 40 से 50 लोग बैठाने की, सीटें बैठाने की, लेकिन ठूस ठूस के जब हम बैठ जाते हैं तो दीवारों पर ऐसे ऐसे दीवारों पर दाब लगाते हैं कि नहीं लगाते हैं, एक दूसरे पर दाब लगाते हैं, दीवारों पर दाब लगता है कि नहीं लगता? हाँ बिल्कुल उसी तरीके से यहां पर क्षमता कितनी बैठाने की थी, 500 को बैठाने की थी, लेकिन 1000 को बैठा दिया, तो वो जो 1000 जो होंगे उनमें से जो इतने भी एक्स्ट्रा हमने डाले हैं, क्या वो इस दीवार पर दाब लगाएंगे? हमको निकालो, हमको जबरदस्ती बैठा दिया है ना। हाँ सर, लेकिन वहीं अगर मैं तेरे से बोलूं कि भैया मैंने ये कमरा बड़ा कर दिया, ये कमरा अगर मैंने बड़ा कर दिया और इस कमरे के अंदर अब कैपेसिटी है कितने लोगों की, पांच हजार लोगों की, और मैं यहां पर हजार लोग बैठा रहा हूं, और यहां पर मैंने मूवी लगा दी, यहां पर कौन सी, कोई सी भी मूवी लगा दी है, यहां पर मैंने मूवी लगा दी, कैपेसिटी कितनी थी सर, पांच हजार लोगों को बैठाने की थी, हजार लोग बैठा दी। क्या हजार लोग दीवारों पर दाब लगाएंगे कि हमको निकालो हमको निकालो? नहीं ना, नहीं लगाएंगे ना। तो दाब कब लगेगा, अंदर की तरफ दाब कब लगेगा, जब इसका आयतन क्या होएगा सर, कम होएगा, तो अंतः दाब जो होएगा वो बढ़ेगा। अगर आप आयतन बढ़ा दोगे, अगर आप आयतन बढ़ा दोगे तो अंदरूनी दाब जो होएगा, अंतः दाब जो होएगा, इंटरनल प्रेशर जो होएगा, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। क्या इतना सा कंसेप्ट समझ में आ गया? इस कंसेप्ट में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं थी? हाँ भाई, देव राजपूत, सूफिया नाज, सूफिया नाज, समझ में आया तुमको? हम तो देखते नहीं है, बीच बीच में देख लेते कौन बातें कर रहा है। हाँ भाई महक खानम, मैं ठीक हूं, तू कैसी है सूफिया? ए सूफिया कैसी है? मैं ठीक हूं। पीडीएफ कहां पर मिलेगी? टेलीग्राम के चैनल पर। हाँ भाई, हाँ जी, समझ में आ रहा है? शौर्य केसरी, डन। इतना सा कंसेप्ट समझ में आ गया। यानी आप किसी चीज के आयतन को अगर छोटा कर दोगे, उसका वॉल्यूम कम कर दोगे, तो उसके अंदर इंटरनल प्रेशर बढ़ जाएगा। आप उसी चीज का वॉल्यूम बढ़ा दोगे तो इंटरनल प्रेशर कम हो जाएगा। अब यही कंसेप्ट फेफड़ों में लगा। अगर फेफड़े छोटे हो जाएंगे, ये हमारे फेफड़े हैं, ये हमारे फेफड़े एक इस कंडीशन में, एक इस कंडीशन में है, मान ले ये हमारा फेफड़ा जो था, फाफड़ा नहीं है फेफड़ा है, ये हमारा फेफड़ा जो है, ये फेफड़ा छोटा, ये फेफड़ा बड़ा है। इस फेफड़े में जरा सोच, इस फेफड़े का, इस फेफड़े का आयतन जो है अगर छोटा हो गया, फेफड़ा सिकुड़ गया, तो जरा सोच इसके अंदर जो दाब होएगा, जिसको हम फुफ्फुसीय दाब बोल सकते हैं, हाँ सर, अंतः फुफ्फुसीय दाब बोल दूं, हाँ सर, मुझे बताओ अंतःफुफ्फुसीय दाब बढ़ेगा कि कम हो जाएगा? सर बढ़ जाएगा। वहीं अगर मैं यहां पर बात करूं कि भैया यहां पर अगर आयतन, आयतन अगर यहां पर बढ़ जाएगा तो दाब यहां पर घट जाएगा। अब आप मुझे बताओ, अगर मुझे इंस्पिरेशन करना है तो मेरे को फेफड़ों के अंदर जो दाब है, फेफड़ों के अंदर वायु का जो दाब है उसे घटाना है, तो फेफड़ों के अंदर वायु के दाब को घटाने के लिए मुझे फेफड़ों को क्या करना पड़ेगा? फैलाना पड़ेगा कि सिकोड़ना पड़ेगा? सर फेफड़ों को फैलाना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? फेफड़ों को फैलाना पड़ेगा। फेफड़े फैलेंगे तो अंदर दाब कम हो जाएगा, दाब अगर अंदर कम हो जाएगा तो बाहर वातावरण में ज्यादा हो जाएगा, वातावरण में ज्यादा हो गया तो वातावरण से वायु कहां आ जाएगी? सर फेफड़ों के अंदर आ जाएगी। खत्म खल्लास, इतनी सी बात थी। अब सीधी सी बात आ रही है, सर फेफड़ों को फैलाना है तो कैसे फैलाएं? तो मैंने कहा ऊपर नीचे से फैला, आगे पीछे से फैला। ऊपर नीचे से फैलाने के लिए कहां से सर? अग्र पश्च सतह से, अग्र पश्च, अग्र पश्च सतह से फैलाने के लिए कौन जिम्मेदार सर? डायाफ्राम। और ऊपर नीचे से तो फैला दिया, अब आगे पीछे से फैलाने के लिए यानी अधर पृष्ठ से फैलाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल सर? अधर पृष्ठ से फैलाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल सर? EICM। तो मेरे भाई तेरा EICM और डायाफ्राम में क्या होएगा? जब कॉन्ट्रैक्शन होएगा, जब संकुचन होएगा, क्या होएगा? कॉन्ट्रैक्शन, संकुचन होएगा, तो अग्र पश्च सिरा जो होएगा आगे ऊपर नीचे से फैल जाएगा, EICM से क्या हो जाएगा? आगे पीछे से फैल जाएगा, हमारा फेफड़ा फैल जाएगा। फेफड़ा अगर हमारा फैल गया, बड़ा हो गया, तो उसका आयतन बढ़ जाएगा, तो उसके अंदर दाब कम हो जाएगा। दाब उसके अंदर अगर कम हो गया वायु का, तो वातावरण में दाब बढ़ जाएगा, वातावरण में दाब बढ़ गया तो वातावरण से वायु कहां आ जाएगी? अंदर आ जाएगी। अब आप मुझे बताइए, इस प्रक्रिया को हम बोलेंगे इंस्पिरेशन। क्या इस प्रक्रिया में मसल्स के अंदर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है? हाँ सर। कौन सी मसल में सर? डायाफ्राम की मसल में, EICM की मसल में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। तो ये इंस्पिरेशन प्रोसेस जो होता है, जो लगभग दो सेकंड के आसपास का होता है, ये एक एक्टिव प्रोसेस होती है, ये एक सक्रिय प्रक्रिया होती है। कैसी होती है? ये एक सक्रिय प्रक्रिया होती है। बोलिए, यहां तक की बात समझ में आ गई है? कोई कंफ्यूजन तो नहीं था? यहां तक चीज क्लियर है? डंडना डंडन। एक बार जरा कमेंट सेक्शन में जितने भी बच्चे यहां पर पढ़ रहे हैं, रुके हुए हैं, एक बार जरा हमको फटाफट चैट सेक्शन में जल्दी से बताइए, यहां तक की बात आपको क्लियर है? मैं देख रहा हूं यहां तक की बात आपको समझ में आ गई है तो जरा जल्दी से मुझे बताइए।
हाँ जी, यहां तक की बात। सर उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण, अब देख होएगा तो बिल्कुल करा दूंगा, बाकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैं कराऊंगा, ठीक है जी, डन। ये था इंस्पिरेशन। अब बात करते हैं सर एक्सपिरेशन की। बेटा एक्सपिरेशन जो होता है, आप मुझे बताइए उस एक्सपिरेशन में वायु को बाहर निकालना है तो फेफड़ों को मैं फेफड़ों को फैलाऊंगा कि सिकोड़ूंगा? सोच, एक्सपिरेशन में मेरे को क्या करना है सर? फेफड़ों से, फेफड़ों से वायु को वातावरण में डालना है। अब वातावरण में अगर डालना है तो वातावरण के अंदर दाब कैसा होएगा सर? कम होना चाहिए। और फेफड़ों के अंदर वायु का दाब क्या होना चाहिए सर? ज्यादा होना चाहिए। फेफड़ों के अंदर वायु का दाब, फेफड़ों के अंदर वायु का दाब ज्यादा कब हो जाएगा? दाब, दाब, दाब ज्यादा कब हो जाएगा? दाब ज्यादा कब हो जाएगा? जब फेफड़े सिकुड़ जाएंगे। फेफड़े सिकुड़ेंगे कब? जब फेफड़े अपनी नॉर्मल पोजीशन पर आएंगे। नॉर्मल पोजीशन पर कैसे आएंगे सर? हमारा डायाफ्राम गुंबद हो जाएगा। सो डायाफ्राम गुंबद हो गया, फेफड़े सिकुड़ गए। हमारा ये जो वक्षीय पिंजरा जो था वापस से अपनी सामान्य आकृति में आ गया, फेफड़े आगे पीछे से अंदर हो जाएंगे, सिकुड़ जाएंगे। तो कुल मिलाकर हमारे फेफड़े जो हैं वो अगर सिकुड़ जाए, यानी अपनी सामान्य परिस्थिति में आ जाए, सिकुड़ जाए, सिकुड़ जाएंगे तो सीधी सी बात है दाब बढ़ जाएगा, तो वायु बाहर चली जाएगी। अब बात आ रही है सिकुड़ेंगे कैसे? ऑटोमेटिक सी बात है, हमारा EICM और हमारा डायाफ्राम, हमारा EICM और हमारा डायाफ्राम, तो इसमें कॉन्ट्रैक्शन कराएगा या इनको रिलैक्स कर देगा? सर ये रिलैक्स हो जाएंगे, ये अपनी सामान्य स्थिति में आ जाएंगे, डायाफ्राम गुंबद हो जाएगा, EICM में रिलैक्सेशन आ जाएगा, तो हमारी उरोस्थि, हमारी पसलियां सामान्य परिस्थिति में आ जाएंगी, फेफड़े सिकुड़ जाएंगे, यानी कुल मिलाकर इन दोनों मसल्स में रिलैक्समेंट हो जाएगा, डायाफ्राम सामान्य स्थिति में, EICM सामान्य स्थिति में, फेफड़े सिकुड़ जाएंगे, फेफड़े सिकुड़ जाएंगे, वायु का दाब बढ़ जाएगा, वायु का दाब बढ़ जाएगा, वातावरण में दाब कम हो जाएगा, तो फेफड़ों से वायु कहां चली जाएगी? बाहर चली जाएगी। तो जरा सोच, क्या एक्सपिरेशन में कोई एनर्जी खर्च होएगी? नहीं सर, मसल्स रिलैक्स हो रही हैं दोस्त। क्या यहां पर मसल्स में कोई कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है? नहीं सर, रिलैक्सेशन हो रहा है। तो ये प्रक्रिया कैसी होती है गुरु? ये एक निष्क्रिय प्रक्रिया होती है, याद रखना। कैसी प्रक्रिया होती है? ये एक निष्क्रिय प्रक्रिया होती है। कैसी प्रोसेस होती है? निष्क्रिय प्रक्रिया होती है। बताइए जनाब, यहां तक की बात में किसी को कोई दिक्कत? यहां तक की बात में चीज समझ में आ गई है? यहां तक डन डन आ डन डन, आगे बढ़े, कोई तकलीफ तो नहीं थी? चलें आगे। हाँ जी दस मिनट का ब्रेक नहीं भाई सब, कोई ब्रेक व्रेक नहीं है, नौ बजे तक क्लास चलेगी जितना भी अपन कर पाएंगे, ठीक है। हाँ जी, डन। चलिए जी, यहां तक की बात। इंस्पिरेशन एक्टिव प्रोसेस होती है, ये मैंने आपको सारा बता दिया। एक्सपिरेशन इनएक्टिव प्रोसेस होती है, पैसिव प्रोसेस होती है, ये मैंने आपको बता दिया है। डन। अब बात आ रही है, मैं आपसे बोल रहा हूं आप एक्शन देखना और बदले में मेरे को रिएक्शन देना कमेंट सेक्शन में देखना, आप मुझे बताना। इंस्पिरेशन हुआ तो ये वाला पूरा पिंजरा फैल रहा है, हाँ सर, हो रहा है ना, हाँ सर। एक्सपिरेशन में अपनी सामान्य स्थिति में जा रहा है, हाँ सर। अब मेरे को अगर बलपूर्वक अगर एक्सपिरेशन करना है, बलपूर्वक फोर्सफुली बाहर निकालनी है वायु को, ये वाला पिंजरा बाहर जा रहा था या सामान्य परिस्थिति से भी और अंदर सिकुड़ रहा था? सोच, मेरे को बलपूर्वक बाहर निकालनी है वायु, यानी फेफड़ों के अंदर जो वायु है उसमें से निकाल देनी है, जो फेफड़ों के अंदर वायु है उसको और निकालना है, तो फेफड़ों को और सिकोड़ना पड़ेगा, हाँ सर, फेफड़ों को और सिकोड़ना पड़ेगा। तो ये हमारी उरोस्थि, ये हमारी पसलियां अंदर की तरफ और अंदर जाएंगी या नहीं जाएंगी, और अंदर जाएंगी या नहीं जाएंगी, और अंदर जाएंगी या नहीं जाएंगी, हाँ सर। ये करने के लिए यानी बल पूर्वक एक्सपिरेशन करने के लिए, बलपूर्वक एक्सपिरेशन करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? डायाफ्राम नहीं होता है, आईआईसीएम होता है। और ये आईआईसीएम कौन थी? इंट्रा इंटरकोस्टल मसल्स थी। यही चीज यहां पर लिखी हुई थी दोस्त कि इंट्रा इंटरकोस्टल मसल्स जो होती हैं, कौन सी? हमारी <coughs> हमारी अंत, अच्छा वो मसल्स वहां पर उस पिछली स्लाइड में रह गई है। आईआईसीएम जो मैंने आपको बताई थी, एक ईआईसीएम एक आईआईसीएम। आईआईसीएम किस चीज में हेल्प करती है सर? बलपूर्वक बाह्य श्वसन में, यानी फोर्सफुल एक्सपिरेशन में हेल्प करती है। बोलिए जनाब, यहां तक की बात हम्म क्लियर है? चले आगे। हाँ जी, डन, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा यहां पर। अब ये जो इंस्ट्रूमेंट आपको दिखाई दे रहा है, इस इंस्ट्रूमेंट को हम क्या करते हैं, इस इंस्ट्रूमेंट का हम क्या करते हैं, इस इंस्ट्रूमेंट इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है स्पायरोमीटर। और इस स्पायरोमीटर से हम क्या पता लगाते हैं? कुछ वॉल्यूम्स पता लगाते हैं। किस चीज के वॉल्यूम? कि भैया हमारे फेफड़ों के अंदर कितने आयतन में वायु आ रही है, कितने आयतन में वायु निकल रही है, कितने आयतन में बलपूर्वक निकल रही है, कितने आयतन में बलपूर्वक अंदर आ रही है, कितने फेफड़ों के अंदर रह जाती है। ये सारी चीजें हम पता करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? एक इंस्ट्रूमेंट का। इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है स्पायरोमीटर। और इस स्पायरोमीटर से हम क्या पता लगाते हैं बेटा? इस स्पायरोमीटर से, ये मैंने आपको बता दिया, इस स्पायरोमीटर से हम पता लगाते हैं आयतन, नॉट क्षमताएं। याद रखना, क्षमताएं हम पता नहीं लगाते, NEET में क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखना। क्या कि हम यहां पर कुल मिलाकर चार प्रकार के आयतन पढ़ेंगे और पांच प्रकार की क्षमताएं पढ़ेंगे। ये जो चार प्रकार के आयतन जो हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, इन आयतन का पता लगाने के लिए इंस्ट्रूमेंट जो यूज में लिया जाता है उसका नाम क्या होता है? स्पायरोमीटर। जबकि उन्हीं आयतनों से हम रिलेशनशिप निकालकर क्या पता लगाते हैं? क्षमताएं पता लगाते हैं, हमारे फेफड़ों की क्षमताएं। अब कितने प्रकार के आयतन हमें देखने हैं? यहां पर चार प्रकार के हमें आयतन देखने हैं। सबसे पहला है ज्वारीय आयतन, दूसरा है अंतःश्वसन सुरक्षित आयतन, तीसरा है बाह्य श्वसन सुरक्षित आयतन, चौथा है अवशिष्ट आयतन। इनको हम पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम फुफ्फुसीय क्षमताएं देखेंगे, पांच प्रकार की होंगी। सबसे पहले होगी अंतःश्वसन क्षमता जिसको हम इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, फिर होएगा निःश्वसन क्षमता जिसको हम एक्सपिरेटरी कैपेसिटी बोलेंगे, फिर क्रियाशील अवशिष्ट आयतन एफआरसी कहलाएगा, फिर उसके बाद जैव क्षमता जिसको हम वाइटल कैपेसिटी बोलेंगे, और फिर आएगा कुल फुफ्फुसीय क्षमता जिसको हम टोटल लंग कैपेसिटी बोलते हैं, टीएलसी बोलते हैं। ये तीन, सॉरी पांच क्षमताएं हैं, चार प्रकार के आयतन हैं, ये हमें पढ़ने हैं। आइए एक एक करके यहां पर फटाफट निपटाते हैं इनको जल्दी से। पहले हम चार प्रकार के आयतन देख लेते हैं, एक ही बार में आयतन को पढ़ना, एक ही बार में समझना। मेरे भाई ये मेरा फेफड़ा है, इस फेफड़े के अंदर हमेशा याद रखना 2300 ml, 2300 ml वायु फेफड़ों के अंदर भरी रहती है। ये 2300 ml जो फेफड़ों के अंदर भरी हुई है वायु, इसको हम क्या बोलते हैं सर? एफआरसी बोलते हैं। क्या होता है एफआरसी? अभी कुछ मत पूछना एफआरसी क्या होता है, अभी बताऊंगा। अभी सीधा याद रखना एफआरसी क्या है, वो वो वॉल्यूम है यहां पर जो, मतलब एफआरसी क्या है, एक कैपेसिटी है हमारे फेफड़ों की क्षमता। ध्यान से सुनना, एफआरसी क्या है, एक क्षमता है हमारे फेफड़ों की 2300 ml वायु को रखने की क्षमता, एक तरीके से इतना याद रखना। अभी सिर्फ इतना याद रखना, एफआरसी का मान कितना होता है, 2300 ml होता है। क्या होता है एफआरसी अभी आएगा। अब मैंने बोला, मैंने बोला मैंने ना नॉर्मल वायु अंदर खींची, नॉर्मल वायु बाहर निकाल दी। हाँ हाँ, नॉर्मल वायु अंदर गई, नॉर्मल वायु बाहर निकल गई। तो नॉर्मल वायु जब अंदर जाती है, ये सामान्य आयतन में जब एयर अंदर जाती है तो लगभग 500 ml अंदर जाती है और 500 ml निकल जाती है। तो 500 ml जो अंदर जाती है उसको हम क्या बोलते हैं? नॉर्मल इंस्पिरेशन। एनआई का मतलब है नॉर्मल इंस्पिरेशन। आपसे कोई पूछे एनआई कौन है तो याद रखना नॉर्मल इंस्पिरेशन, ठीक है। और एनई का मतलब क्या है? नॉर्मल एक्सपीरेशन, ठीक है। तो सामान्य सामान्य संवातन नॉर्मल Breathing में 500 ml अंदर जा रही थी, 500 ml बाहर निकल गई। ये जो आयतन जो होता है, इस आयतन को हम क्या बोलते हैं सर? ज्वारीय आयतन बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं? टीवी बोलते हैं, ज्वारीय आयतन बोलते हैं। तो टीवी टीवी जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम, हिंदी में बोलते हैं ज्वारीय आयतन। क्या बोलते हैं? ज्वारीय आयतन। क्या है? नॉर्मल Breathing के दौरान, कब बेटा? नॉर्मल Breathing के दौरान, सामान्य संवातन के दौरान जब हम सामान्य रूप से वायु अंदर लेते हैं और सामान्य रूप से वायु बाहर छोड़ रहे हैं, तो वो आयतन जो अंदर आ रहा है या वो आयतन जो बाहर जा रहा है, नॉर्मल इंस्पिरेशन में या नॉर्मल एक्सपिरेशन में जो आयतन एयर का जो अंदर आ रहा है या बाहर जा रहा है, उसको हम बोलते हैं टीवी। डन, ये था पहला। नेक्स्ट, कोई तकलीफ तो नहीं थी? ठीक है सर। देखो अब दूसरा समझना, दूसरा जो है वो क्या है। अब मैंने बोला मेरे भाई, मैं अब नॉर्मल वायु लेने के बाद नॉर्मल वायु मैंने छोड़ दी है, जैसे मैंने नॉर्मल एक्सपिरेशन कर दिया, अब इसके बाद में मैं बलपूर्वक क्या करूँगा? इंस्पिरेशन करूँगा। क्या बोला मैंने? नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, नॉर्मल एक्सपिरेशन कर दिया, अब मैं क्या करूँगा? बलपूर्वक एक्सपिरेशन करूँगा। यहाँ पर नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ पर ले ले। देख, पहला, पहला टीवी तेरे को समझ में आ गया, टाइडल वॉल्यूम 500 एमएल अंदर गई, 500 एमएल बाहर चली गई, बाह्य सामान्य बाह्य श्वसन, सामान्य अंत्य श्वसन, इसको हमने बोल दिया टीवी। मैंने कहा ठीक है। दूसरा, दूसरा जो है उसको हम बोलते हैं क्या बेटा? आईआरवी। दूसरा जो उसको हम क्या बोलते हैं? आईआरवी। सर ये आईआरवी क्या होता है? इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होता है, अंत्य श्वसन सुरक्षित आयतन होता है। ये क्या होता है? यहाँ पर इस डायग्राम में देखना आराम से। मैंने बोला मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, मेरे फेफड़ों में वायु आई, मैंने नॉर्मल एक्सपिरेशन किया, मेरे फेफड़ों से वायु चली गई। कितनी रह गई सर? तेईस सौ एमएल। तेईस सौ एमएल मेरे फेफड़ों में हमेशा रह रही है। 500 आई, 500 चली गई, 500 आई, 500 चली गई। ठीक है, जैसे ही 500 चली गई, नॉर्मल एक्सपिरेशन जैसे ही मैंने किया, उसके बाद में मेरे से किसने बोला? नंदलाल ने बोला कि सर जैसे ही आप नॉर्मल एक्सपिरेशन कर दोगे उसके बाद में एक काम करो, आप ना बलपूर्वक सांस खींचो। मैंने कहा ठीक है, मैंने बाबा रामदेव बन गया, मैंने बलपूर्वक क्या किया सर? अंत्य श्वसन किया। अब जब मैं बलपूर्वक अंत्य श्वसन करूँगा कब? नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद में। याद रखना इस चीज को, क्या? नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद में, नॉर्मल इंस्पिरेशन के बाद में नहीं। अरे पहले नॉर्मल इंस्पिरेशन करेगा, सामान्य वायु खींचेगा, उसको निकालेगा भी तो सही ना, उसके बाद में ही तो बलपूर्वक करेगा ना, ऐसे थोड़ा ना ऐसे थोड़ा ना कर रहा है। पहले हमने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, नॉर्मल एक्सपिरेशन किया, अब उसके बाद में हम बलपूर्वक खींचेंगे। अब जितने भी हम खींचेंगे वायु टोटल जो अंदर आ रही है, कितनी आ रही है सर? 500 एमएल तो वो आ रही थी, कौन? टीवी नॉर्मल वाली आ रही थी, और उसके अतिरिक्त जो आएगी, उसके एक्स्ट्रा में जो आएगी, इसके अलावा 500 एमएल के अलावा जो आएगी, एक्स्ट्रा जो आएगी, वो कितनी आ सकती है? ढाई हजार से तीन हजार एमएल और अतिरिक्त आ सकती है। तो वो जो एक्स्ट्रा जो आ रही है ना, वो जो एक्स्ट्रा वॉल्यूम आ रहा है एयर का टीवी के अलावा, वो कहलाता है क्या? I R V. बोलो जी, क्लियर है? फिजा, शफीक, समझ में आ गया यहां तक की बात? डन। इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, हाँ जी। अरे कितने बालक भेजोगे रे? <laughs> अरे सारे दुनिया के स्पैमर यहीं आ गए हैं क्या? हाँ भाई, हाँ भाई, डन, क्लियर है, समझ में आ गया? समझ में आ गया? लाइक कर दो सभी, वेल डन। कोई तो है जो यहां पर सोचता है। चलो जी, अच्छी बात है भाई। देख लो वहां पर बालक और बालक कह रहे हैं कि लाइक कर दो सेशन को। सर स्पैमर्स को भेज दो। नहीं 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 नहीं, इनके मालिक जो है इनको दो रुपया कब देंगे? जब ये कछु स्पैम कर लेंगे उसी के बाद ही तो इनको प्रतिदिन का दो रुपया मिलता है। तो इनको स्पैम करने दो, दो रुपया कमाने दो, इनको करने दो बेटा। हाँ जी, चलें आगे बढ़े। सर फैमिली फ्रॉग पढ़ा दीजिए। कौन सी फैमिली फ्रॉग? अच्छा फैमिली अलग लिख रहा है, फ्रॉग अलग लिख रहा है। हाँ फैमिली फ्रॉग पढ़ा दूंगा। ये चैप्टर के बाद में एक काम करेंगे अपन, सैटरडे को फ्रॉग पढ़ लेते हैं। जे बात तूने बहुत बड़ी बात कर दी यार। हम फ्रॉग पढ़ लेंगे सैटरडे को, हम फ्रॉग पढ़ लेंगे। बोलो तो सैटरडे को फिक्स्ड है, शनिवार को शनिवार राती मुझे नींद नहीं आती। क्यों? क्योंकि मैं फ्रॉग पढ़ाती। हाँ भाई, तो शनिवार को हम क्या पढ़ेंगे? फ्रॉग पढ़ेंगे, बस फैमिली फ्रॉग।
कॉकरोच भी पढ़ेगा ना, कॉकरोच एक साथ नहीं हो पाएगा, एक ही चीज पढ़, या तो फ्रॉग पढ़ या कॉकरोच पढ़। सैटरडे स्पेशल। चलो जी सर 10 मिनट का गैप दे दो यार, अभी रुक जा मेरे भाई। अच्छा एक चीज तो मैं बताना भूल गया, जितने भी बालक यहां पर रुके हुए हैं, टिके हुए हैं, भाई साहब कल इवेंट देख रहे हो कि कल 12 बजे भी क्लास है आपकी। कौन से चैप्टर के क्वेश्चन है जरा देख लेना, थंबनेल आपको दिख रहा होगा यूट्यूब पर। कल 12 बजे भी क्लास है क्वेश्चन प्रैक्टिस की। एक तो तंत्रिकीय नियंत्रण और समन्वय आपको बता दिया था, और अंतःस्रावी तंत्र यानी रासायनिक समन्वय और एकीकरण, केमिकल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, वो जो ह्यूमन फिजियोलॉजी के लास्ट के जो दो चैप्टर बच गए हैं उनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है ना। तो कल 12 बजे हमारा जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है, क्वेश्चंस की जो प्रैक्टिस होती है, है ना, वो वाली क्लास कल 12 बजे होएगी, ठीक है, ओके। तो हम सैटरडे को फ्रॉग पढ़ेंगे बेटा, क्योंकि फ्रॉग कंपैरेटिवली ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ना जाने इसके ऊपर कितनी जद्दोजहद हो चुकी है, कितनी बातें हो चुकी हैं। Frog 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 frog, है ना। कॉकरोच भी पढ़ लेंगे, फ्रॉग भी पढ़ लेंगे, अभी सैटरडे को हम फ्रॉग पढ़ेंगे। चलिए जनाब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फटाफट आ जा मेरे भाई। हाँ जी, तो आईआरवी समझ में आ गया, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा ईआरवी क्या है मेरे भाई? मैंने आपसे बोला, मैंने बोला मैं नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, मैंने नॉर्मल एक्सपिरेशन किया। अब नॉर्मल एक्सपिरेशन, सॉरी, मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, अब मैं बलपूर्वक, एक सेकंड, मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, इधर देखना, मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, ध्यान से सुनना, मैंने क्या किया, नॉर्मल एक्सपिरेशन, 500 एम एल आई, हाँ सर। मेरे फेफड़ों में कितनी ऐड थी ऑलरेडी, फेफड़ों में कितनी थी सर, 2300 थी, जिसको हमने एफआरसी बोला। 500 आई, 2300 अंदर है, टोटल मिलकर कितनी हो गई सर, 2800 एम एल हो गई। हो गई इतनी सिंपल सी कैलकुलेशन। मेरे फेफड़ों में 2300 एम एल है, हाँ सर, अंदर गई, हाँ सर, कितनी गई, 500, 500 और 2300 कितनी हो गई, 2800, ठीक है। फिर मेरे को नंदलाल ने बोला क्या करो सर, जोर से सांस छोड़ो। मैंने कहा <laughs> क्या करो, जोर से सांस छोड़ दो। अब जब मैं बलपूर्वक एक्सपिरेशन करूंगा तो उस बलपूर्वक एक्सपिरेशन में मेरा 500 एमएल तो निकलेगा ही निकलेगा। कौन सा, ये टीवी तो निकलेगा ही निकलेगा, हाँ सर टीवी तो निकलेगा ही निकलेगा। और क्या निकलेगा सर, इस 2800 में से 500 जो था, जो नॉर्मल इंस्पिरेशन से आया वो तो निकल गया, यानी ये तो टीवी तो निकल गया, हाँ जी टीवी निकल गई। तो सर टीवी निकलने के बाद में अब टीवी निकलने के बाद में और एक्स्ट्रा जो निकलने वाला है, क्या वो इस 2300 में से निकलेगा या नहीं निकलेगा? लॉजिक लगा, सिंपल सी बात है। 2300 तेरे फेफड़ों में हमेशा है, 500 तूने डाली, तेरे को किसी ने बोला बलपूर्वक छोड़, तूने अब बलपूर्वक जब तू छोड़ेगा, फोर्सफुल एक्सपिरेशन करेगा, बलपूर्वक जब तू वायु को छोड़ेगा, वायु छोड़नी और कुछ नहीं छोड़ना, बलपूर्वक जब तू वायु को छोड़ेगा तो उसमें जो 500 एमएल आई थी वो तो निकल गई। अब एक्स्ट्रा जो निकलनी है क्या वो उस 2300 एमएल में से निकलेगी, क्या वो उस एफआरसी में से निकलेगी? हाँ सर। कितनी निकलेगी? मैंने बोला 1000 से 1100 निकलेगी। तो वो जो टीवी के अतिरिक्त, किसके अतिरिक्त? इस टीवी के अतिरिक्त, इस एक्स्ट्रा, इसके अलावा जो एक्स्ट्रा जो निकली है कितनी, ग्यारह सौ, अ, हजार से 1100 एमएल जो एक्स्ट्रा निकल रही है उसको हमने बोला है ईआरवी। और वो किस में से निकल रही है सर? वो इस एफआरसी में से निकल रही है। तो इस एफआरसी में कितनी बच गई सर? 2300 में से 1000 से 1100 अगर निकल जाएगी, जिसको हम ईआरवी बोल रहे हैं, तो कितनी बच गई सर? 1100 से 1200 एमएल बच गई है। अब जो बच गई है वो क्या कहलाती है? आरवी कहलाती है, रेजिडुअल वॉल्यूम कहलाता है, अवशिष्ट आयतन कहलाता है। बता मेरे भाई, चार प्रकार के तेरे को सीधे सीधे आयतन बता दिए, अब भी, भी तेरे को समझ में नहीं आए, एक डायग्राम सीधा सीधा, 500 गई, 500 निकल गई टीवी, 500 गई, 500 निकल गई सामान्य बाह्य श्वसन के बाद। फिर तेरे से किसी ने कहा जोर से सांस ले, तूने 500 के साथ में जो एक्स्ट्रा खींची, जो एक्स्ट्रा खींच रहा है वो है आईआरवी, जो कितनी थी 2500 से 3000, तो टीवी हो गया, आईआरवी हो गया, डन, ओके सर। तीसरा मैंने बोला मैंने 500 खींच ली, हाँ सर, फेफड़ों के अंदर कितनी थी 2300 जो बची रहती है, जिसको हमने एफआरसी बोला। अब मैंने 500 खींची, 2300 ये थी, 2800 हो गई। किसी ने मेरे को बोला बलपूर्वक निकाल, जब बाबा रामदेव ने आज्ञा दी बलपूर्वक निकाल, जैसे मैंने बलपूर्वक निकाली तो वो जो 500 आई थी वो तो निकल गई, टीवी तो निकल गई, लेकिन उसके अलावा जो एक्स्ट्रा निकल रही है वो कहां से लाऊंगा मैं? मेरे फेफड़ों के अंदर जो बची हुई है उसी में से तो निकालूंगा। कितनी बची हुई है? 2300 बची हुई है, उसमें से ग्यारह हजार से 1100 निकाल दी, तो जो एक्स्ट्रा निकाली बलपूर्वक वो है क्या? ईआरवी। और जो बच गई है फेफड़ों के अंदर वो है आरवी। आरवी मींस अवशिष्ट आयतन, residual volume, ERV means expiratory reserve volume. बोलो जनाब, क्या ये चार प्रकार के आयतन आपको समझ में आ गए हैं? इसमें कोई तकलीफ तो नहीं थी? हम्म, शिवा राजपूत कह रहे सर मजा नहीं आया। देख देखो मजा दिलाता हूं।
आ गया मजा? और किसी को मजा चाहिए? पूरा मजा दिलाएँगे हम तुमको। बोलो बोलो बोलो, और कोई है जिसको मजा चाहिए? पूरा मजा दिलाएँगे तुमको, एक ही बात में, एक ही बार में। मजा नहीं आया। कौन <laughs> कह रहा है सर पलायन वेग दे दिया आपने, पलायन वेग मिल गया। <laughs> हाँ जी, और कोई है जिसको मजा लेना है? इतनी सी बात समझ में आ गई, आ गए मजे। और कैसे समझ में आता है तुमको? 500 अंदर गई, 500 बाहर निकल गई, टीवी। 500 के साथ साथ जो एक्स्ट्रा अंदर जा रही है आईआरवी, 500 के साथ साथ जो बाहर जा रही थी उसमें से जो एक्स्ट्रा बाहर निकालोगे, इसमें से इस बैंक के पास में, फेफड़ों के पास में 23 होता है, इसमें से जो एक्स्ट्रा निकालेगा बलपूर्वक में वो ईआरवी, जो बच जाएगा फेफड़ों में वो आरवी। अब आप मुझे बताइए, क्या ये एफआरसी जो था, क्या ये जो एफआरसी जो मैंने तेरे को बताया, ये एफआरसी जो 2300 एमएल था, इसमें से तू जो बलपूर्वक बाहर निकाल रहा था, एक्स्ट्रा बाहर निकाल रहा था, जिसको मैंने बोला ईआरवी, जो कितना था सर, 1000 से 1100 था, हाँ सर, है ना। और जो बच गया था फेफड़ों के अंदर तूने उसको आरवी बोल दिया, जो कितना था सर, 1100 से 1200 एमएल था, हाँ सर। तो अब आप मुझे बताइए, क्या मैं एफआरसी का फॉर्मूला बोल सकता हूं कि एफआरसी जो होता है वो दो आयतन से मिलकर बना होता है, एक ईआरवी और आरवी, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं मेरे भाई, एफआरसी। हम्म, हाँ जी, क्लियर है। तो एफआरसी जो था फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी अभी पढ़ेंगे, जस्ट बताना था। ये फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी जिसको हम क्रियात्मक अवशेषी क्षमता बोलते हैं, ये दो आयतन से मिलकर बनी होती है, एक ईआरवी और एक आरवी से मिलकर बनी होती है। डन। आइएगा, ये हमारे चार प्रकार के आयतन थे बेटा। अब हम यहां पर पढ़ने वाले हैं क्षमताएं, कैपेसिटी। ये जो चार प्रकार के आयतन जो थे, इन चार प्रकार के आयतन को पता करने के लिए हम एक इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम होता है स्पायरोमीटर। स्पायरोमीटर की सहायता से हम क्या पता लगाते हैं सर, आयतन पता लगाते हैं। अब क्षमताएं हम <clears throat> क्षमताएं जो हैं वो किससे पता लगाते हैं? तो बेटा क्षमताएं जो होती हैं वो हम किसी इंस्ट्रूमेंट से पता नहीं लगाते, तो फिर किससे? इन्हीं आयतन जो होते हैं, ये जो आयतन जो होते हैं, इन्हीं आयतनों से हम क्या पता लगाते हैं? याद रखना कैपेसिटी पता लगाते हैं, जो इस डायग्राम में दिखाई हुई है। कौन से डायग्राम में? ये जो तेरे को डायग्राम दिख रहा है, ये हमारा स्पायरोमीटर है जिससे हम वॉल्यूम निकालते हैं। ये हमारे वॉल्यूम्स हैं, ये टीवी है, ये ईआरवी है, ये आईआरवी है, ये आरवी है। अब इन्हीं के कॉम्बिनेशन से, किनके, इन्हीं चार प्रकार के कॉम्बिनेशंस से हम क्या पता लगाते हैं सर? कैपेसिटी पता लगाते हैं। तो आइएगा, यहां पर चार प्रकार की हमारे पास कैपेसिटी है, और सॉरी पांच प्रकार की क्षमताएं हैं। सबसे पहली क्षमता जो है उसका नाम है आईसी। आईसी का मतलब है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, क्षमता। अब आप मुझे बताइए क्षमता किस चीज की? इंस्पिरेशन करने की। तो खुद सोच, इंस्पिरेशन करने की क्षमता तेरे को मौज दिलाऊं मैं, हैं? जल्दी से मुझे बता, ये मेरा फेफड़ा है, इस फेफड़े के अंदर कितनी वायु अंदर जा सकती है, ये इसकी इंस्पिरेशन की क्षमता है। या मेरे फेफड़े कितनी वायु को अंदर डाल सकते हैं, ये मेरी इंस्पिरेशन की क्षमता है कि नहीं है? हाँ सर, इंस्पिरेशन की क्षमता है। तो कितनी होएगी इंस्पिरेशन की क्षमता? सर 500 अंदर जाएगा, 500 बाहर चला गया, ठीक है। अब इसके बाद में जब मैं बलपूर्वक अंदर खींचूंगा, इसके बाद में जब मैं बलपूर्वक अंदर खींचूंगा, बलपूर्वक अंदर खींचूंगा तो कितना जाएगा? 500 सामान्य जाएगा और अतिरिक्त भी अंदर जाएगा, यानी टीवी भी जाएगा, आईआरवी भी जाएगा। तो सामान्य एक्सपिरेशन के बाद में बलपूर्वक जब हम अंतःश्वसन करते हैं तो टोटल ये मेरी क्षमता जो होती है इसको हम क्या बोलते हैं? आईसी बोलते हैं। तो आईसी का फॉर्मूला क्या हो गया दोस्त? IC is equals to TV plus IRV. क्या हो गया? टीवी प्लस आईआरवी मिलकर क्या कहलाता है मेरे भाई? आईसी कहलाता है। अब दूसरा कौन सा है सर? ईसी, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। अब तो खुद सोच, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी का मतलब क्या होगा? अरे भैया इंस्पिरेटरी कैपेसिटी का मतलब क्या था कि नॉर्मल एक्सपिरेशन करने के बाद में हम जो वायु को बलपूर्वक अंदर खींच रहे थे उसमें हमारा टीवी भी जा रहा था और अतिरिक्त भी जा रहा था, इन दोनों को मिलाकर हमने आईसी बोला था। अब आप मुझे बताइए एक्सपिरेटरी कैपेसिटी क्या होएगा? एक्सपिरेटरी कैपेसिटी क्या होएगा? सोचो, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी।
हम्म एक्सपिरेट एक्सपिरेटरी कैपेसिटी क्या होएगा? दिमाग लगा, आराम से सोचना, आराम से, कोई तकलीफ नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से सोचना। मैंने बोला मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, हाँ सर। मेरे को, मेरे को एक बालक ने बोला सर, मेरे को रामदेव बाबा ने बोला नॉर्मल इंस्पिरेशन कर, मैंने किया। फिर उन्होंने बोला अब जोर से सांस छोड़, मैंने कहा निकाल दी। अब जोर से सांस बलपूर्वक जब मैंने निकाली वायु, तो उसमें क्या क्या आई सर? टीवी भी आया और एक्स्ट्रा भी आ गया। तो जो एक्स्ट्रा था वो था ईआरवी और जो नॉर्मल गया वो था हमारा टीवी। तो दोनों को मिलाकर ये मेरी एक्सपिरेशन करने की कैपेसिटी। देख ये तो हम समझ रहे हैं, है ना। दिक्कत पता है कहां पर आएगी नीट के एग्जाम में, मैं ये भी बता देता हूं। इनकी लैंग्वेज में, इनकी डेफिनेशन में, लिटरली बोल रहा हूं, अभी तेरे को समझ में आ जाएगा, तेरे को फॉर्मूला भी याद हो जाएगा। दिक्कत पता है तेरे को कहां पर आएगी? तेरे को आएगी अगर तू एनसीईआरटी में इनकी डेफिनेशन नहीं पढ़ेगा तो। मैं अभी डेफिनेशन भी तेरे को दिखा रहा हूं। डन, ये दोनों चीज तेरे को समझ में आ गई है, कोई तकलीफ तो नहीं थी। अब इधर देख, मैं स्पेशली इंग्लिश मीडियम की एनसीईआरटी खोलकर बैठा था यहां पर जान पूछ के, इंग्लिश मीडियम की एनसीईआरटी। क्या ये काला हो सकता है क्या पीछे से? मेरे को आता नहीं है भैया ये काला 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 काला, चलो कोई बात नहीं, हमको नहीं आता है। चलिए ये मैंने इंग्लिश मीडियम की एनसीईआरटी खोल रखी है। क्यों सर इंग्लिश मीडियम क्यों, हम तो हिंदी मीडियम के बालक है, क्योंकि हिंदी मीडियम की एनसीईआरटी में मिस्टेक दे रखी है तेरे। मैं क्या बोलूं सर, पेन की थिकनेस बढ़ाइए। अच्छा अभी रुक जाओ। हाँ जी, आपके हिंदी मीडियम की एनसीईआरटी में मिस्टेक दे रखी है, तो प्लीज इंग्लिश मीडियम की एनसीईआरटी से याद रख लेना। आइएगा, सबसे पहले यहां पर देखिएगा इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या दे रखा है, आईसी, जो अभी अभी आपने पढ़ा है ना इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, यहां पर डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ IC, total volume of air a person can inspire after a normal expiration. क्या मैंने तेरे को आईसी यही बताया था? आराम से सोचना, क्या मैंने तेरे को आईसी यही बताया था कि नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद में जितनी भी मैक्सिमम एयर अंदर जा सकती है, अब मैक्सिमम क्या जा सकता है? 500 एमएल जो सामान्य रूप से जाता है, और अतिरिक्त जो आईआरवी है। तो नॉर्मल इंस्पिरेशन के बाद में मैक्सिमम एयर जो अंदर जाएगी वो हमारे फेफड़ों की क्या कहलाएगी? आईसी। ये देख, यही लिखा हुआ है यहां पर।
Total volume of air a person can inspire, यानी टोटल वॉल्यूम किसका, एयर का, जो एक पर्सन क्या कर रहा है, इंस्पायर कर रहा है। कब? After a normal expiration, normal expiration के बाद में टोटल वॉल्यूम जितना जाएगा, टोटल वॉल्यूम क्या जाएगा, टीवी भी जाएगा, आईआरवी भी जाएगा। Then next expiratory capacity, expiratory capacity क्या है? Total volume of air a person can expire, यानी टोटल वॉल्यूम एयर का जो एक बंदा, एक व्यक्ति निकाल सकता है, कब? आफ्टर ए नॉर्मल इंस्पिरेशन। मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, अब इसके बाद में मैं मैक्सिमम कितनी वायु निकाल सकता हूं सर? 500 एमएल यानी टीवी, और अतिरिक्त एफआरसी में से ग्यारह हजार से 1100 निकाल सकता हूं, यानी ईआरवी, इन दोनों को मिलकर निकाल सकता हूं। ये मेरी क्या कहलाएगी? ईसी कहलाएगी। खत्म, खल्लास, डन, क्लियर है। चलें नेक्स्ट, अब बात करते हैं तीसरी जो कैपेसिटी है। तीसरी जो कैपेसिटी थी, ये हमारी दो हो गई है, तीसरी जो थी वो थी हमारी एफआरसी। याद रखना, भूल मत जाना किसके बाद में और किससे पहले, ये सारी चीजें याद रखना। आईसी क्या था? नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद में टोटल अंदर जो जा सकती है। ईसी क्या था? नॉर्मल इंस्पिरेशन के बाद में जो मैक्सिमम निकाल सकता है। ये चीज याद रखना, डेफिनेशन में गड़बड़ मत कर देना और रटना मत, चीजों को सीधा दिमाग में फिक्स्ड करना है, ठीक है। नेक्स्ट एफआरसी। एफआरसी क्या है? सोचना, आराम से सोचना। मैंने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, हाँ सर। मैंने नॉर्मल एक्सपिरेशन कर दिया, हाँ सर। और उसके बाद जो मेरे फेफड़ों में बच गई, क्या वो मेरी एफआरसी नहीं है? लॉजिक लगा। 500 एमएल मैंने अंदर डाली, हाँ सर। 500 एमएल मैंने बाहर निकाल दी, हाँ सर। जो मेरे फेफड़ों में बच गई वो क्या है सर? वो मेरी एफआरसी है, 2300 एमएल जो हमेशा बची रहती है। तो डेफिनेशन क्या बनेगी कि नॉर्मल एक्सपिरेशन करने के बाद, क्या करने के बाद? आपने नॉर्मल इंस्पिरेशन किया, हाँ सर। उसके बाद आपने नॉर्मल एक्सपिरेशन किया, हाँ सर। तो नॉर्मल एक्सपिरेशन करने के बाद वो आयतन जो मेरे फेफड़ों में बच गया वो मेरी फेफड़ों की क्षमता है। किसकी? वायु को रखने की। कितनी थी? 2300 एमएल थी। वो क्या कहला रही है? एफआरसी कहला रही है। डन। तो एफआरसी क्या हो गया मेरे भाई? सीधे से बिंदु था। एफआरसी क्या कहला रहा है? क्या? Volume of air that will remain in the lungs after normal expiration. यही तो मैंने तेरे को बताया। हिंदी में क्या बोलेंगे कि वायु का वो आयतन जो एक व्यक्ति के अंदर फेफड़ों में बच जाता है, कब? सामान्य एक्सपिरेशन के बाद में, नॉर्मल इंस्पिरेशन के बाद में जो बच जाता है उसको हम एफआरसी बोलते हैं। खत्म।
बोलो जी, यहां तक की बात। अब आप बोलेंगे सर बलपूर्वक होना चाहिए। नहीं मेरे भाई, बलपूर्वक थोड़ा ना होएगा बांगड़ू लाल। अरे बलपूर्वक थोड़ा ना होएगा, तू यहां पर बलपूर्वक बोलेगा क्या? सोच, बलपूर्वक के बाद में जो बचेगा क्या वो एफआरसी होएगा? अरे भोंदू लाल, अगर बलपूर्वक तू बाहर भेजेगा तो उसमें तेरा टीवी भी निकल जाएगा, तेरा ईआरवी भी निकल जाएगा, तो बचेगा क्या तेरे पास यहां पर 1100 से 1200 एमएल, जिसको हम आरवी बोलते हैं। समझ में आया? तो एफआरसी याद रखना, क्या नॉर्मल 500 एमएल अंदर डाली, नॉर्मल 500 एमएल बाहर निकाल दी। उसके बाद जो तेरे फेफड़ों में बच गई, कितनी बच गई? 2300 एमएल बच गई थी, जिसको तेरे फेफड़ों की अवशिष्ट क्रियात्मक क्षमता तू बोल रहा है। अब इसी क्षमता में से अगर तेरे को बलपूर्वक निकालनी हो तो तू कितनी निकाल पाएगा? सर इसमें से मैं ईआरवी निकाल सकता हूं, कितनी? 1100 से 1000 से 1100 एमएल निकाल सकता हूं, और जो बच जाएगी फेफड़ों के अंदर वो क्या कहलाएगा? वो आयतन है। ये क्षमता की बात कर रहे हैं रे, किसकी बात कर रहे हैं यहां पर? कैपेसिटी की बात कर रहे हैं कि ये कितनी कैपेसिटी है मेरे अंदर। सर आपके फेफड़े के अंदर दो वॉल्यूम्स बचे हुए हैं सर, एक वो जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है जिसको आप निकाल सकते हो, और वो जिसको आप कतई नहीं निकाल सकते। जिसको आप कतई नहीं निकाल सकते वो है आरवी। जो एक्स्ट्रा जो है जिसको आप बलपूर्वक निकालना चाहो निकाल सकते हो वो है ईआरवी। इन दोनों को जोड़ दूं तो ये मेरे फेफड़ों की क्षमता है कि इतना तो रहेगा ही रहेगा फेफड़ों में, खत्म। ले मेरे भाई, और किस एंगल से समझाऊं तेरे को, अब क्लियर हो गया एफआरसी। चले आगे, नेक्स्ट चौथा है वीसी, वाइस चांसलर। सर ये वाइस, वीसी, वाइटल कैपेसिटी, ये क्या होता है? वाइटल कैपेसिटी, जैव क्षमता क्या होता है? नॉर्मल तरीके से इस डायग्राम को देखना आराम से। मैंने बोला मैंने ना बलपूर्वक अंतःश्वसन किया। क्या किया मैंने? बलपूर्वक अंतःश्वसन किया। कब? बलपूर्वक बाह्य श्वसन के बाद में, या बलपूर्वक बाह्य श्वसन के बाद में मैंने बलपूर्वक अंतःश्वसन कर लिया। और दूसरी भाषा में मैंने, मैंने अधिकतम वायु जो है अंदर खींची। अब अधिकतम वायु जो अंदर खींचूंगा उसमें टीवी आएगा, हां सर, और अतिरिक्त आईआरवी आएगा, हां सर, गया अंदर, हां सर, चला गया। अब इसके बाद मैं बलपूर्वक जब बाहर निकालूंगा तो उसमें क्या निकलेगा सर? टीवी निकलेगा और ईआरवी निकलेगा।
तो कितने आयतन सम्मिलित थे यहां पर? तीन। कौन कौन सा? एक टीवी, एक आईआरवी, एक ईआरवी। तो सीधी सी डेफिनेशन बन रही है। क्या डेफिनेशन बन रही है मेरे भाई, जरा कॉमन सेंस लगा यहां पर, किसकी? वाइटल कैपेसिटी की डेफिनेशन जरा ध्यान से सुनना, क्योंकि यहां पर डेफिनेशन याद नहीं रहती है, फॉर्मूले याद रह जाते हैं, और क्वेश्चन NEET में फॉर्मूले से भी आ सकता है और डेफिनेशन से भी आ सकता है। तो डेफिनेशन आराम से पढ़, क्या लिखी हुई है, the maximum volume of air a person can breathe, यानी मैक्सिमम वॉल्यूम किसकी? एयर की, जो एक व्यक्ति खींच रहा है, Breathing कर रहा है। आफ्टर ए फोर्स्ड एक्सपिरेशन, कब? बलपूर्वक बाह्य श्वसन के बाद में मैक्सिमम जो खींच सकता है, यह लिखा हुआ है। अब आगे समझ में क्या, बलपूर्वक, बलपूर्वक बाह्य श्वसन के बाद में मैक्सिमम जो खींच सकता है, यह मिलकर क्या कहलाती है? वाइटल कैपेसिटी कहलाती है। अब जरा सोच, बलपूर्वक एक्सपिरेशन में क्या क्या निकल रहा था? सर सामान्य 500 एमएल भी निकल रही है, ईआरवी भी निकल रही है। अब उसके बाद में मैक्सिमम कितनी ले सकता है? सामान्य 500 एमएल भी जाएगी और साथ साथ आईआरवी भी जाएगा। तो कितने आयतन सम्मिलित हो रहे हैं सर यहां पर? तीन आयतन सम्मिलित हो रहे हैं। कौन सा सर? टीवी, ईआरवी और आईआरवी। तो टीवी, आईआरवी, ईआरवी मिलकर क्या कहलाती है? हमारी वाइटल कैपेसिटी कहलाती है। हम्म, क्लियर, डन, यहां तक की बात समझ में आ गया। चलें आगे। अब मुझे बताए, इस वाइटल कैपेसिटी में हमने टोटल वॉल्यूम्स कितने पढ़े थे सर? चार, टीवी, आईआरवी, ईआरवी और आरवी। ये वाइटल कैपेसिटी टोटल कितने वॉल्यूम से मिलकर बनी हुई है सर? तीन, एक टीवी भी है, एक आईआरवी भी है, एक ईआरवी भी है। कौन सा वॉल्यूम यहां पर नहीं है सर? आरवी। अगर मैं उसको भी सम्मिलित कर लूं तो क्या वो तेरे मेरे हम सबके फेफड़ों की टोटल क्षमता होएगी कि नहीं होएगी? क्या मेरे टोटल फेफड़ों की कुल फुफ्फुसीय क्षमता को टोटल, टोटल लंग कैपेसिटी, तीन तो आयतन तेरे ऑलरेडी थे, अगर एक चौथा भी अगर मैं सम्मिलित कर लूं तो चारों आयतन मिलकर क्या कहलाएगा सर? Total lung capacity. चलो सर ये तो लॉजिकली तो समझ में आ गया, लेकिन डेफिनेशन क्या बनेगी किसकी? इस टीएलसी की डेफिनेशन क्या है? इसकी टीएलसी की डेफिनेशन क्या होएगी आप मुझे बताइएगा सोच समझकर। मैं आपसे बोल रहा हूं टीएलसी जो है, टीएलसी जो है इसकी डेफिनेशन में लिखा हुआ है क्या कि, कि वायु की वो कुल क्षमता जो हम खींच लेते हैं, वायु की वो कुल क्षमता जो हम खींच रहे हैं, ध्यान से सुनना, वायु की वो कुल क्षमता जो हम खींच रहे हैं। अब वायु कितनी खींचेंगे सर? एक तो टीवी अंदर आएगी और एक सर आईआरवी अंदर जाएगा, ये वायु की मैक्सिमम एयर अंदर जाएगी। हाँ सर, ये मैक्सिमम एयर हमारे अंदर अंदर जा रही है, हाँ सर जा रही है, डन। हाँ सर, तो हमारे पास दो आयतन ये हो गए। हाँ सर, मैक्सिमम एयर अंदर चली गई, चली गई। Total volume of air accommodated in the lungs at the end of forced inspiration. ठीक है, क्या बोल रहा है ध्यान से सुनना कि हमने बलपूर्वक अंतःश्वसन किया, ठीक है सर, ये हमारे अंदर चली गई है। ठीक है, अब हमारे फेफड़ों में जो बची रहती है वो कौन सी बची रहती है सर? हमारे फेफड़ों में तो एफआरसी होती है। एफआरसी किससे मिलकर बनी होती है सर? एफआरसी जो होती है वो हमारे ईआरवी और आरवी से मिलकर बनी होती है। तब आप मुझे बताइए, मेरे फेफड़ों के अंदर ऑलरेडी 2300 एमएल है। हाँ सर, मेरे फेफड़ों के अंदर ऑलरेडी एफआरसी है। हाँ सर, एफआरसी हमेशा रहती है, 2300 एमएल हमेशा रहता है। हाँ सर, और मैं फोर्सफुल इंस्पिरेशन से मैक्सिमम एयर अंदर डाल रहा हूं। हाँ सर, यानी <clears throat> ये तो है ही है, और ये भी अगर अंदर चली गई तो टोटल मेरे फेफड़ों की क्षमता कितनी है सर? ये दोनों आयतन प्लस ये दोनों आयतन मिलकर मेरे फेफड़ों की क्या कहलाएगी? Total lung capacity. तो टीवी, आईआरवी, ईआरवी, आरवी, खत्म। हाँ भाई, डेफिनेशन समझ में आई तेरे को? डेफिनेशन समझ में आई? वापस से अंग्रेजी की डेफिनेशन पढ़। Total volume of air accommodated in the lungs, यानी वो टोटल एयर का आयतन जो एक फेफड़े में बचा हुआ है। कब? जब आप पूरा खत्म कर देते हैं क्या? फोर्स्ड इंस्पिरेशन। जब आपने एंड कर दिया किसका? फोर्स्ड इंस्पिरेशन का, फोर्स्ड इंस्पिरेशन खत्म हो गया है, तो अब इसके अंदर टोटल वॉल्यूम जो होएगा वो कहलाएगी टीएलसी। अब क्या होएगा अंदर? सर ये तो हमेशा होता ही है एफआरसी, जो दो वॉल्यूम से मिलकर बना होता है, और आपने फोर्स्ड इंस्पिरेशन से ये दोनों अंदर डाल दिए तो चार वॉल्यूम अंदर बच गए हैं। अब ये चारों वॉल्यूम मिलकर मेरी क्या कहलाएगी? टोटल लंग कैपेसिटी कहलाएगी। अब टोटल मिलकर कितना होएगा जरा सोच। सर ये ढाई हजार से तीन हजार था, सर ये पांच सौ था, ये सर तेईस सौ है, तेईस सौ, पांच सौ, अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ और तीन हजार लगभग अट्ठावन सौ। तो हम क्या बोल देते हैं कि टीएलसी जो होता है ऑलमोस्ट छह हजार एमएल के आसपास होता है, यानी टीएलसी जो होता है वो लगभग छह लीटर के आसपास होता है। हाँ जी, हम्म, बोलिए। हाँ भाई, <clears throat> यहां तक की बात में कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन? डन, क्लियर है, समझ में आ गया। ये हम लोगों ने क्या पढ़े बेटा जी, यहां पर कुल मिलाकर ये हम लोगों ने चार प्रकार के आयतन और पांच प्रकार की हम लोगों ने कैपेसिटीज पढ़ी हैं। अब ये पढ़ने के बाद में एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं और वो क्वेश्चन आपने जल्दी से बताना है, ठीक है। क्वेश्चन दे दूं एक, हम्म, आ गया मजा? चलो जी बहुत बढ़िया है। आइए, जिनको मजा आया अच्छी बात है, जिनको मजा नहीं आया ढूंढो कहीं और जाकर मजे बेटा, फिर जहां तुमको मजे मिले वहां मजे ढूंढो, ठीक है भूमि, जहां मजे मिले वहां पर मजे ढूंढो बेटा। चलिए जी देखिएगा, चलिए जी जल्दी से ये पांच क्वेश्चन है, इन पांचों क्वेश्चंस को देखिए और आप में से ईमानदारी से आंसर करना। इन पांचों के फॉर्मूले, इनमें से किसके फॉर्मूले आपको याद है, इनमें से किसका मान आपको याद है, किसका टोटल वॉल्यूम आपको याद है। हम्म, देखो देखो, मेरे को मत बताओ, अपने आप से सोचो। इनमें से अभी के अभी आपको इनमें से कितनों के इन इनमें से कितनों की वैल्यू आपको पता है, इनमें से कितनों के फॉर्मूले आपको पता है। हम्म। हाँ भाई, सबका कर लिया। कोई ऐसा बच्चा था जिसको जो किसी एक में अटका, इनमें से किसी एक में अटका हो या किसी दो में अटका हो या किसी तीन में अटका हो? कोई ऐसा था जो कहीं ना कहीं एक में या दो में अटका हो, या तो फॉर्मूले में या उसकी वैल्यू में? है कोई? हम्म। सर क्या खा रही हो? बहुत बढ़िया। घर पे मम्मी को पापा बोलता है क्या, या पापा को मम्मी बोलता है? क्या खा रही हो? हम्म, किसी ना किसी में अटके? हाँ सर अटके। चलो कोई बात नहीं, जो अटके अच्छी बात है, जो नहीं अटके कोई बात नहीं, तुम नहीं भटके। हम्म, हाँ जी, ईसी क्या था? एक्सपिरेटरी कैपेसिटी, जिसका फॉर्मूला क्या था? देखिए कैपेसिटी के फॉर्मूले वॉल्यूम के तो फॉर्मूले नहीं है, क्योंकि यहां पर कई तो इसका फॉर्मूला ढूंढ रहे होंगे, आरवी का फॉर्मूला है ना। एक्सपिरेटरी कैपेसिटी का फॉर्मूला क्या था sir? TV plus ERV. VC का फॉर्मूला क्या था sir? TV plus IRV plus ERV. IC का फॉर्मूला क्या था sir? TV plus IRV. ERV का कोई फॉर्मूला नहीं था, इसकी वैल्यू थी कितनी थी सर? हजार से ग्यारह सौ एमएल। आरवी कितनी थी सर? ग्यारह सौ से बारह सौ एमएल। डन, इतना सा। तो इन दोनों की वैल्यूज थी, इनके फॉर्मूले थे। अगर तेरे को वैल्यूज याद हैं तो तू फॉर्मूले में डाल के तू आंसर निकाल सकता है। खत्म। हाँ जी, क्लियर? चलिए जी आगे, डन, क्लियर है यहां तक की बात? चलें आगे। ओके जी, आगे बढ़ते हैं। ये थे बेटा जी हमारे टोटल वॉल्यूम्स और क्या थी ये हमारी कैपेसिटीज थी जो हम लोगों ने यहां पर पढ़ी है। आगे बढ़ते हैं दोस्त, इसके बाद में अगला जो टॉपिक आता है वो आता है गैसों का विनिमय यानी Exchange of Gases. अब गैसेस का एक्सचेंज जो होता है वो किस तरीके से होता है, कहां पर होता है, किस तरीके से होता है, ये हम देखने वाले हैं। हाँ जनाब, चलें आगे, कोई कंफ्यूजन तो नहीं था? चलिए, सो गैसों के विनिमय की हम लोग बात करने वाले हैं। देखिए मेजरली हमारे पास दो प्रकार की गैसेस है, एक ऑक्सीजन है और एक कार्बन डाइऑक्साइड है। इन दोनों प्रकार की गैसेस का हम एक्सचेंज देखने वाले हैं। तो आप मुझे बताइए, हमारी बॉडी में इन गैसेस का एक्सचेंज कितनी बार होता है? हमारे अंदर गैसों का विनिमय, गैसेस का एक्सचेंज हमारी बॉडी में कितनी बार होता है? कोई आंसर देगा? अरे अवनीश मैं करा भी दूंगा तो होएगा क्या, तेरे को याद रह जाएंगी चीजें। चल मेरे को आंसर बता किंग अवनीश, मुझे बता हमारी बॉडी में गैसेस का एक्सचेंज कितनी बार होता है? शक्ति जन्मात बोला एक बार होता है, और आरती वर्मा बोल रही है दो बार होता है, और गणेश चौहान कह रहा है तीन बार होता है, शिखा कह रही है नहीं, मनीष प्रजापति कह रहा है दो बार होता है, अमरीश दो बार होता है, द्रौपदी दो बार, जूनियर गुप्ता तीन बार, और अर्पित सिंह दो बार, और, और मिस भूमि दो बार। मजा आ रहा है मिस भूमि? हम्म, लालसा माफिया दो बार। तुम जितने भी दो बार वाले हो ना, भोंदू लाल हो तुम कसम से। गैसेस का एक्सचेंज दो बार होता है, तीन बार होता है गैसेस का एक्सचेंज। सर कहां कहां होता है तीन बार गैसेस का एक्सचेंज? यहां पर देख, पढ़ो यहां पर देखो, हमारे अंदर गैसों का विनिमय कितनी बार होता है गुरु? तीन बार होता है। कितनी बार होता है? तीन बार। सर तीन बार कहां होता है? सबसे पहला होता है वातावरण और फेफड़ों के बीच में। वातावरण से फेफड़ों में जाती है, फेफड़ों से वातावरण में जाती है। हो गया पहली बार। हाँ सर। दूसरी बार कहां होता है? फेफड़े और रक्त के बीच में होता है। फेफड़ों से रक्त में, रक्त से फेफड़ों में होता है। हो गया दूसरी बार। हाँ सर। तीसरी बार रक्त और ऊतक के बीच में, रक्त से ऊतक को ऑक्सीजन, ऊतक से रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड। कितनी बार हुआ? तीन बार हुआ। का का हुआ है? दो बार होना था ना। इसलिए कहते जरा थोड़ा पढ़ लो, थोड़ा आराम से सुन लो, चीजों को ध्यान से सुन लो। नहीं, हम इनके स्टूडेंट, हम उनके स्टूडेंट, हम ऐसे करते, हम वैसे करते, हम ऐसे करते, वैसे करते। नीट के एग्जाम में आएगा तुम किसके स्टूडेंट थे, हैं? बांगड़ू पढ़ लो चुपचाप, नीट के वहां पर एग्जाम में कुछ नहीं पूछा जाएगा। <laughs> और किसी को याद तक नहीं रहता नीट का एग्जाम क्रैक करने के बाद। हम इसके स्टूडेंट थे, कोई पूछता तक नहीं हम जैसे टीचर को तो पूछता भी नहीं है। ठीक है, हो गया, टाटा बाय बाय, सिलेक्शन हो गया, जयराम जी की सर्दी, बस खत्म।
चलो जी, हिंदी मीडियम में यही तो सबसे बड़ी दुविधा है। गैसों का विनिमय कितनी बार होता है? तीन बार होता है। कितनी बार होता है? तीन बार गैसों का विनिमय होता है। कहां कहां होता है? याद रखना, कहां? वातावरण से फेफड़ों के बीच में होता है, फेफड़ों से रक्त के बीच में होता है, और रक्त और ऊतकों के बीच में होता है। अरे जरा सोच, वातावरण से ऑक्सीजन फेफड़ों में जाती है, फेफड़ों से कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में जाती है, वाता-, फेफड़ों से रक्त में ऑक्सीजन जाती है, रक्त से कार्बन डाइऑक्साइड फेफड़ों में आती है, रक्त से ऊतकों को ऑक्सीजन जाती है, ऊतकों से कार्बन डाइऑक्साइड रक्त में आती है। तो कितनी बार एक्सचेंज हुआ? तीन बार हुआ। अब इनमें से मेन एक्सचेंज कहां पर हो रहा है? मुख्य आदान प्रदान कहां पर हो रहा है सर जी? मेनली एक्सचेंज कहां पर होता है? हमारे फेफड़ों में होता है। मेन एक्सचेंज कहां पर हो रहा है सर जी? यहां पर हो रहा है, कुपिकाओं के द्वारा हो रहा है, जो हमारा श्वसन अंग है यहां पर मुख्य रूप से हो रहा है। डन। अब आप मुझे बताइए, यहां पर हम गैसों का विसरण देखने वाले हैं, गैसों का आदान प्रदान देखने वाले हैं। अब मैं आपसे पूछता हूं, ये गैसों का आदान प्रदान मेनली यहां पर होने वाला है ना? हाँ सर, यहां पर होने वाला है ना, फेफड़े और रक्त के बीच में होने वाला है। हाँ सर, फेफड़े और रक्त के बीच में। अब ये फेफड़े और रक्त के बीच में जो आदान प्रदान जो होने वाला है, ये किस पर डिपेंड करेगा? ये तीन कारकों पर डिपेंड करेगा। एक मिनट रुकिएगा, एक सेकंड रुक जाइएगा, तनिक एक मिनट रुक जाइएगा। हेलो, कोई है? क्या है ये? उस टाइम मैं बोलकर भी गया था यार। हाँ जी, देखो भैया, हमको ना श्वसन, श्वसन संबंधी हमें विकार है, और वो जो श्वसन सं-, संबंधी विकार जो मेरे को है ना, उसका नाम है ब्रोंकाइटिस, जिसको हम क्या बोलते हैं? ब्रोंकाइटिस बोलते हैं, ठीक है। अब वो जो ब्रोंकाइटिस जो मेरे को है ना, वैसे तो कई सारे हैं, जिसमें से एक ब्रोंकाइटिस भी है। तो वो श्वसन संबंधी विकार में जब वायु पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलती है ना, तो सांस चढ़ने लग जाता है, और सांस चढ़ने लग जाता है ना तो हालत खराब होने लग जाती है, पसीने निकलने लग जाते हैं। तो दोस्त, इसीलिए मैंने एक सेकंड का वेट लिया था, क्योंकि ये स्टूडियो है और इस स्टूडियो में जब एयर ना आए तो हालत खराब हो जाती है, ठीक है। तो इधर देखिएगा मेरे भाई, ये हमारी कुपिका है, कुपिका से रक्त में क्या जाना था सर? कुपिका से और रक्त के बीच में क्या होना है? गैसों का आदान प्रदान होना है। तो अब आप मुझे बताइएगा, तीन यहां पर कारक है जो प्रभावित करेंगे गैसों के विनिमय को। मेरे भाई ध्यान से सुनना, टॉपिक क्या था? पढ़ते पढ़ते हम यही भूल जाते टॉपिक क्या था, फिर कहते मजे नहीं आ रहे हैं सर, मजे। टॉपिक क्या था? टॉपिक ये था गैसों का विनिमय पढ़ रहे हैं। मैंने बोला गैसों का विनिमय कितनी बार होता है? तुमने आंसर दिया सर तीन बार होता है। मैंने कहा मुख्य रूप से कहां होता है? तुमने बोला सर यहां होता है। मैंने कहा कहां होता है सर? फेफड़ों के अंदर और रक्त के बीच में होता है। मैंने कहा ठीक है। अब ये फेफड़ों और रक्त के बीच में जो गैसों का विनिमय है ये किससे प्रभावित होएगा?
कौन से वो कारक हैं, कौन से वो फैक्टर हैं, कौन सी वो चीजें हैं जो प्रभावित करेंगी, प्रभावित करेंगी, अरे प्रभावित करेंगी गैसों के विनिमय को। तो तीन वो चीजें हैं जो गैसों के विनिमय को क्या करेंगी, प्रभावित करेंगे। वो तीन चीजें कौन कौन सी है जरा देखना। पहली जो चीज है वो है विसरण कला की मोटाई। आप मुझे बताइए, क्या ये मैं आपको बताऊँ कि विसरण कला अगर ज्यादा मोटी होएगी तो गैसों का विनिमय तेज होएगा कि धीमा होएगा? अगर ये ज्यादा मोटी हुई, ये वाली ज्यादा मोटी हुई तो गैसों का विनिमय धीमे, अगर ये पतली हुई तो जल्दी से हो जाएगा। तो गैसों का विनिमय किस पर डिपेंड कर रहा था सर? इस विसरण कला की मोटाई पर डिपेंड कर रहा था। अगर विसरण कला की मोटाई अगर ज्यादा हुई तो धीरे धीरे आएंगी गैस, और विसरण कला खुद छोटी सी है तो जल्दी से फुदक कर एकदम से क्या हो जाएगा, एक्सचेंज हो जाएगा। तो क्या गैसों का विनिमय तीन कारकों पर निर्भर करता है, जिसमें से पहला कारक आपको समझ में आ गया। अगर समझ में आ गया तो थम्स अप देकर हमको चैट सेक्शन में जरा जल्दी से बताइएगा। हाँ जी, मैथ्स बेसिक कंसेप्ट्स पूछ रहे हैं सर, ये क्लास लाइव है? नहीं नहीं बेटा, ये क्लास मरी हुई है, डेड क्लास है ये, डेड। कविता कुमारी कह रही है नहीं समझ में आया, अगले साल समझना। हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं है, एक को नहीं आया बाकी को आ गया, बहुत ही बढ़िया। चलिए जी, तो पहला कारक जो था वो क्या था? विसरण कला की मोटाई था। अब तुम अगर क्लास में ना आओ तो तुमको क्या समझ में आएगा है? तुम क्लास में ना आओ, तुमको विसरण कला अगर समझ में नहीं आई है तो तुमको क्या समझ में आएगा? विसरण कला मैं ऑलरेडी बता चुका हूं सर। कब बताया? अभी एक घंटे पहले बताया था। अब तुम एक घंटे से अगर क्लास में टिके हुए नहीं हो तो मैं कहां से तुमको बार बार वही चीज थोड़ी ना समझाऊंगा। ऑलरेडी समझा चुका हूं, तेरे को नहीं समझ में आ रहा था तेरी गलती है, तो क्लास में नहीं आया, इधर उधर भटक रहा है, यहां भटकूं वहां भटकूं, फिर भटक भटक कर यहां हूं, फिर कहूं हमको समझ नहीं आ रहा, तो कैसे आएगा? हाँ जी, तो पहला क्या था? विसरण कला की मोटाई। तो विसरण कला की मोटाई, अगर ये मोटाई ज्यादा होएगी तो धीरे होएगा, ये पतली होएगी तो जल्दी से हो जाएगा। चलिए सर, एक तो ले मेरे भाई टूट गया। तो पहला था विसरण कला की मोटाई, ये पहला कारक था जो गैसों के विनिमय को नियंत्रित कर रहा था। दूसरा कारक, दूसरा है गैसों की घुलनशीलता। गैसों की घुलनशीलता का मतलब मैंने तेरे से बोला मेरे भाई यहां से यहां क्या आनी है? आपने बोला सर ऑक्सीजन आनी है। मैंने कहा बिल्कुल आनी है। सर यहां से आ रही थी कार्बन डाइऑक्साइड, मैंने कहा आ रही थी और यहां चली जाएगी। हाँ सर। ये ऑक्सीजन आगे जाएगी, ये कार्बन डाइऑक्साइड यहां आ रही है। हाँ सर। अब आप मुझे बताइए ऑक्सीजन किस में घुलेगी? ब्लड में ना। ये कार्बन डाइऑक्साइड कौन लेकर आ रहा है? ब्लड ना। यानी हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन डिसॉल्व्ड है, हमारे ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड डिसॉल्व्ड है। हाँ सर। अब इनमें से कौन ज्यादा डिसॉल्व्ड होता है, कौन ज्यादा घुल जाता है? तो मैं आपसे सीधा बोलूंगा भैया इन दोनों में से जो घुलनशीलता जो होती है किसकी? सर कार्बन डाइऑक्साइड की घुलनशीलता जो होती है वो ऑक्सीजन से 20 से 25 गुना ज्यादा होती है। मेरे को कल सपने में ये क्वेश्चन आया था कि ये NEET में इस साल क्वेश्चन आने वाला है, याद रख लेना। क्या? कार्बन डाइऑक्साइड की घुलनशीलता ऑक्सीजन से 20 से 25 गुना ज्यादा होती है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड जल्दी से घुल जाती है। किसके अंदर? ब्लड के अंदर। किससे? ऑक्सीजन से। अब आप बोलेंगे क्यों सर? मैंने बोला कि भैया हीमोग्लोबिन जो ना, हीमोग्लोबिन हमारे ब्लड में होता है। हाँ सर ब्लड में होता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन वो हीरोइन है, हीमोग्लोबिन वो हीरोइन है जिस पर इन दो हीरो का दिल आया। हीमोग्लोबिन वो हीरोइन है जिस पर इन दोनों हीरो का दिल आया, लेकिन ब्याह इसने इससे रचाया। क्या बोला हमने? हीमोग्लोबिन वो हीरोइन थी जिस पर इन दोनों हीरो का दिल आया, लेकिन ब्याह इसने इससे रचाया। क्यों? क्योंकि ये सोचकर कि भैया इसके साथ जीवन जो है बढ़िया कटेगा। तो भैया कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसकी हीमोग्लोबिन से जुड़ने की क्षमता ज्यादा है। किससे? ऑक्सीजन से। इसको यूं समझ ले यार, ये ऐश्वर्या राय जी हैं, ये सलमान खान जी हैं, ये अभिषेक, अभिषेक बच्चन जी हैं। दिल तो इनका भी आया, दिल इनका भी आया, लेकिन ब्याह इन्होंने इनके साथ रचाया। क्यों? क्योंकि ये सोचकर कि भैया जीवन इनके साथ बहुत बेहतरीन गुजरेगा, इसलिए इनसे जुड़ने की क्षमता इसकी ज्यादा थी। किससे? इनसे। डन। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो हीमोग्लोबिन से ज्यादा जुड़ती है। अब कार्बन डाइऑक्साइड अगर हीमोग्लोबिन से ज्यादा से ज्यादा क्षमता से जुड़ने की क्षमता रखती है तो जरा सोच, कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन से ज्यादा क्षमता रखती है, किससे जुड़ने की? हीमोग्लोबिन से जुड़ने की। तो मैं क्या बोलूंगा, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा घुलनशील है किसमें? ब्लड में। कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा घुलनशील है किसमें? ब्लड में। 20 से 25 गुना ज्यादा घुलनशील है किसमें? ब्लड में। और ज्यादा घुलनशील है तो ज्यादा बहेगी या नहीं बहेगी? हाँ सर, डन। इतनी सी बात समझ में आ गई। तो गैसों की घुलनशीलता क्या विनिमय को प्रभावित करेगी? यस सर। तो कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा घुलने की क्षमता रखती है। नेक्स्ट हो गए दो कारक समझ में आ गए। तीसरा, तीसरा कारक है गैसों का आंशिक दाब। किसका? Partial pressure of gases. Gases का क्या? Partial pressure. अब सर ये आंशिक दाब क्या होता है? देखो केमिस्ट्री में तुम पढ़ते हो, केमिस्ट्री में तुमने पढ़ा हुआ ये आंशिक दाब, जिसने नहीं पढ़ा हुआ है फटाफट ध्यान से सुनना, आराम से सुनना। मैंने बोला मेरे पास ये एक चैम्बर है, मेरे पास ये एक चैम्बर था, ग्लास का चैम्बर है। किसका? ये कांच का एक चैम्बर है। इस कांच के चैम्बर के अंदर कई सारी गैसेस हैं, लिखा हुआ ना कई गैसेस हैं, जिसमें से नाइट्रोजन भी होएगी, ऑक्सीजन भी होएगी, कार्बन डाइऑक्साइड भी होएगी, है जी, नाइट्रस ऑक्साइड भी होएगी, मीथेन भी होएगी, ना जाने कितनी कितनी गैसेस है मेरे भाई यहां पर, कार्बन मोनोऑक्साइड भी होएगी, है ना। हम यहां पर मेनली तीन गैसेस लेकर चल रहे हैं। आप अच्छे तरीके से जानते हैं हमारे वातावरण में नाइट्रोजन सबसे ज्यादा है, कितनी है सर? 78% है। ऑक्सीजन कंपैरेटिवली कम है, कितनी है? 21% है। कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है? परसेंटेज में 0.03% है। हाँ सर, ये परसेंटेज हमने लिखी हुई है, ठीक है। अब मैंने बोला ये कई सारी यहां पर गैसेस है, हाँ सर। अब ये कई सारी गैसेस इस चैम्बर के अंदर इसकी भित्ति पर दाब लगाएंगी, हाँ सर। तो वो दाब क्या कहलाता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहलाता है कि नहीं कहलाता है? 1 एटीएम क्या होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, हाँ सर। हमारे एटमॉस्फेयर में लगने वाला प्रेशर किसके द्वारा? सभी गैसों के द्वारा लगने वाला एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है? 760 मर्क्यूरी कॉलम होता है, हाँ जी। 760 एमएमएचजी होता है, हाँ सर। केमिस्ट्री में तूने पढ़ा हुआ है, हाँ सर। अब ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, क्या ये एक गैस लगा रही है या कई सारी गैसेस लगा रही है? सर ये तो कई सारी गैसेस लगा रही है, है ना। अब ये कई सारी गैसेस के द्वारा लगाया गया दाब जो था ये क्या कहलाता है सर? एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहलाता है। अब इसमें से अगर मेरे को इंडिविजुअल एक गैस का अगर मेरे को प्रेशर निकालना है कि मान लो नाइट्रोजन ने कितना दाब लगाया, इस 760 एमएमएचजी में से नाइट्रोजन ने कितना दाब लगाया, ऑक्सीजन ने कितना लगाया, कार्बन डाइऑक्साइड ने कितना लगाया, तो मैं कैसे निकालूंगा? फॉर्मूला आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो क्या? नाइट्रोजन का दाब कितना होएगा सर? नाइट्रोजन का वो जो दाब जो होएगा उस दाब को हम क्या बोलेंगे? पार्शियल प्रेशर बोलेंगे। वो दाब कितना होएगा? फॉर्मूला सीधा क्या, उस गैस की परसेंटेज डिवाइड बाय 100 इंटू 760। अब जरा सोच, नाइट्रोजन की परसेंटेज कितनी थी सर? 78% लिख दिया, 78 परसेंटेज लिख दी, हाँ सर। नीचे 100, हाँ सर, मल्टीप्लाई कर दिया 760, हाँ सर, कितना आ गया? 590 एमएमएचजी, यानी 760 एमएमएचजी में से नाइट्रोजन जो थी वो कितना दाब लगा रही थी गुरु? इतना लगा रही थी वातावरण में। ऑक्सीजन कितना दाब लगाती है गुरु? इतना लगाती है। कार्बन डाइऑक्साइड कितना लगाती है गुरु? इतना लगाती है। आप खुद कॉमन सेंस लगा, ये दाब किसका है? नाइट्रोजन का। ये दाब किसका है? ऑक्सीजन का। ये दाब किसका है? कार्बन डाइऑक्साइड का। ये जितने भी दाब तेरे को यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ये इंडिविजुअल इंडिविजुअल दाब जो तेरे को दिखाई दे रहे हैं गैसों के, इन्हीं दाबों को हम क्या बोलते हैं? पार्शियल प्रेशर कहते हैं, आंशिक दाब बोलते हैं। क्या आपको ये आंशिक दाब समझ में आ गए? डन। तो अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बता मेरे वातावरण में, मेरे शरीर के बाहर वातावरण में ऑक्सीजन का आंशिक दाब कितना है? सर 159 mmHg है। कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दाब कितना है? 0.3 mmHg है। प्रभु आप मुझे बताओ, अगर मुझे इंस्पिरेशन करना है, बालक जरा सोच, दिमाग लगा, अगर मुझे वायु अंदर डालनी है, वायु अगर अंदर जाना चाहती है तो वायु बाहर से वातावरण से अगर अंदर जाएगी, ऑक्सीजन कहाँ से कहाँ जाएगी अगर अंदर जानी है? ऑक्सीजन को तुझे कोशिकाओं के पास पहुंचाना है, ढिचकियों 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 अंदर भेजना है, तो वातावरण में ऑक्सीजन का दाब कितना है? 159। तो तेरे कुप्पिकाओं में वो दाब ज्यादा होगा कि कम होगा? लगा दिमाग, जल्दी से सोच। बाहर से ऑक्सीजन को तुझे फेफड़ों में भेजना है, बाहर ऑक्सीजन का दाब इतना है, तो तेरे फेफड़ों के अंदर इससे ज्यादा होगा कि कम होगा? बोलो, सोचो। इसी का तिवारी, ये जरा शोभित सिंह को निकालिए यहाँ से, भगाइए। हाँ जी, सोचो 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 यार, प्लीज प्लीज प्लीज, सोच लो सोच लो सोच लो सोच लो सोच लो। अरे दिमाग लगा लो बांगड़ू। अगर वातावरण में, वातावरण में और कुप्पिका में यानी फेफड़ों की अगर मैं बात कर रहा हूँ, तो आप मुझे बताइए ऑक्सीजन का आंशिक दाब वातावरण में 159 mmHg है, तो मुझे बता फेफड़ों के अंदर ऑक्सीजन को जाना है, ऑक्सीजन अंदर जाएगी या बाहर निकलेगी? अंदर जाएगी ना। तो वातावरण में अगर इतना दाब है तो फेफड़ों में इतना ही होगा, इससे कम होगा या इससे ज्यादा होगा? ऑब्वियस सी बात है कम होगा। कितना होता है? 104 mmHg होता है। अरे कम होएगा तभी तो वातावरण से फेफड़ों में जाएगी ना ऑक्सीजन। अब तू खुद सोच, कार्बन डाइऑक्साइड का वातावरण में कितना था? अभी अभी तूने यहाँ पर लिखा हुआ है, कितना लिखा हुआ है? 0.3 mmHg लिखा हुआ, निकाला हुआ ना तूने, ये देख कितनी परसेंटेज थी? 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में, डिवाइड बाय 100 इंटू 760 कितना आ गया? 0.3 mmHg G. तो मैंने तेरे से इतनी सी बात बोली कि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का 0.3 मिलीमीटर मर्क्यूरी कॉलम ये दाब मिल रहा है, ठीक है। तब आप मुझे बताइए कार्बन डाइऑक्साइड तेरे को अंदर भेजनी कि बाहर निकालनी है? सर बाहर निकालनी है, फेफड़ों से वातावरण में छोड़नी है। तो फेफड़ों में ज्यादा होएगा कि वातावरण में ज्यादा होएगा? सर वातावरण में कम होएगा, फेफड़ों में ज्यादा होएगा। कितना होता है? 40 एम एम एच जी होता है। क्या इतनी सी बात समझ में आ गई? कोई तकलीफ यहां तक की बात में? जल्दी से फटाफट यहां तक की बात में कोई कंफ्यूजन? यहां तक की बात में, इतनी सी बात में। अरे भैया कहीं ना कहीं यही दाब के कारण ही तो वायु अंदर जा रही है, इसी दाब के कारण ही तो वायु बाहर आ रही है। जहां ज्यादा होएगा वहां से कम में जाएगा, हैं, जहां, जहां ज्यादा होएगा वहां से कहां जाएगा सर? कम में जाएगा। डन, क्लियर है? चलो सर, तो ये हमारा कुल मिलाकर तीन वो कारक थे, ये तीन कारक थे जो डिसाइड करते हैं किस चीज को, गैसों के विनिमय को। एक हो गया बेटा विसरण कला की मोटाई, मोटाई ज्यादा है तो धीमे विनिमय, मोटाई कम है तो तेज विनिमय। दूसरा घुलनशीलता, जिसकी घुलनशीलता ज्यादा है उसका ज्यादा विनिमय, जिसकी घुलनशीलता कम है उसका कम विनिमय। नेक्स्ट उसका आंशिक दाब, जिसका आंशिक दाब एक जगह ज्यादा होएगा एक जगह कम होएगा तो वो गैस हाई दाब से कहां जाएगी, लो दाब में जाएगी। तो ऑक्सीजन का वातावरण में ज्यादा था, फेफड़ों के अंदर कम था, तो ऑक्सीजन बाहर से अंदर गई। कार्बन डाइऑक्साइड का फेफड़ों के अंदर ज्यादा है, वातावरण में कम है, तो वातावरण में गई। डन। तो ये तीन चीजें याद रखना, ये तीन चीजें जो थी ये गैसों के विनिमय को नियंत्रित करती है। ठीक है जी, चलिए अब गैसों का विनिमय कहां कहां कैसे कैसे होता है, यहां पर जरा ध्यान से फटाफट सुन लीजिएगा। ये बेटा एक डायग्राम है सीधा सीधा समझाने के लिए। भैया ऑक्सीजन की पहले बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद में पहले ऑक्सीजन की बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर लेंगे। पहले ऑक्सीजन की फटाफट बात कर लेते हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा दोस्त। देखिए ऑक्सीजन का वातावरण की अगर मैं बात करूं, वातावरण में ऑक्सीजन का दाब कितना था? 159, कुपिकाओं के अंदर कितना था? 104। हाँ सर, तो ऑक्सीजन अंदर आ गई। ठीक है सर, ऑक्सीजन कहां से कहां गई सर? वातावरण से कुपिका में आ गई। अब इसके बाद कहां से कहां जाएगी, अब इधर देखिएगा, ये रक्त नलिका तेरे को दिख रही है? हाँ सर, ये रक्त नलिका आ रही है। कौन सी सर? ये रक्त नलिका आ रही थी, आ रही है। हाँ सर, ये रक्त नलिका कहां से आ रही है? हमारे दिल से आ रही है, दिल से। कौन से? दाएं आलिंद से आ रही है। कौन सा रक्त है? अनॉक्सीकृत रक्त। दाएं आलिंद ऊपर, ओ सॉरी, दाएं निलय से आ रही थी। दाएं निलय में रक्त ऊपर से आया दाएं आलिंद से। दाएं आलिंद में कौन सा रक्त है? अनॉक्सीकृत रक्त। ये अनॉक्सीकृत रक्त कहां से आ रहा है? पूरी बॉडी से आ रहा है। कौन सा रक्त लेकर आ रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड वाला रक्त। ठीक है जी, ये अनॉक्सीकृत रक्त आ रहा है। हाँ सर, अब हमें इस ऑक्सीजन को यहां पर भेजना है। हाँ सर, अब जरा सोचिए, ऑक्सीजन यहां पर अगर आएगी, इस ऑक्सीजन को अगर हमें यहां पर भेजना है, यहां पर भेजना है, तो यहां पर ऑक्सीजन का आंशिक दाब ज्यादा होएगा कि कम होएगा? कम होएगा। कितना है सर? 40 एम एम एच जी है। तो 104 से 40 एम एम एच जी में आ गई। ये कौन सा ब्लड था सर? ये हमारा अनॉक्सीकृत रक्त था। ठीक है सर, अनॉक्सीकृत रक्त में आ गई है, जहां पर ऑक्सीजन का आंशिक दाब कितना था? 40 एम एम एच जी था। ठीक है जी। अब इसके बाद में जैसे जैसे यहां ऑक्सीजन आती जाएगी, आगे ब्लड कैसा होता जाएगा सर? ऑक्सीकृत होता जाएगा। हाँ सर। अब ऑक्सीकृत रक्त में अगर ऑक्सीजन बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी तो ऑक्सीजन का दाब बढ़ेगा। हाँ सर। कितना हो जाएगा सर? ऑक्सीकृत रक्त में कितना हो जाएगा? 95 एम एम एच जी हो जाएगा, पिचानवे एम एम एच जी। अब ये ऑक्सीकृत रक्त किसमें आएगा सर? बाएं आलिंद में, बाएं आलिंद से बाएं निलय में, बाएं निलय से महाधमनी में, महाधमनी से होता हुआ जा रहा है। यहां पर कितना है? 95 एम एम एच जी। अब यहां से किसके पास जाना है सर? ऊतकों के पास जाना है। ऊतक के पास, जरा दिमाग लगा, ऊतक यानी कोशिकाओं के पास जाना है। कोशिकाओं के पास ऑक्सीजन का दाब ज्यादा होएगा कि कम होएगा? अरे ऑक्सीजन को इनको देना है, तो कोशिकाओं के पास में या ऊतकों के पास में ऑक्सीजन का दाब और कम होएगा। कितना होएगा? 40 एम एम एच जी। डन। तो 95 से कोशिकाओं के पास चला गया, कितना था? 40 एम एम एच जी। अब देखो ये चीज तो समझ में आ जाती है, मैक्सिमम बच्चे गलती क्या करते हैं, उनको ये चीज समझ में नहीं आती क्या कि सर ये तो समझ में आ गया सर, वातावरण से कुपिकाओं में गया, यहां पर प्रेशर कम था चला गया, कुपिका से रक्त में गया, यहां पर प्रेशर कम था चला गया। लेकिन सर आपने यहां से यहां एरो लगा देते हैं यहां पर सर 40 से 95, सर ये तो कम से ज्यादा में जा रहा है, ये तो कम से ज्यादा 40 से 95 में जा रहा है। अरे बांगड़ू बुद्धू, यहां 40 से 95 में ऑक्सीजन भेज रहा है। अरे मेरे भाई अनऑक्सीकृत रक्त जो है वो बदल रहा है ऑक्सीकृत रक्त में। यहां एरो नहीं लगाना है तेने, यहां पर कई बच्चे एरो लगा देते 40 से 95, नहीं, आप यहां पर रक्त कैसा था? अनऑक्सीकृत। क्यों? क्योंकि वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा घुली हुई थी, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा घुली हुई थी, ऑक्सीजन कम घुली हुई थी, तो ऑक्सीजन का दाब कम था। कितना था? 40 था। तो आपने यहां पर 104 था, 104 से 40 एम एम एच जी में जब ऑक्सीजन आएगी तो ऑक्सीजन जब आती जाएगी आती जाएगी, आगे जब जाएगी तो रक्त कैसा होता जाएगा सर? ऑक्सीजनेटेड होता जाएगा, ऑक्सीजन बढ़ती जाएगी, ऑक्सीजन का दाब ज्यादा हो जाएगा। ऑक्सीजन का दाब कितना हो गया सर? धीरे धीरे बढ़ते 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 कितना हो गया सर? 95 हो गया। तो क्या यहां पर तेरा 40 से 95 में जा रहा है, या तेरा ब्लड आ, ये तेरी ऑक्सीजन आ रही थी एक ऐसे ब्लड में जो पहले अनऑक्सीकृत रक्त था, अब कैसा हो गया? ऑक्सीकृत रक्त हो गया। तो कुल मिलाकर यहां पर ब्लड जो है वो चेंज हो रहा है। यहां पर एरो नहीं लगाना कि 40 से 95 में कर देना है यहां पर। हम्म, बोलिए जी, यहां तक की बात।
मेरे को नहीं पता था मैं आज इतने सारे लफंडरों को यहां से क्लास से बाहर निकालूंगा। कई सारे लफंडर मैंने क्लास से बाहर निकाल दिया, आज मजा आ रहा है सच्ची। हम्म, आरती जी बताइए ना आप कहां से हैं? कौन है ये? जूनियर गुप्ता। अरे कितने फड़फड़ाते हो रहे तुम क्लास में, हैं? क्या रे पढ़ ले, सेटिंग के बाद में कर लेना, हैं? नहीं सर हमको तो अभी सेटिंग करनी है, क्योंकि बाद में कोई पूछने वाला नहीं है, क्योंकि हम कुछ कर नहीं पाएंगे। <laughs> है ना, बाद में कोई पूछने वाला नहीं है, क्योंकि हमारा जीवन में कुछ हो नहीं पाएगा, किसी अच्छे कॉलेज में हम जा नहीं पाएंगे, कछु बन नहीं पाएंगे, इसीलिए अभी हम सेटिंग कर लेते हैं सर, है ना, क्योंकि हमको पता है, खुद ही अपने आप से कह रहे हैं, हमको पता है कि हमारा कुछ होना तो है नहीं, अभी कर लेते हैं। <laughs> तू कहां छे है, मैं कहां छे हूं, मैं यहां छे हूं, तू वहां छे है, चलो हम पेच लड़ाते हैं अब, हैं? वाह सर, इनको चलने दो, इनको लगे रहने दो। सही कह रहा है बेटा, सही कह रहा है, इनको लगे रहने देते हैं, हम भी थोड़ी थोड़ी मौज ले लेते हैं बीच में, और तो क्या है। हाँ चल तो देखना बेटा, वापस से देखना यहां पर देख, वातावरण में बाहर 159 mmHg सिंपल, इतना प्रेशर था ऑक्सीजन का बाहर। कुपिकाओं के अंदर कितना था? 104। यहां से यहां आई, हाँ सर तेरे को नहीं समझ में आया, यहां पर बताता हूं। देख ये मेरा शरीर जिसके अंदर ये कुपिका और ये मेरी रक्त नलिका आ रही है। अरे ये कहां जा रही है? ये कौन आ रही है? रक्त नलिका आ रही है। चलो आ रही है, आ गई रक्त नलिका। नीली दिखाते हैं क्योंकि अशुद्ध रक्त आ रहा है तो नीली दिखाएंगे। चलो जी, ये अशुद्ध रक्त वाली नीली नलिका।
चलो जी, आ गई? हाँ सर आ गई है। अब मैंने तेरे से कहा भाई मेरे ऑक्सीजन कहाँ है? सर ऑक्सीजन बाहर ज्यादा है, 159 एम एम एच जी उसका दाब है। कुपिका के अंदर कितना है सर? 104 एम एम एच जी उसका दाब है, है ना। तो सर ये बाहर से अंदर आ गई, मैंने कहा आने दो, आ गई। अब यहां से अंदर जानी है, हाँ सर जाएगी। अब ये अगर अंदर जाएगी तो यहां पर दाब कम होएगा। कहां पर कम होएगा? ऐसे रक्त में ही तो कम होएगा जहां ऑक्सीजन कम होएगी। तो कौन ज्यादा होएगी? कार्बन डाइऑक्साइड यहां ज्यादा होएगी। ये कौन सा रक्त है सर? अनऑक्सीकृत रक्त है, ये अनऑक्सीकृत रक्त है। यहां पर ऑक्सीजन का दाब कम होएगा ना, जब कम होएगा तभी तो यहां ज्यादा होएगा, तो यहां ज्यादा है तो यहां कम होना चाहिए। अब ये अनऑक्सीकृत रक्त में का ऑक्सीजन का दाब कितना है? 40 एम एम एच जी है। मैंने कहा ठीक है, तो ऑक्सीजन यहां आ गई। हाँ सर, अब ऑक्सीजन यहां आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, आती जा रही है, आती जा रही, आती जा रही, आती जा रही है। तो आगे जो रक्त नलिका जो होगी उसके अंदर ऑक्सीजन अगर बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी तो उसका दाब क्या होता जाएगा? बढ़ता जाएगा। भाई ऑक्सीजन आती जा रही है, आती जा रही है तो बढ़ती जाएगी, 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 बढ़ती जाएगी। और अगर बढ़ती जाएगी ऑक्सीजन तो उसका दाब भी ज्यादा होता जाएगा। कितना हो गया सर? ये हमारा रक्त कौन सा हो गया? अब ऑक्सीकृत हो गया। तो ऑक्सीकृत रक्त जो है उस ऑक्सीकृत रक्त में ऑक्सीजन का दाब बढ़ गया है। कितना हो गया सर? 95 एम एम एच जी हो गया है। ठीक है जी। अब ये ऑक्सीकृत रक्त जो होएगा ये हमारे दिल में जाएगा। दिल में कहां जाएगा? बाएं आलिंद में जाएगा। बाएं आलिंद से बाएं निलय में जाएगा। बाएं निलय से महाधमनी निकलेगी। महाधमनी हमारे पूरे शरीर को ऑक्सीकृत रक्त भेजेगी। हाँ सर। अब वो जब शरीर के पास ऑक्सीकृत रक्त जाएगा तो वो ऑक्सीकृत रक्त शरीर के पास क्यों जा रहा है? अरे कोशिका को ऑक्सीजन नहीं चाहिए। हाँ सर चाहिए। तो वो जो रक्त नलिका जो ऑक्सीजन को लेकर आ रही है वो कोशिकाओं को देगी कि नहीं देगी? हाँ सर कोशिकाओं को देगी। तो कोशिकाओं के पास, ये कोशिका, ये ऊतक है, इन ऊतकों के पास ऑक्सीजन का दाब ज्यादा होएगा कि कम होएगा? सर कम होएगा, तभी तो इस रक्त नलिका से यहां पर जाएगी ऑक्सीजन। तो ऊतकों के पास कितना है सर? ऊतकों के पास ऑक्सीजन का दाब है 40 एम एम एच जी और ऑक्सीकृत रक्त में कितना था? 95, तो 95 से यहां चला जाएगा। खत्म, डन, क्लियर है। ये हमने ऑक्सीजन की बात कर ली है मेरे भाई, इतनी सी बात थी। अब कार्बन डाइऑक्साइड का तो खुद सोच ले, उल्टा होएगा। अब कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होएगा सोच, कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होएगा सर? कार्बन डाइऑक्साइड कहां पर बनेगी? वातावरण में बन रही है। अरे कार्बन डाइऑक्साइड तेरे को भेजनी है, तेरे को बाहर निकालनी है। अब जहां बनेगी वहीं तो उसका दाब सबसे ज्यादा होएगा। कहां बन रही है कार्बन डाइऑक्साइड तेरे अंदर?
तेरे ऑक्सीकृत रक्त में बन रही है, तेरे अनॉक्सीकृत रक्त में बन रही है, या तेरी ऊतकों में बन रही है? ऊतकों में बन रही है तो ऊतकों में यानी कोशिकाओं में इसका दाब कितना है? 45। हाँ सर। अब ऊतकों से तो इसको कौन से रक्त में भेजेगा? जो रक्त इन कोशिकाओं के पास आ रहा था, ऑक्सीकृत आ रहा था, उसमें डालेगा। क्यों? क्योंकि वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड कम होएगी ना मेरे भाई। अरे थोड़ा लॉजिक लगा, कोशिकाओं में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत सारी बनी, अब उस कार्बन डाइऑक्साइड को तू रक्त में भेजेगा, कौन से रक्त में भेजना चाहेगा? दिमाग लगा, ऐसा रक्त जो ऑक्सीकृत होएगा या अनऑक्सीकृत रक्त होएगा? अरे ऑक्सीकृत का मतलब जिसमें ऑक्सीजन ज्यादा है, जिसमें ऑक्सीजन का दाब ज्यादा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का कम होएगा। अगर कार्बन डाइऑक्साइड का यहां कम है और कोशिकाओं में ज्यादा है, तभी तो कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड किसमें जाएगी सर? अरे मेरे लड्डू लाल जरा सोच, अनऑक्सीकृत रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है और कोशिका में कार्बन डाइऑक्साइड निकली है, इन दोनों का दाब ऑलमोस्ट सेम होता है, तो क्या अनऑक्सीकृत रक्त में जाएगा क्या? नहीं सर, ऑक्सीकृत रक्त में जाएगा। तो ऑक्सीकृत रक्त में कितना था सर? 40 एम एम एच जी था, 45 से 40 एम एम एच जी में गया, हाँ सर गया। जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड जाती जाएगी ये रक्त बदल जाएगा, कैसा हो जाएगा सर? अनऑक्सीकृत रक्त हो जाएगा। अनऑक्सीकृत रक्त होएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती जा रही है, दाब बढ़ गया, कितना हो गया? 45 हो गया। अब ये कुपिकाओं में जाएगा, हाँ कुपिकाओं में अगर कार्बन डाइऑक्साइड को जाना है तो कुपिकाओं के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का दाब कम होएगा कि ज्यादा होएगा? अजी कम होएगा तभी तो कुपिकाओं में जाएगा। तो 45 से कितना है? 40 है, तो यहां से कुपिकाओं में गया। अब कुपिकाओं में अगर 40 है और वातावरण में 0.3 है तभी तो वातावरण में जाएगा ना कौन? कार्बन डाइऑक्साइड। यहां 40 है, यहां 0.3 है, खत्म खलास, इतनी सी बात है। हाँ जी डन सर, मेरे मॉक टेस्ट में 705 आ रहे हैं, बहुत बढ़िया बेटा, वेरी गुड। चलो जी डन। तो ये था क्या हमारा कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन, ये था हमारा ऑक्सीजन का परिवहन, ये था हमारे गैसेस का परिवहन, ये हम बोलेंगे गैसेस का विनिमय हो रहा था, एक्सचेंज हो रहा था, विसरण हो रहा था। डन। अब इसके बाद हम पढ़ते हैं परिवहन। ये तो सॉरी हमारा एक्सचेंज हो रहा था, अब हम पढ़ेंगे क्या? परिवहन। अब परिवहन किसका पढ़ेंगे सर? एक कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन पढ़ते हैं और एक ऑक्सीजन का परिवहन पढ़ते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन होता है और एक क्या होता है? ऑक्सीजन का परिवहन होता है। दोनों का परिवहन हम यहां पर पढ़ते हैं। अब ये परिवहन हम आज नहीं पढ़ेंगे, इसका अब हम दूसरा पार्ट करेंगे one shot का, इतना ही है क्योंकि क्लास की ड्यूरेशन ही इतनी है मेरे भाई।
इतना ही करेंगे, ठीक है। हम एक काम कर सकते हैं, इसका सेकंड पार्ट जो है हम सैटरडे को फ्रॉग पढ़ने से पहले पहले इसका सेकंड पार्ट जो है वो निपटाकर फिर फ्रॉग पढ़ सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। या फ्रॉग पढ़ने के बाद में जो बच्चे बच जाएंगे उनको मैं इसका सेकंड पार्ट करा दूंगा। बोलो डन। पहले हम फ्रॉग पढ़ लेंगे, ज्यादा लंबा है नहीं फ्रॉग, इतना कोई इतनी देर का नहीं है, एक डेढ़ घंटे का फ्रॉग है, एक डेढ़ घंटे का आपका मेंढक है। वो मेंढक पढ़ने के बाद में फिर अपन इसका सेकंड पार्ट जो है सैटरडे को कर लेंगे, ठीक है जी, ओके डन। तो सर हमारे ब्लड में जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है क्या हम वो सारी छोड़ देते हैं क्या? नहीं बेटा, सारी नहीं छोड़ते, कार्बन डाइऑक्साइड रह भी जाती है बेटा। अच्छा एक और चीज आपसे एक सिंपल सी बात पूछूं मैं एक, प्लीज लास्ट में जाते जाते, ये मेरा जो ब्लड जो था ये अनऑक्सीकृत रक्त था। क्वेश्चन मेरा आपसे बहुत सिंपल सा है, अनऑक्सीकृत रक्त जो होता है उसमें कौन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है या ऑक्सीजन होता है? जल्दी से मुझे बताना। अनऑक्सीकृत रक्त का मतलब आपको क्या लगता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है कि ऑक्सीजन होती है कि दोनों होती है? सिंपल सा क्वेश्चन है। अनऑक्सीकृत रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड होती है कि ऑक्सीजन होती है कि दोनों होती है? <clears throat> Sir recorded में one shot डाल दो, नहीं है, जो है वो डलते जा रहे हैं। हाँ भाई, तो गुड़िया कह रही है सर कार्बन डाइऑक्साइड होती है। भोंदूलाल है, भोंदूलाल, अनऑक्सीकृत रक्त में ऑक्सीजन का दाब इतना था तो अनऑक्सीकृत रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड का दाब इतना है। तो भोंदूलाल तुमको इतनी सी बात तुमको समझ में नहीं आ रही कि अनऑक्सीकृत रक्त का मतलब यह नहीं होता जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं। अनऑक्सीकृत रक्त का मतलब होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा होती है कंपैरिजन में ऑक्सीजन के। बुद्धू, हम तो आज तक यही सोचते थे अनऑक्सीकृत रक्त का मतलब जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ऑक्सीजन तो होती नहीं है। अरे लल्लू लाल, अगर अनऑक्सीकृत रक्त में ऑक्सीजन नहीं होती तो ये दाब, ये ऑक्सीजन का दाब, ये ऑक्सीजन का दाब अनऑक्सीकृत रक्त में मैं 40 एम एम एच जी लिखता, और ऑक्सीकृत रक्त में, ऑक्सीकृत रक्त में अगर ऑक्सीजन होती है तो क्या ऑक्सीकृत रक्त में मैं कार्बन डाइऑक्साइड का दाब लिखता? क्या यार, लल्लू लाल। तो बेटा अनऑक्सीकृत रक्त जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, ऑक्सीजन भी होती है, बस फर्क इतना सा होता है कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट ज्यादा होती है किसके कंपैरिजन में, ऑक्सीजन के कंपैरिजन में। इसका उल्टा कर दो, ऑक्सीकृत रक्त में ऑक्सीजन की अमाउंट ज्यादा होगी किसके, कार्बन डाइऑक्साइड के रिस्पेक्ट में। इसका मतलब ये थोड़ा ना होता है कि ऑक्सी अनऑक्सीकृत रक्त है तो ऑक्सीजन होएगी नहीं, या ऑक्सीकृत रक्त है तो, अ, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होएगी। समझ में आया? तो जाते जाते सिंपल सी बात क्लियर हो गई है। चलिए अब हम सैटरडे को मिलेंगे थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए हम कल सुबह ही मिलने वाले हैं 12 बजे। क्या दो चैप्टर के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, एक बार फास्ट रिवाइज करके आ जाना, आप जहां से भी पढ़ा है, जो भी नोट्स हैं आपके पास में। न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन यानी तंत्रिकीय नियंत्रण और समन्वय, और रासायनिक समन्वय और एकीकरण, ठीक है, ये पढ़कर जरूर आइएगा, तभी क्वेश्चन करने का मजा आएगा, ठीक है जी। हम्म, ओके, चलो जाने से पहले आपको पता ही है क्या करना है। जिनको पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है, जिनको पता है वो लाइक कर दीजिएगा, और जिनको नहीं पता है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अच्छा हाँ जी, एनसीईआरटी छम्पून डलवा दो, कितनी डलवा दूं, डलवा तो दिया, और कौन सी डलवाऊं, देख तो सही, देखता तो है नहीं। एडमिट कार्ड कब, एडमिट कार्ड कब आएगा सर? एग्जाम छह एक हफ्ते पहले आ जाएगा तेरे पास, मई में आ जा, मई में, हाँ, मई में आ जाएगा तेरे पास, 5 मई से पहले आ जाएगा, ठीक। चलो बाय बाय। अच्छा, इस चैप्टर के क्वेश्चंस मैं आपको करा चुका हूं, जो ये पढ़ा है एक बार इनके पीडीएफ देख लेना, क्वेश्चंस हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है। चलो बाय बच्चों, टेक केयर।